हेलो एवरीवन, नमस्कार। Welcome all of you to Let's Crack UPSC CSE। और आज हम M. Laxmikanth के चैप्टर नंबर 4, जिसमें Preamble ऑफ इंडिया का आ, बहुत डिटेल से उसमें बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं, उनको हम एक्सप्लेनेशन आपके सामने प्रेजेंट करेंगे। लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन रहेगा। और आज बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है क्योंकि प्रिएम्बल से बहुत सारे क्वेश्चंस जो हैं वो प्रीलिम्स और मेंस दोनों में ही एक्सपेक्टेड रहते हैं। तो यहाँ से क्वेश्चंस जो हैं <clears throat> हमेशा आएंगे। तो इंपॉर्टेंट चैप्टर है, लाइक शेयर करते आना है। जितने भी दोस्त हैं आप सभी को क्या करना है, लाइक शेयर हर किसी को करना है। विदाउट लाइक शेयर करे किसी को आना नहीं है, ठीक है। तो अभी से आपके रेगुलर चैप्टर वाइज क्लासेस चलती रहेंगी 1 PM पर, और टेलीग्राम चैनल पर नोटिफिकेशन हमेशा देख लेना है आपको क्लासेस के लिए, वहां पर आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। चलिए तो क्लास स्टार्ट करते हैं बिना देर किए। और अगर आप में से कोई भी स्टूडेंट Unacademy पर कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं, इंडिया की टॉप फैकल्टीज, बेस्ट फैकल्टीज से आप स्टडी करना चाहते हैं एग्जाम सिलेबस के according, according to the syllabus, है ना, according to the exam pattern, main basic to advance in Hindi, bilingual और इंग्लिश तीनों मेथड्स में, तो आप Unacademy का सब्सक्रिप्शन ज्वाइन कर सकते हैं। और अभी Unacademy पर बहुत सारे मल्टीपल ऑफर्स आपके लिए अवेलेबल हैं, जैसे कि अगर आप 2 ईयर का कोर्स ज्वाइन करते हैं तो आपको थर्ड ईयर फ्री मिलता है, 3 ईयर का कोर्स ज्वाइन करते हैं तो आपको फोर्थ ईयर फ्री मिलता है। तो ये आप Unacademy आपको मिलेगा। साथ ही Unacademy पर मेंटरशिप, मेंटरशिप वीक भी आपके पास चला हुआ है। अगर आप आइकोनिक कोर्स ज्वाइन करते हैं तो आपको one on one personal mentor भी आपको Unacademy प्रोवाइड करते हैं। साथ ही कॉम्बो कोर्स पर बहुत एक्स्ट्रा डिस्काउंट है आपके सामने। आपको कॉम्बो मतलब ऑप्शनल एंड जीएस दोनों को एक साथ लेने पर एक एक्स्ट्रा डिस्काउंट आपको प्रोवाइड करता है Unacademy। साथ ही ऑप्शनल की टेस्ट सीरीज, जीएस की टेस्ट सीरीज सब आपके लिए वहां पर अवेलेबल है फ्री में। आ, इसके साथ साथ आपके सामने देखोगे कि Unacademy 20 बुक्स भी प्रोवाइड करता है। जब भी आप सब्सक्रिप्शन लेंगे तो आपको 20 बुक्स का सेट आपके घर पर डिलीवर किया जाएगा, घर पर होम पर डिलीवर होगा। हिंदी इंग्लिश दोनों में है, जिस भी लैंग्वेज में आप सेलेक्ट करेंगे वो बुक्स आपके पास डिलीवर हो जाएंगी। कंप्लीट सिलेबस उसके अंदर कवर है, कंप्लीट और अपडेटेड सिलेबस है, टॉपिक वाइज सिलेबस है, तो आपको दाएं बाएं से इधर उधर से लेफ्ट राइट से कोई भी बुक्स लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप लोन भी ले सकते हैं Unacademy से। अगर आप <clears throat> वन टाइम पेमेंट नहीं कर सकते हैं, तो आप चाहते हैं कि मंथली पेमेंट, ईएमआईज में पेमेंट आप करें, तो आप Unacademy से एजुकेशन लोन भी ले सकते हैं। एजुकेशन लोन का फॉर्म जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, उसको फिल कर देना है। उसमें मेरा नाम जरूर डालना है, Lalit Yadav, और रेफरल कोड में L Y L I V E ये आपको ऐड करना है, ठीक है। रेफरल कोड में एल वाई लाइव आपको डालना होगा। Unacademy पर दो टाइप के कोर्सेज आपको मिलते हैं, एक प्लस एक आइकोनिक। सब चीजें सेम है। आइकोनिक में कुछ फीचर्स एक्स्ट्रा है, जैसे आपको expert guidance, test analysis, personal guidance, आपके आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस, वो कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स मिलते हैं, तो उसमें आपका रिजल्ट आने की पॉसिबिलिटी ज्यादा रहती है। तो इन सब के लिए करना क्या होगा, एडमिशन के लिए आपको Unacademy का लर्निंग ऐप आपको इंस्टॉल करना है मोबाइल में, फिर अपना गोल सेलेक्ट करना है यूपीएससी सीएससी, और फिर ये गेट सब्सक्रिप्शन ग्रीन कलर में है ना, इस पर टच करना है। तो उसके बाद आपके सामने इस तरीके से स्क्रीन्स जो है ओपन हो जाएंगी और दो टाइप के कोर्स में दिखेंगे आपको, आइकोनिक और प्लस। आप दोनों में से जो भी कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं, जो भी आपको सूटेबल लगता है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। और हाँ, अगर आपको डिस्काउंट चाहिए, मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट के लिए आपको ये रेफरल कोड यूज करना है L Y L I V E, तो आपको फीस में टेन परसेंट डिस्काउंट और प्रॉपर पर्सनल गाइडेंस आपको मेरे से मिलेगी। और वन ऑन वन मेन चीज यही होती है, गाइडेंस आपको वन ऑन वन मिले टीचर से, तो वो वन ऑन वन गाइडेंस के लिए आपको एल वाई लाइव कोड ये आपको अप्लाई करना होगा। रेफरल कोड में याद रखिए एल वाई लाइव, इसको अप्लाई करेंगे, फीस में टेन परसेंट डिस्काउंट और प्रॉपर पर्सनल गाइडेंस। डायरेक्ट मेरे से कॉन्टैक्ट होगा, मैं डायरेक्ट अपने सारे स्टूडेंट से फोन पर कॉल पर सीधी बात करता हूँ, ठीक है। ऑप्शनल आप अगर सेपरेटली लेना चाहते हैं, only for optional, you can go for that also. वहां पर भी आपको L Y live code apply करना है फॉर टेन परसेंट डिस्काउंट। ये कोड टू सक्सेस है, की टू सक्सेस है, रेफरल कोड इसको याद रखना है। साथ ही नए बैच फोर्थ अगस्त से स्टार्ट हो गए हैं, अगले बैच जो है, नेक्स्ट बैच जो है वो टेंथ अगस्त से स्टार्ट होंगे, तो आपको मिल जाएंगे। अभी तमिल में भी बैचेस यूपीएससी के लिए स्टार्ट हो गए, तो अगर आप प्रॉपर तमिल लैंग्वेज में भी पढ़ना चाहते हैं तो ये भी आपको मिलेगा। स्पेशल क्लासेस आप देखिए Unacademy के ऐप पर फ्री क्लासेस होती हैं, बहुत इंपॉर्टेंट बेहतरीन बेहतरीन फीचर्स हैं कि आप आंसर पोल में दे सकते हैं, ठीक है, टीचर से इंटरेक्ट कर सकते हैं, डाउट पूछ सकते हैं, ठीक है, फास्ट फॉरवर्ड करके देख सकते हैं। फ्री क्लासेस होती हैं, इन फ्री क्लासेस के लिए भी आपको L Y L I V E ये कोड आपको अप्लाई करना होगा, ठीक है, तो आपको फ्री हो जाएंगी सारी की सारी क्लासेस। Unacademy कॉम्बैट हर संडे को आपका स्कॉलरशिप टेस्ट होता है, उसको प्ले करके आप स्कॉलरशिप विन कर सकते हैं। ये मेरे कोर्सेज हैं Unacademy पर, तीन ऑप्शनल जो है पॉलिटिकल साइंस और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन जल्दी ही मैं स्टार्ट करने वाला हूं, और जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट हैं उनको तो ये क्लासेस भी उनके लिए मैंडेटरी हैं, क्योंकि यहाँ से भी बहुत बड़ा एरिया अपने ऑप्शनल का कवर होता है। जैसे पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का सेकंड पेपर है इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन, उसकी स्टार्टिंग की टू यूनिट्स को अगर हम छोड़ दें तो बाकी सब चीज यहाँ से कवर हो जाएगी। ऐसे पॉलिटिकल साइंस में एक पेपर वन के अंदर पार्ट बी है इंडियन गवर्नमेंट एंड पॉलिटिक्स, वो complete Indian government and politics आपकी इन क्लासेस से कवर हो जाएगा।
तो ऑप्शनल के जितने भी स्टूडेंट हैं पीएसआईआर के या पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के, तो उनके लिए तो मैंडेटरी है ये क्लासेस लेना ही। और जीएस में तो आपको full proof planning, full proof पूरी प्रिपरेशन आपकी यहाँ से हो ही जाएगी, ठीक है। तो अगर आप Unacademy पर कभी भी कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं, डिटेल्ड कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं बेसिक टू एडवांस, तो ये कोड जरूर अप्लाई कीजिएगा, LYLIVE code to success, ठीक है। LYLIVE referral code, code to success, one on one guidance, direct मेरे से कॉन्टेक्ट होगा, आप डायरेक्ट मेरे से बात कर सकते हैं, जुड़ सकते हैं, ठीक है। और Unacademy का मेरा खुद का चैनल है टेलीग्राम का, वहां पर आपको पीडीएफ और नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Unacademy Lalit Yadav की पाठशाला अभी अभी नया ही बना है, Unacademy Lalit Yadav की पाठशाला, उसको ज्वाइन कर सकते हैं आप, ठीक है। चलिए जी, तो आज की क्लास को अपन स्टार्ट करते हैं आज की। तो काफी दिनों के बाद आपसे मिले, तो क्लास स्टार्ट करने से पहले जरा एक बार जोश हो जाए, हाउस द जोश। चलिए, तो लाइक शेयर करते रहना है क्लास को, और लाइक शेयर करते हुए आना है। आज की क्लास में बेसिकली हम कुछ मेन फीचर्स जानने वाले हैं हमारे जो प्रियम्बल है, तो क्या-क्या हम डिस्कस करेंगे एक बार उसके बारे में मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले हम इसके जो है कीवर्ड्स, कीवर्ड्स को हम एक बार डिस्क्राइब करेंगे प्रियम्बल की, कि कौन-कौन से मेन वर्ड्स हैं इसके अंदर, उन वर्ड्स का मीनिंग क्या है, उनका रिलेवेंस क्या है, क्वेश्चंस में किस तरीके से उसको यूज करना है, इंडिया की पॉलिटी में किस तरीके से वो रोल प्ले करते हैं, तो उन कीवर्ड वे देखेंगे सारों को। सेकंड चीज जो है वो हम ये देखेंगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है, जिसके बारे में बहुत सारे डिबेट्स इंडिया में हुए हैं और अभी भी करंट में भी काफी सारे डिबेट्स आपको, अरे यार ये हो क्या रहा है, चलिए होपफुली आपका बफरिंग जो है वो यहां पर अब स्टॉप हो गई होगी। तो मैं आपको एक यही बता रहा था कि हम क्या करेंगे, हम कीवर्ड्स जो हैं उनको एक बार देखेंगे कि प्रियम्बल के कीवर्ड्स क्या हैं, कैसे उनका यूज होता है, क्या उनका मीनिंग होता है, पॉलिटी में क्या उनका रिलेवेंस है। सेकंड जो सबसे इंपॉर्टेंट डिबेट है कि क्या हमारी प्रियम्बल जो है वो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है या नहीं, है ना, is preamble is a part of Indian constitution और नॉट. तो ये डिबेट्स हम देखेंगे बेरूबाड़ी केस से लेकर के केशवानंद भारी, केशवानंद भारती केस में जो डिसीजन आया उसके ऊपर हम डिस्कशन करने वाले हैं। साथ ही थर्ड चीज जो है वो हम ये भी देखेंगे क्या हमारी जो प्रियम्बल है उसमें अमेंडमेंट हो सकता है, क्या अमेंडमेंट आपको यहां पर हो सकता है? क्या प्रियम्बल को अमेंड किया जा सकता है? और अगर अमेंडमेंट हो सकता है तो अमेंडमेंट का टाइप क्या होगा, किस तरीके से अमेंडमेंट होगा, किस तरीके से हम उसको यूज करेंगे। इन सभी क्वेश्चंस को, इन सभी चीजों को आज की क्लास में हम बेसिकली डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट आज का एक बहुत इंटरेस्टिंग सी चीज है। मैक्सिमम आप सब जो प्रियम्बल पढ़ते हैं ना, तो आप इंडिया की प्रियम्बल पढ़ते हैं, we the people of India, तो हमें लगता है कि यार इंडिया के अंदर ही प्रियम्बल होगा। लेकिन एक चीज आपको ध्यान रखनी है कि हमारी जो प्रियम्बल है उसको भी हमने, उससे भी, उस प्रियम्बल के लिए भी हम इंस्पायर हुए अदर कॉन्स्टिट्यूशन से, है ना। आपने अगर प्रीवियस मेरे चैप्टर्स पढ़े होंगे तो उसमें मैंने बताया था कि कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग के टाइम में हमने पूरे वर्ल्ड के जो मेन मेन कॉन्स्टिट्यूशंस थे उनको हमने स्टडी किया, बहुत डीपली स्टडी किया, फिर उनके मेन मेन फीचर्स को से इंस्पायर होकर के इंडियन तरीके से अपने लिए चीजें बनाई। तो ऐसे ही प्रियम्बल जो है वो भी हमने अमेरिकन, आप देखोगे तो अमेरिका के अंदर सबसे पहले फर्स्टली अगर हम बात करते हैं तो यूएसए, वहां पर प्रियम्बल जो है स्टार्ट किया गया था, वहां पर बनाया गया था। The American Constitution was the first to begin with a preamble. Many countries included India followed this practice. तो अमेरिका ने जो प्रियम्बल बनाया, फिर वही एक पैटर्न सेट हो गया। तो जितनी भी कंट्रीज बाद में आई उन्होंने मैक्सिमम ने इसी चीज को फॉलो किया कि प्रियम्बल होनी चाहिए। रीजन क्यों? क्योंकि इतना बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन, अगर किसी भी कंट्री के पूरे के पूरे स्ट्रक्चर को अगर आपको समझना है, अंडरस्टैंड करना है, तो आपके वहां को, वहां के कॉन्स्टिट्यूशन को स्टडी करना पड़ेगा। अब कॉन्स्टिट्यूशन तो एक बहुत बड़ा लार्ज डॉक्यूमेंट होता है, उसको स्टडी करना पॉसिबल तो होता नहीं है। तो प्रियम्बल क्या होती है कि वो पूरा का पूरे कॉन्स्टिट्यूशन का एक प्रीफेस होती है, एक जिस्ट होता है, उसको पढ़ करके आप एक बेसिक आइडिया डेवलप कर सकते हैं कि हाँ इस कॉन्स्टिट्यूशन में, इस कंट्री में किस टाइप का गवर्नेंस है, किस टाइप के राइट्स हैं, कैसी होगी ये कंट्री। तो प्रियम्बल जो है ना पूरे कॉन्स्टिट्यूशन को समराइज कर देती है इजीली। तो कॉमन पीपल्स के लिए या जो ऐसे लोग जो फॉरेनर्स हैं जो आपके कंट्री में नहीं रहते, तो उनके लिए बड़ा इजी हो जाता है इस चीज को समझना कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन आखिरकार क्या आपको प्रोवाइड करता है, क्या वो कहना चाहता है। तो अमेरिका से ये प्रैक्टिस जो है वो स्टार्ट हुई। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखना कि अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो फर्स्ट था। तो ये आपकी इंपॉर्टेंट लाइन होगी, नोट्स में आप लिख सकते हैं अगर आप नोट मेकिंग यहां पर कर रहे हैं, साथ ही साथ करते चले जाना है नोट्स, बुक अपने सामने रखनी है और उसमें इंपॉर्टेंट जो मैं मेंशन कर रहा हूं उस पर कर लेना, क्योंकि यहां पर प्रीलिम्स में कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है और प्रियम्बल से कोई क्वेश्चन आएगा और उस क्वेश्चन के अंदर नीचे एक लाइन दे दिया जाएगा कि प्रियम्बल है ना, is the original, is originated from Canada, इस तरीके से लिख दिया जाएगा। या आपसे ये पूछ लिया जाएगा Preamble of India is the first preamble adopted in the world, है ना, इस तरीके से कुछ भी आपसे क्वेश्चन में एक लाइन दे दी जाएगी, तो आपको ये याद रहना चाहिए कि अमेरिका में सबसे पहले प्रियम्बल को <clears throat> लिया गया था, ठीक है। अब उसके बाद जब भी हम बात करते हैं कि प्रियम्बल इंपॉर्टेंट क्यों है, तो सेम वही चीज कि the term preamble refers to the introduction और preface to the constitution, it contains the summary और एसेंस ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। यानी कि पूरे के पूरे कॉन्स्टिट्यूशन का, पूरे के पूरे संविधान का एक छोटा सा जिस्ट आपके सामने मिल जाता है, प्रोवाइड हो जाता है ना। जैसे आप कभी भी अगर आप देखोगे तो इतना बड़ा लार्ज डॉक्यूमेंट उसको हमारे इंडिया का वो हम स्टडी नहीं कर सकते हैं, है ना, उसको स्टडी करने में बहुत टाइम लगता है। तो ऐसे में अगर किसी को पता करना हो कि इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन के मेन फीचर्स क्या हैं, क्या क्या राइट्स हैं, क्या क्या इंडिया का स्ट्रक्चर है, तो प्रियम्बल उस पूरे के पूरे कॉन्स्टिट्यूशन को सिर्फ सिंगल पेज के अंदर समराइज कर देता है। एक सिंगल पेज से हम इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन का कंप्लीट जिस्ट जो है हम यहां पर अंडरस्टैंड कर सकते हैं, समझ सकते हैं। तो इसलिए प्रियम्बल बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। स्टार्टिंग कॉन्स्टिट्यूशन की यहीं से होती है, सबसे पहला यही आता है प्रियम्बल, प्रस्तावना, फिर उसके बाद आप बाकी के आर्टिकल्स और बाकी चीजें हैं वो यहां पर आती हैं। अब यहां से ये भी इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखिएगा, क्योंकि इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि यूपीएससी या कोई भी एग्जाम में आपको एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चंस में ये सवाल पूछ लिया जाएगा कि consider the following statements about preamble, और फिर आपको उसमें पहली स्टेटमेंट दे दी जाएगी preamble is detailed, preamble is detailed explanation of our constitution, ये लिखा जाएगा। फिर सेकंड स्टेटमेंट दे दी जाएगी preamble is, is brief summary of Indian constitution, ठीक है। थर्ड स्टेटमेंट आपको दे दिया जाएगा preamble, preamble refers to only, preamble refers to only fundamental rights part of Indian constitution. फिर आपको दे दिया जाएंगे which of the following statements are correct, और फिर आपको ऑप्शंस दे दिए जाएंगे नीचे मल्टीपल ऑप्शंस, तो उसमें से आपको करेक्ट स्टेटमेंट सेलेक्ट करनी पड़ेगी। तो एक ही स्टेटमेंट जो है उसकी करेक्ट थी, ठीक है, सेकंड स्टेटमेंट बाकी रॉन्ग थी। तो ये एक टाइप है क्वेश्चंस का, एमसीक्यू में आपसे किस तरीके से क्वेश्चंस जो है पुटअप होते हैं एग्जाम्स में। तो ये याद रखना है कि ये प्रीफेस है, समरी है, ठीक है, प्रियम्बल। अब मेन चीज पर आते हैं कि क्या क्या होता है और किस किस तरीके से होते हैं। कई जब आपसे एग्जाम में मेंस में बेसिकली क्वेश्चन पुटअप किया जाता है कि इज प्रियम्बल ऑफ इंडिया, जैसे बोल दिया जाए ना कि, कि क्या भारत की प्रस्तावना, कि भारत की प्रियम्बल जो है वो <clears throat> कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है, है ना, क्या इंडिया की प्रियम्बल को हम आ, अवॉइड कर सकते हैं? क्या प्रियम्बल को हम टोटली नेग्लेक्ट कर सकते हैं? कमेंट इस तरीके से आपको कई सारे क्वेश्चंस जो हैं वो यूपीएससी के मेंस में पूछ लिया जाएगा। तो कई बार आपके सामने बहुत सारी स्टेटमेंट्स होती हैं आपके आंसर को प्रूव करने के लिए, आपके आंसर को सपोर्ट करने के लिए। तो वो स्टेटमेंट्स जो बहुत ही फेमस हमारे पुराने जो पर्सनैलिटीज हैं उनकी स्टेटमेंट्स को हम वहां पर अपने आंसर के सपोर्ट में हम वहां पर लिख सकते हैं, ठीक है। और उसमें क्या होएगा, ननी पा, एन ए पालकीवाला, अगर आपने नाम सुना हो, an eminent jurist and constitutional expert called the preamble as the identity card of the constitution, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है। कई बार आपसे, क्योंकि एमसीक्यूज में यहां से भी क्वेश्चन आ, आ सकता है कि who called Indian preamble as the identity card of the constitution, फिर आपको ऑप्शंस दे देंगे B R Ambedkar, Jawaharlal Nehru, Nani Palkhivala, B N Rao, फिर उसमें आपको ऑब्जेक्टिव में टिक लगाना होगा। तो इस टाइप के क्वेश्चंस भी आते हैं, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है कि आइडेंटिटी कार्ड ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन की संविधान का पहचान पत्र है, है ना, वो चीजें ये उन्होंने कहा। The preamble to Indian Constitution is based on the objectives resolution drafted and moved by Pandit Nehru and adopted by the Constituent Assembly. India का कॉन्स्टिट्यूशन जब हमने स्टार्ट किया बनाना, तो हमारी जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी, तो जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी उसकी फर्स्ट सिटिंग जो थी, फर्स्ट सिटिंग जो हुई, उस फर्स्ट सिटिंग का टाइम था 9 दिसंबर 1946। अब उसके कुछ ही दिन के बाद जब हमारा एक और सिटिंग होती है थर्टींथ दिसंबर 1946 को, तो उस दिन क्या होता है कि ऑब्जेक्टिव्स रेजोल्यूशन ये कॉन्स्टिट्यूशन में इंट्रोड्यूस किया जाता है, प्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में वहां पर प्रेजेंट किया जाता है, जवाहरलाल नेहरू उसको प्रेजेंट करते हैं। और वो जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन था उसके अंदर हमारे पूरे कॉन्स्टिट्यूशन के मेन मेन फीचर्स को हमने आइडेंटिफाई किया था कि हम हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को किस टाइप से डेवलप करेंगे, किस टाइप से हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कौन कौन से फीचर्स हम रखना चाहते हैं। उसी ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन को बेस बना करके हमने हमारे इंडिया की प्रियम्बल को रेडी किया। तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर आपसे कई बार क्वेश्चन आ जाए कि हमारी इंडिया की प्रियम्बल को हमने कहां से बनाया, और उसमें फिर आपको ऑप्शन दे दिया जाए 1935 का एक्ट, 1919 का एक्ट, फिर आपको दे दिया जाए ऑब्जेक्टिव्स रेजोल्यूशन, फिर आपको वहां पर एक और दे दिया जाए इंडिया इंडिपेंडेंस एक्ट, तो ऑब्जेक्टिव्स रेजोल्यूशन आपके लिए इंपॉर्टेंट वहां पर हो जाता है। जवाहरलाल नेहरू इन्होंने उसको प्रेजेंट किया था। तो ये बेसिक बेसिक कुछ एमसीक्यू टाइप की चीजें हैं जिनको आपको रिमेंबर करना है, जिनको आपको याद रखना है यहां पर, ठीक है, क्लियर। चलिए आगे चलते हैं।
आपसे कई बार यह भी पूछ लिया जाता है कि ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन किसने प्रेजेंट किया, ठीक है। कई बार यह भी पूछ लिया जाएगा कि प्रियम्बल जो है आ, कि हमारी जो कॉन्स्टिट्यूशन की जो प्रियम्बल है, क्या वो कॉन्स्टिट्यूशन कंप्लीट होने से पहले ही, क्या फर्स्ट सिटिंग में ही हमारी प्रियम्बल रेडी हो गई थी, या ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन पास करते ही हमारी प्रियम्बल कंप्लीटली रेडी हो गई थी, या हमारे कॉन्स्टिट्यूशन कंप्लीट होने के बाद रेडी हुई। तो इस तरीके के क्वेश्चंस भी आपसे ऑब्जेक्टिव टाइप के एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। चलिए अब एक और चीज इसके बीच में मेन फीचर्स है, इससे आपको एक आइडिया मिल जाएगा जो क्वेश्चन है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की प्रियम्बल जो है क्या उसमें अमेंडमेंट हो सकता है कि नहीं, है ना, क्या वो कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है क्या नहीं। तो इसके ऊपर बेसिकली हम क्लास के एंड में लास्ट पार्ट में डिबेट करेंगे, डिस्कस करेंगे। अभी बस एक बार बेसिकली समझ लीजिए कि हमारी कॉन्स्टिट्यूशन की जो प्रियम्बल है उसमें सिंगल एक बार उसमें अमेंडमेंट हुआ है। It has been amended by the forty second constitutional amendment act, ठीक है, which added three new words, socialist, secular and integrity. और ये भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा कि कितनी बार, only one, only one time हमारे इंडिया की प्रियम्बल केवल एक बार उसमें अमेंडमेंट हुआ है, उससे ज्यादा उसमें अमेंडमेंट नहीं हुआ है, ठीक है। और न, आ, 1976 का जो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट था वहां से हुआ है। इंदिरा गांधी उस टाइम इंडिया की पीएम थी और इंडिया में इंटरनल इमरजेंसी जो है, ठीक है, इंटरनल एग्रेशन के बेसिस पर आप देखोगे तो इंडिया में इमरजेंसी उस टाइम डिक्लेयर हो रखी थी। तो इंदिरा गांधी ने फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट जो प्रेजेंट किया, और जिसको हम मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी बोलते हैं, क्योंकि उससे इंडिया के जो मेन कॉन्स्टिट्यूशन के जो मेन मेन पार्ट्स हैं उन सभी पार्ट्स पर कोई ना कोई इंपैक्ट उसका जो था वो रहा था। तो उसी से ही हमने प्रियम्बल में भी तीन वर्ड्स ऐड किए जो हमारे पास पहले नहीं थे, एक सोशलिस्ट, दूसरा सेक्युलर और तीसरा इंटीग्रिटी, ठीक है। तो इन तीनों चीजों को आपको यहां पर ध्यान रख लेना है, ठीक है। तीन चीजों को आपको ध्यान रखना है। ये तीन वर्ड्स बहुत इंपॉर्टेंट है कि कौन कौन से वर्ड्स जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में प्रियम्बल में अमेंडमेंट के बाद में जोड़े गए। तो कमेंट बॉक्स में सब लोग लिख करके बताइए जल्दी से कौन कौन से तीन वर्ड्स हैं जिनको हमने प्रियम्बल में आफ्टर कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हमने उनको एड ऑन किया। कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि आ, आपको एक वर्ड दे दिया जाएगा, क्वेश्चंस में एक लाइन दे दी जाएगी कि आ, एक स्टेटमेंट दे दी जाएगी कि कंसिडर द फॉलोइंग वर्ड्स, इस तरीके से दे दिया जाएगा, या ये दे दिया जाएगा which of the Following words are present in original constitution, original preamble of Indian constitution, और उसमें आपको वर्ड्स दे दिए जाएंगे फ्रेटर्निटी, फिर आपको उसमें वर्ड दे दिया जाएगा लिबर्टी, फिर आपको वर्ड दे दिया जाएगा सेक्युलर, फिर आपको वर्ड दे दिया जाएगा इंटीग्रिटी। तो वहां से आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि इंडिया की ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ओरिजिनल प्रियम्बल जो थी उसमें कौन कौन से वर्ड उस टाइम थे। तो ये तीन वर्ड, इन थ्री वर्ड्स को आप सेपरेट कर देना है। वेरी गुड, जिस जिसने भी आंसर दिया, क्लैपिंग आप सभी के लिए। हिंदी में इनको तीन वर्ड बोलते हैं, धर्मनिरपेक्ष, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता। ठीक है, इसको बोलते हैं समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष। और बुक को थोड़ा सा करेक्ट कर लिए, हिंदी मीडियम की बुक में ना थोड़ी सी मिस्टेक्स हैं। जो ये धर्मनिरपेक्ष शब्द है ना, इसको काट करके यहां पर पंथ निरपेक्ष कर लीजिए, पंथ निरपेक्ष। ठीक है, हमारी प्रियम्बल से हमने पंथ निरपेक्ष वर्ड जो है वो एड ऑन किया। बुक में धर्मनिरपेक्ष लिखा है। सेक्युलर इंग्लिश में ठीक है, सेक्युलर का मतलब दोनों ही होते हैं, पंथ निरपेक्ष और धर्मनिरपेक्ष दोनों का मतलब सेक्युलरिज्म ही होता है। लेकिन जो प्रॉपर वर्ड हमने हमारी प्रियम्बल में यूज किया वो धर्मनिरपेक्ष नहीं है, वो पंथ निरपेक्ष है। तो हिंदी मीडियम के अगर स्टूडेंट्स हैं कोई, तो हिंदी मीडियम की बुक के अंदर इसको करेक्ट कर लेना। इंग्लिश में चीजें ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम है नहीं। ये इंपॉर्टेंट था। अब मेन फीचर्स पर आ जाते हैं, टेक्स्ट पर आ जाते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। अब यहां से अपना असली मेन जो क्लास है उसका जो कोर एरिया है वो अब स्टार्ट होता है, क्योंकि यहां से मेंस के क्वेश्चन जो है ना वो रेगुलर बनेंगे। और आपको गवर्नेंस के अंदर, गवर्नेंस में जुडिशियल एक्टिविज्म के टाइम पर उनसे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आए, या एथिक्स के अंदर केस स्टडी अगर आपको सोल्व करनी है तो प्रियम्बल आपके लिए बहुत अच्छा रेफरेंस रहेगा केस स्टडी सोल्व करने के लिए भी। तो यहां पर इसके जो वर्ड्स हैं ना उनको एक एक करके इंपॉर्टेंट वर्ड्स को हम अच्छे से समझेंगे। तो समझने से पहले अगर हम बात करें तो कि हमारी प्रियम्बल को कैसे पढ़ा जाता है, तो ये तो हिंदी की प्रियम्बल है, आपको हिंदी में दिख जाएगा, जिसको भारत की संविधान की उद्देशिका बोलते हैं। हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ये यहां तक चलता है। सेम इंग्लिश में we the people of India इस नाम से आपके सामने प्रियम्बल आती है। एक बार के लिए इसको रीड करते हैं सभी लोग, क्योंकि आपको कई बार प्रियम्बल जो ना मेमोराइज होनी चाहिए। अगर प्रियम्बल आपको मेमोराइज है तो हम मान करके चलिए कि आप मेंस के अंदर आप बहुत सारे क्वेश्चंस में बहुत अच्छा परफॉर्म करने वाले हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक है, एथिक्स की केस स्टडी, पॉलिटी के गवर्नेंस वाले सेक्शन में, ठीक है, और पॉलिटी वाले सेक्शन में, इवन ऐसे निबंध वहां पर भी अगर आप कोई चीजें लिख रहे हैं तो प्रियम्बल को आप एज ए रेफरेंस वहां पर यूज कर सकते हैं। तो एक बार के लिए मैं आपके लिए रीड आउट करता हूं, आप भी अपनी बुक में मेरे साथ साथ रीड करना। जैसे हम कई बार ओथ लेते हैं ना, ये उसी टाइप से ओथ, जैसे स्कूल के अंदर हम मॉर्निंग में अंदर जब भी असेंबली होती है तो उसमें ओथ ओथ लेते हैं, है ना, कि वी आर इंडियंस, है ना, all Indians are my brothers and को हम खा जाते हैं। जो लड़के होते हैं वो सिस्टर्स नहीं बोलते, जो लड़कियां होती है वो ब्रदर्स नहीं बोलते, है ना। तो लेकिन यहां पर अपने को कोई वर्ड स्किप नहीं करना है, अपने को पूरा का पूरा बोलना है, ठीक। एक मान करके चलिए असेंबली, असेंबली हमारी चल रही है, we the people of India, ठीक है। सबसे मेन फीचर, पहली ही लाइन, फर्स्ट वर्ड, ये पूरी प्रियम्बल को डिस्क्राइब कर देती है। We the people of India, power का सोर्स, सब कुछ हमारे अंदर, हम सब के अंदर, ठीक है। इनको एक एक करके एक्सप्लेन करेंगे। पहले एक बार हम प्रियम्बल को एक बार रीड आउट कर लेते हैं, ठीक है। लाइव क्लास है भाई, रिकॉर्डेड नहीं है, लाइव है, ठीक है। लाइव क्लास है, रिकॉर्डेड नहीं है। जो भी ये फालतू की वाहियात अफवाह फैला रहे हैं कि एक साल पहले की, उन सबको ब्लॉक कर दिया जाए। तुम्हें मतलब तुम लोग करने क्या आते हो, तुम पढ़ने आते हो कि तुम ये देखने आते हो कि टीचर लाइव है कि रिकॉर्डेड है? तुम्हें क्या सेशन चाहिए? तुम्हें रिकॉर्डेड और लाइव में फर्क क्या पड़ता है ये बताओ जरा। तो पहले तो नहीं, मेरे को आज तक समझ में नहीं आया कि तुम लोगों को जो ये आकर के बकवास कर रहे होते हैं कि रिकॉर्डेड है, है ना, मुंह बना करके। भाई रिकॉर्डेड और लाइव में फर्क क्या है ये तो बताओ। जो भी ये यहां पर लिख करके बकवास कर रहे हैं, तुम आंखें नहीं है, देख नहीं सकते क्या लिखा आ रहा है वीडियो के ऊपर, लाइव लिखा आ रहा है कि प्री, प्रीमियर लिखा आ रहा है। अगर उसके ऊपर लाइव लिखा रहा है तो मतलब लाइव ही है ना भाई, और अगर उस पर प्रीमियर लिखा रहा है तो मतलब रिकॉर्डेड है, है ना। लेकिन तुम्हें पढ़ने से मतलब है, किस चीज से मतलब है? गजब हो यार तुम लोग, ठीक है। फालतू में बहस में लगे हो, लाइव वेरी गुड, क्लास पे फोकस करो, जो भी काम होगा क्लास पे फोकस करो। ये क्लास बाद में प्रीमियर भी होगी जब कभी मेगा मैराथन बनाया जाएगा, है ना। अभी लाइव है, कभी प्रीमियर होगी। मेन फोकस होना चाहिए क्लास पर, जिसको पढ़ना है वो फोकस करेगा पढ़ने के ऊपर। बाकी अगर मौज मस्ती करने आए हो तो फिर कोई है नहीं, ठीक है। जितने भी हमारे टीम का कोई देख रहा है ना, ब्लॉक कर देना अगली बार से, कोई भी इस तरीके के डिस्कशन में पड़े तुरंत ब्लॉक कर देना। चलिए आगे पढ़ते हैं। We the people of India यहां से स्टार्ट होती है। प्रियम्बल को एक बार रीड करना है सारे, ताकि एक बेसिक आइडिया आपको मिल जाए, फिर ताकि हम इनके जितने भी वर्ड्स हैं हर कीवर्ड्स को जब डिटेल से एक्सप्लेन करेंगे तो आपके माइंड में वो रहे। We the people of India having solemnly resolved to constitution constitute India into a sovereign socialist secular democratic republic and to secure all its citizens social, economic and political liberty of thought, worship, equality of status and opportunity, and to promote among them all fraternity, assuring the dignity of the individual and the unity and integrity of the nation. In our Constituent Assembly, this 26th day of November 1949, do hereby adopt, enact and give to ourselves this constitution. ये इंग्लिश में आपकी प्रियम्बल जो है बेसिकली एक इस तरीके से दिखता है। अब इसमें आपने बहुत सारे वर्ड्स देखे, आपने देखा we the people of India, आपने देखा सोवरन, आपने देखा सोशलिस्ट, आपने देखा सेक्युलर, डेमोक्रेटिक, रिपब्लिक, आपने राइट्स देखे, है ना, सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, ठीक है, आपने लिबर्टी देखी, है ना, thought, expression, belief, faith, worship, पांच टाइप की लिबर्टी देखी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी। अब मेन बात है कि इनका मतलब क्या है, आखिरकार ये कहना क्या चाह रहे हैं, इन वर्ड्स को यहां पर डालने का मतलब क्या था। सीधा सीधा भी तो बना सकते थे प्रियम्बल को कि we the people of India, है ना, बस इतना एक बेसिक सी चीज लिख करके बता देते कि भाई हमने हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बनाया और आज से हमारा कॉन्स्टिट्यूशन स्टार्ट हुआ। इन सब चीजों को यहां पर डाल करके हमने बेसिकली क्या जस्टिफाई करने की कोशिश की है और क्या उनका मीनिंग है, उन मीनिंग और उन रिलेवेंस को हम यहां पर समझेंगे, ठीक है। अब सबसे पहले जब भी प्रियम्बल की बात करते हैं तो प्रियम्बल के लिए हमें कई सारे इंग्रेडिएंट्स की बात की जाती है। तो हम चार, the preamble reveals four ingredients of और कंपोनेंट्स, चार इंग्रेडिएंट्स उसमें मेन है, चार तत्व हैं जो मेन है। तो सबसे पहला चीज कि source of authority of the constitution, ये चीज आपको देखना है कि कॉन्स्टिट्यूशन को पावर कहां से मिली, स्रोत कहां से मिली, स्रोत कहां है, किसने हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को अथोराइज किया, पावर दी, लास्ट पावर कहां से आती है। तो पहला ही word we the people of India. The preamble states that the constitution derives its authority from the people of India. तो सबसे मेन फीचर यही है हमारे प्रियम्बल का कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो हमारे लोगों से अथोराइज्ड होता है, हम सबसे, हम सिटीजन से, जितने भी इंडिया के सिटीजन हैं वो सब लोग कॉन्स्टिट्यूशन को पावर देते हैं, मान्यता प्राप्त कर, प्रदान करते हैं, अधिग्रहित करते हैं। पहली ही लाइन हमने देखी ना प्रियम्बल में, we the people of India. Second चीज हमें नेचर ऑफ इंडियन स्टेट पता चलता है इससे, क्या कि it declares India to be of a sovereign, socialist, secular, democratic and republic polity. पूरे कंप्लीट हमारे इंडिया के स्टेट में किस तरीके का स्ट्रक्चर है, कैसी पॉलिटी है, कैसी राज व्यवस्था है, उसके बारे में हमें सारी चीजें क्लियर हो जाती है। जैसे ये वर्ड्स देखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि इंडिया में डिक्टेटरशिप नहीं है, इंडिया में मोनार्की नहीं है, ठीक है, इंडिया में जो है क्या है, डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेटिक है, रिपब्लिक है, है ना, यानी कि हमारे यहां पर सबको इक्वल अपॉर्चुनिटीज दी जाती हैं, कोई भी स्टेट की जो पोस्ट है उस पर कंटेस्ट करने के लिए, बाई बर्थ या हेरिडिटरी हमारे यहां पर कोई भी पोस्ट जो है अवेलेबल नहीं है गवर्नमेंट सेक्टर में, स्टेट सेक्टर में, है ना। सोवरन है, हम अपने डिसीजन खुद ऑटोमेटिकली अवर से ले सकते हैं। सोशलिस्ट हैं, स्टेट का रोल रहता है लोगों के वेलफेयर में, है ना, पब्लिक वेलफेयर में, वेलफेयर स्टेट ये यहां से है। सेक्युलर है कि रिलीजन के बेसिस पर हम किसी के साथ एक दूसरे के साथ कोई भी स्टेट जो है डिस्क्रिमिनेशन यहां पर नहीं करता, इक्वल उसको लेकर के चलता है। तो ये हमारे इंडियन स्टेट का नेचर जो है वो डिफाइन करता है। इसके साथ ही एक और चीज बताता है, ऑब्जेक्टिव्स भी बताता है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के ऑब्जेक्टिव्स क्या है। तो objective, it specifies justice, liberty, equality and fraternity as the objectives. ठीक है, न्याय अगर हम बात करें, स्वतंत्रता, समता और बंधुत्व, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का ऑब्जेक्टिव क्या है कि हम हमारी पूरे सोसाइटी के अंदर जस्टिस आए, है ना, इक्वालिटी रहे, लिबर्टी रहे, फ्रेटर्निटी रहे, बंधुत्व रहे, सभी लोग मिलजुल करके एक साथ रहें, है ना, सबको इक्वल राइट्स मिले, जिनके पास इक्वल जो डिस्क्रिमिनेटेड हैं पहले से उनको इक्वल लाने के लिए जो है रेगुलर एफर्ट्स किए जाएं, लिबर्टी रहे सबके पास इक्वल। ठीक है, इस तरीके के हमारे ऑब्जेक्टिव है कि हम हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ये चीज बनाना चाहते हैं कि हमारे सिटीजन्स इन सब का यूज करें। एक और लास्ट इंग्रेडिएंट, लास्ट तत्व जिसको बोल सकते हो कि अडोप्शन, कि हमने कब अडोप्ट किया। It is stipulates, it stipulates November 26 1949 as the date. तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है जो यहां पर आपको सर्च करनी है। बाकी जितने भी हैं उनको हम एक्सप्लेन करेंगे अभी, जो कीवर्ड्स हैं अलग-अलग, तो हर कीवर्ड को एक-एक करके हम एक्सप्लेन करने वाले हैं। लेकिन ये इंपॉर्टेंट है, इसको रख लीजिए। कई बार आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि on which date we adopted our preamble, और उसमें आपको ऑप्शंस दे दिए जाएंगे 26 जनवरी 1950, फिर ऑप्शन दिया जाएगा 13 दिसंबर 1946, फिर सेकंड थर्ड ऑप्शन दिया जाएगा 26 नवंबर 1949, एंड फोर्थ ऑप्शन आपको दिया जाएगा 9 दिसंबर 1946। तो उसमें आपको ऑब्जेक्टिव पर टिक लगाना होगा और वो आपका है 1949, नवंबर 26 1949। ये डेट है हमारे जो इसको अडोप्ट करने की, ठीक है, इस चीज को ध्यान रखना, संविधान को अडोप्ट करने की, अपनाने की, ठीक है। हिंदी की जो बुक है उसमें आप देख लेना, यहां पर हम अडोप्शन की बात कर रहे हैं, ठीक है, तो यहां पर लिखा है संविधान लागू होने की, तो हिंदी वाले इसको करेक्ट कर लेना है, इसमें हम संविधान को अडोप्ट होने की बात कर रहे हैं, अपनाने की बात कर रहे हैं, ठीक है, अपनाने की बात कर रहे हैं, लागू होने की बात नहीं कर रहे हैं। जो इन्फोर्स में आया, जो एग्जीक्यूशन हुआ, जो लागू हुआ, वो 26 जनवरी को हुआ था, ठीक है। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन लागू कब हुआ? 26 जनवरी 1950 को, लेकिन हमने अडोप्ट कब किया? 26 नवंबर 1949, अपनाया, ठीक है। तो हिंदी की बुक में बहुत सारी मिस्टेक्स हैं, माइनर माइनर मिस्टेक्स हैं, जिससे आपका पूरा का पूरा जो कॉन्सेप्ट है ना वो हिल जाएगा, उसमें गड़बड़ हो जाएगा, तो उसको चेंज कर लेना है, करेक्ट कर लेना है। जो भी हिंदी मीडियम के स्टूडेंट है उनके लिए स्पेशली। इंग्लिश वाली बुक जो है उसमें बहुत माइनर सी कुछ अपडेट्स करानी है, ज्यादा उसमें कुछ नहीं है। लेकिन हिंदी वाली में टेक्निकल एरर्स, वर्ड्स के एरर्स, फैक्चुअल एरर्स, बहुत सारे एरर्स हैं। लेकिन अगर आप क्लास करेंगे मेरे साथ रेगुलर तो मैं यहीं पर क्लास में ही आपको ये सारी की सारी चीजें अपडेट यहां पर करवाता चला जाऊंगा, तो आपको कोई प्रॉब्लम आएगी नहीं, कोई इशू उसमें आएगा नहीं, ठीक है। अडॉप्शन ऑफ The Constitution की डेट इन्होंने बताई 1949 में 26 नवंबर, ये आपको इंपॉर्टेंट याद करके रखना है। अब मेन कीवर्ड्स जो हैं उन कीवर्ड्स को हम देख लेते हैं कि कौन कौन से कीवर्ड्स हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे सोवरन, संप्रभुता, मेंस का एरिया, ठीक है। अब मेंस के एरिया में क्वेश्चन आ जाएगा, Indian preamble declares India as a sovereign country, but in current globalised world do you think India is a fully sovereign country? Critically evaluate. इस तरीके से क्वेश्चन आ जाएगा। हिंदी में क्या रहेगा कि भारत की प्रस्तावना भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न देश घोषित करती है, लेकिन वर्तमान वैश्वीकृत युग में क्या भारत प्रस्तावना के अनुसार संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न है? आलोचनात्मक विवरण प्रस्तुत करें। ये एक क्वेश्चन आपका मेंस में आएगा। अब आप कैसे आइडेंटिफाई करोगे कि क्या चीज है? तो सबसे पहले तो आपको सोवरेनिटी का कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि सोवरेनिटी क्या है। फिर आपको यह पता होना चाहिए कि इंडिया का स्ट्रक्चर और करंट में जो सिनेरियो वो क्या है, है ना। तो करंट की चीज को हम पुरानी चीज के साथ साथ क्या कर देते हैं, आपको अपडेट करते हुए लेकर के चलेंगे। तो सबसे पहले चीज जब हम सोवरेनिटी की बात करते हैं, the word sovereign implies that India is neither a dependency nor a dominion of any other nation but an independent state. Simple सा मतलब है भाई, और ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट था कि इंडिया जो है वो किसी के भी कंट्री के ऊपर ना तो डिपेंडेंट, ना तो निर्भर है, और ना ही किसी देश का गुलाम है, ना ही किसी का डोमिनियन है। पहले क्या था, ब्रिटिश, ब्रिटिशर्स, अंग्रेज क्या करते थे, इंडिया को क्या कर रखा था, कोलोनाइज कर रखा था। और कोलोनाइज कर रखा था तो हम उस टाइम क्या थे, क्या हम सोवरन थे? नहीं थे सोवरन। क्यों? क्योंकि हमें हमारा डिसीजन किससे पूछ करके लेना पड़ता था, ब्रिटिशर्स से। हमारा तो डिसीजन ही नहीं होता था, डिसीजन तो ब्रिटिशर्स लेते थे, हमें तो फॉलो करना पड़ता था, हमें तो ऑर्डर मिलते थे, ऑर्डर है ना, जैसे जज साहब ऑर्डर देते ना आपको, ऑर्डर ऑर्डर ऑर्डर, तो बाकी जितने भी लोग उनको फॉलो करना पड़ता है। तो ऐसे इंडियंस के लिए होता था, ब्रिटिशर्स जो भी ऑर्डर देते, एक्ट देते, हमें फॉलो करना पड़ता, हम उनके अगेंस्ट जा नहीं सकते थे।
तो that mean that time we are not sovereign. लेकिन जैसे ही हम इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंस हमें मिली, आजाद हुए, तो आजाद होते सबसे पहली चीज, सबसे इंपॉर्टेंट चीज हमें क्या समझ में आई कि हमें अपने डिसीजन खुद लेने हैं, हमें किसी पर डिपेंडेंट नहीं रहना। डिपेंडेंसी जो है ना वो बहुत बुरी चीज है। अगर आप किसी के ऊपर डिपेंडेंट हो गए ना फुल्ली, तो फिर आप समझिए कि आपकी लाइफ के हर एरिया में कोई ना कोई, कोई ना कोई, कोई ना कोई प्रॉब्लम आपके सामने क्रिएट होती रहेगी। तो इंडिया की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में ही जवाहरलाल नेहरू ने भी उस टाइम बहुत क्लियरली अब मेंशन कर दिया था कि हम एक सोवरन कंट्री होने वाले हैं, हम किसी भी के भी अंडर में नहीं रहने वाले, ठीक है, या ना ही हम किसी के ऊपर डिपेंडेंट रहने वाले हैं, ठीक। इसका मतलब ये कि हम अपने डिसीजन खुद लेंगे, है ना। We make our future ourselves, है ना, हम अपना फ्यूचर खुद बनाएंगे। We make our decisions by our, है ना, हमारे खुद से हम अपने सारे डिसीजन जो है वो लेंगे। और इसको एक और चीज समझना है, जब संप्रभुता की हम बात करते हैं ना, तो there is no authority about it and it is free to conduct its own affairs both internal and external. Internally भी और एक्सटर्नली भी सारे जो भी डिसीजन है हम खुद ले सकते हैं। और ये बहुत इंपॉर्टेंट था, ध्यान रखिए। इंपॉर्टेंट क्यों है इसको समझिएगा, क्योंकि जब हमने प्रियम्बल बनाई, जब हम हमारा आजाद हुए, तो उस टाइम क्या था, कोल्ड वार चल रही थी, ध्यान रखिए कोल्ड वार। अब कोल्ड वार की सिचुएशन थी, थोड़ा सा अगर आईआर का अगर सेक्शन देखें, शीत युद्ध इसको बोलते हैं। अब कोल्ड वार में क्या थे, दो पार्ट थे, एक यूएसए था, ठीक है, और दूसरा जो ग्रुप था वो था यूएसएसआर, ठीक है, यानी कि अमेरिका और सोवियत संघ। इन दोनों ही कंट्रीज के बीच में पूरे वर्ल्ड के ऊपर पावर कंट्रोल को लेकर के एक दूसरे के लिए एक बहुत ही खतरनाक संघर्ष जो है वो चल रहा था, जिसको हम कोल्ड वार बोलते हैं। तो पूरा वर्ल्ड जो है दो ग्रुप्स में डिवाइडेड था, एक अमेरिका के साइड कैपिटलिस्ट और जो यूएसएसआर है वहां पर कम्युनिस्ट, उनके ग्रुप हो गए थे। अब दोनों ही पावर के लिए स्ट्रगल करते। जितनी भी कंट्रीज जो भी नई न्यूली इंडिपेंडेंट होते, उन सभी कंट्रीज के ऊपर सबसे पहला प्रेशर इन दोनों कंट्रीज का था, इन दोनों ग्रुप्स का था, है ना। कोई कंट्री अभी आजाद हुई नहीं कि आजाद होते सबसे पहली चैलेंज, सबसे फर्स्ट चैलेंज जो उनके सामने होना चाहिए कि भाई हम अपने पीपल्स के डेवलपमेंट के लिए कैसे करें, क्या काम करेंगे, उनके वेलफेयर के लिए क्या काम करेंगे। उस time, that time of period, वहां पर क्या था कि ये था सबसे पहला चैलेंज कि भाई कहां जाओगे, यूएसए में जाना है कि यूएसएसआर में जाना है, कैपिटलिस्ट ग्रुप ज्वाइन करना है कि कम्युनिस्ट ग्रुप ज्वाइन करना है। एक बहुत बड़ी डिलेमा उनके सामने होती थी। इसका सॉल्यूशन भी हमने दिया, ठीक है। फर्स्ट कंट्री वर्ल्ड की जिसने इसका सॉल्यूशन दिया, इंडिपेंडेंस, इंडिपेंडेंट होने के से पहले जवाहरलाल नेहरू ने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की, इंडियन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में एक बहुत गजब का, बहुत बेहतरीन स्पीच दिया। और स्पीच में उन्होंने क्लियरली बताया कि भाई हम इंडिया जो है ना, India will be a sovereign country है ना, और we will conduct our own affairs both internal and external, we are not going to be to become a part of any of the group, है ना। उन्होंने कह दिया ना तो हम यूएसए के ग्रुप में जाएंगे ना ही हम यूएसएसआर के ग्रुप में जाएंगे, हम अपने डिसीजन खुद लेंगे। और ये बहुत बड़ी चीज थी, बहुत इंटरेस्टिंग बात थी, बहुत बड़ी बात थी, क्योंकि अगर उस टाइम ये बताता है कि इंडिया सच में सोवरन था उस टाइम खुद, रीजन क्या था, काफी लोग क्रिटिसाइज क्रिटिसाइज करते हैं इंडिया को कि भाई इंडिया इंडिपेंडेंस के बाद जो वो बोलता तो है कि अपने आप को कि भाई वो सोवरन था, लेकिन सोवरन नहीं था। लेकिन ऐसा नहीं है। उसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल ये है कि इंडिया ना तो यूएसए के ग्रुप में गया ना यूएसएसआर के ग्रुप में गया, हमने दोनों के साथ रिलेशन बनाने की ट्राई किया, हमने बाकी कंट्रीज के साथ भी बायलैटरल रिलेशन डेवलप किए, हमारे ऊपर कोई प्रेशर नहीं था। अगर हम उस टाइम किसी भी ग्रुप में अगर ऐड हो जाते, यूएसए या यूएसएसआर के ग्रुप में अगर चले जाते, तो हमें उनकी लीड्स फॉलो करनी पड़ती, उनकी बातों को फॉलो करना पड़ता। यूएसए कहता कि यूएसएसआर के साथ बिजनेस मत करो, तो हमें छोड़ना पड़ता। अगर हम यूएसएसआर के ग्रुप में होता तो ये कहता कि है ना don't do business with USA, तो हमें उसके साथ नहीं करना पड़ता, है ना। तो हम अपने डिसीजन खुद नहीं ले पाते। लेकिन उस टाइम दैट टाइम हमने बहुत अच्छा ये डिसीजन लिया कि हम भाई सोवरन रहेंगे, इंटरनली और एक्सटर्नली हमारे डिसीजन खुद रखेंगे। और ये एक बहुत अच्छा, एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट था जिसने इंडिया को इतना आगे तक डेवलप करने में हेल्प की। तो इंडिया के जो प्रियम्बल है उसने क्लियर किया कि भाई हम सोवरन कंट्री, हमारे ऊपर किसी का अब वो होल्ड नहीं है, ब्रिटिशर्स जो थे वो चले गए, अब हम पर कोई कब्जा नहीं है, हम अब आजाद हैं, वी आर इंडिपेंडेंट, अब हमारे मामले में कोई इंटरफेयर नहीं कर सकता है, ये उन्होंने कहा। अब एक और चीज इशू ये आता है कि अगर इंडिया सोवरन है तो उसने कॉमनवेल्थ की मेंबरशिप क्यों ली? अगर इंडिया सोवरन है, अपने डिसीजन खुद लेता है, तो यूएनओ की मेंबरशिप क्यों ली? क्योंकि यूएनओ की मेंबरशिप लेने पर तो हमें यूएनओ की गाइडलाइंस भी फॉलो करनी पड़ेंगी। अगर उनकी गाइडलाइन हम फॉलो कर रहे हैं तो इसका मतलब आप अपने डिसीजन खुद नहीं ले रहे। तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, तो इस चीज को भी समझिए कि इसका मतलब क्या है, ठीक है। वो क्या है कि though in 1949 India declared the constitution of her full membership of the Commonwealth of Nations and accepted the British crown as the head of the Commonwealth. This extra constitutional declaration does not affect India's sovereignty in any matter. हमने भाई जो कॉमनवेल्थ का जो ग्रुप था, ठीक है, उस कॉमनवेल्थ की मेंबरशिप हमने ले ली, और उस कॉमनवेल्थ में अगर आप देखोगे तो वहां पर ब्रिटिश क्राउन जो है वो कॉमनवेल्थ का हेड माना जाता है। अब कॉमनवेल्थ का कॉन्सेप्ट थोड़ा सा अलग है। कॉमनवेल्थ का मतलब ये नहीं कि ब्रिटिश क्राउन सब कॉमनवेल्थ कंट्रीज के ऊपर रूल करेगा या ऑर्डर करेगा, वो एक सिंबॉलिक, एक सिंबल है बस। किस चीज का सिंबल? जो हिस्टोरिकल जो उन्होंने क्रुएलिटीज की, हिस्टोरिकल जो उन्होंने अलग अलग कंट्रीज को अपने कब्जों में रखा, कॉलोनी बना करके रखा, तो कॉमनवेल्थ जो है वो बेसिकली उसका एक सिंबल है। जितनी भी कंट्रीज जो ब्रिटिशर्स के अंडर में रही और जो इंडिपेंडेंट हो गई, आजाद हो गए, उन सबने मिलकर के कॉमनवेल्थ जो है वो बनाया। उसका रीजन ये था कि ब्रिटिशर्स के कारण इन सभी कंट्रीज में कुछ चीजें कॉमन कॉमन आ गई, जैसे इनका पॉलिटी का स्ट्रक्चर, राइट्स, ठीक है, पार्लियामेंट, बाइकैमरलिज्म, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, बहुत सारे फीचर्स जो थे वो जो सेम सेम से वहां पर रहे। तो इसलिए वो कॉमनवेल्थ हमने और अपनी मर्जी से हमने एक्सेप्ट किया, हमने उसकी मेंबरशिप ली, उनको हमें हमने ये राइट नहीं दिया कि तुम हमारे ऊपर ऑर्डर करो या हम तुम्हारी बात फॉलो करेंगे, ठीक है। वो एक सिंबल था, एक सिंबॉलिक जेस्चर हमारी तरफ से था। साथ ही यूएनओ की बात अगर हम करें तो India's membership of the United Nation Organization also in no way constitutes a limitation on her sovereignty. UNO जो है वो वर्ल्ड ऑर्डर को चलाने के लिए था, पीस कीपिंग के लिए था, वर्ल्ड डिस्प्यूट्स को सोल्व करने के लिए था, ठीक है। यूएनए इसलिए नहीं था, यूएनओ का मतलब ये नहीं था कि वो किसी कंट्री को फोर्स करे कि भाई तुम्हें टिपिकल प्रॉपर यही डिसीजन लेना होगा, दूसरे टाइप का डिसीजन नहीं ले सकते, है ना, तुम्हें यही पॉलिटी अडोप्ट करनी पड़ेगी, तुम्हारे इंटरनल अफेयर्स जैसे यूएनओ कहेगा अकॉर्डिंग टू यूएनओ ही आपको करना पड़ेगा, ऐसा नहीं था। यूएनओ का मेन मेजर जो उस टाइम जो ऑब्जेक्टिव था वो था कि पूरे वर्ल्ड को थर्ड वर्ल्ड वार से सेव करना, ठीक है। जो डिस्प्यूट था उस डिस्प्यूट्स को आपस में जो जितने भी वार होती थी उन डिस्प्यूट्स को पीसफुली सोल्व करना, इन सब चीजों के ऊपर यूएनओ बनाया गया था, ठीक है। तो यूएनओ की मेंबरशिप भी हमारी सोवरेनिटी को अफेक्ट नहीं करती है, ये चीज आपको यहां पर ध्यान रखना है, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट चीज कि भाई अब सोवरन होने के फायदे क्या है, क्या कर सकते हो आप सोवरन होकर के, क्या मिल जाएगा। तो एक लाइन है बहुत इंपॉर्टेंट, इसको समझना, ये एमसीक्यूज में यहां से क्वेश्चन कई बार आ चुका है, ठीक है। एमसीक्यू के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से क्वेश्चन प्रीलिम्स में कई बार आ चुका है, इंपॉर्टेंट है, ये समझिएगा कि क्या क्यों इंपॉर्टेंट है। Being a sovereign state, India can either acquire a foreign territory और cede a parts of its territory in favor of a foreign state. Sovereign का मतलब तो यही है ना कि भाई हम अपनी मर्जी से कुछ भी कर सकते हैं, हमें किसी से पूछने की जरूरत नहीं। जैसे आप लोग सोवरन नहीं हो, जब तक आप जॉब नहीं करते, पैसा नहीं कमाते, तब तक आपको अपनी फैमिली से पूछ करके काम करना पड़ता है। आपके दोस्त को पार्टी करनी है, आपके घर पर बुलाना है, इनवाइट करना है पार्टी के लिए, तो आप अपने डिसीजन अपने आप से नहीं बुला सकते। आप पेरेंट्स से पूछोगे कि भैया देखो मेरा दोस्त है, उसको पार्टी करनी है, क्या मैं घर पे बुला लूं, है ना। तो पेरेंट्स हाँ कहेंगे तो हाँ, पेरेंट्स ना कहेंगे तो ना। That mean you are not sovereign, ठीक है। लेकिन अगर मान लेते हैं कि आप जॉब करते हैं, एक अच्छी जो आईएएस ऑफिसर हैं आप, ठीक है, अच्छी सैलरी कमाते हैं, इनकम करते हैं, कैपेबल हैं, सब कुछ है, डिसीजन मेकिंग पावर आपके पास है, तो आप कभी भी किसी को भी बुला सकते हो, है ना। आप फिर बताओगे पेरेंट्स को, उस टाइम अलग चीज हो जाएगी, फिर उस टाइम आप अपने पेरेंट्स को इन्फॉर्म करोगे, है ना। बिफोर जॉब आप क्या करते हो, उनसे परमिशन लेते हो। आफ्टर जॉब आप क्या करते हो, इंफॉर्मेशन देते हो कि माय फ्रेंड्स आर कमिंग, है ना, they want to meet you, इस तरीके से कि मेरे दोस्त आ रहे हैं भाई, हम पार्टी कर रहे हैं, हम मिलना चाह रहे हैं बस, है ना, करेंगे पार्टी सारी रात, पार्टी ऑल नाइट। तो वो हो गया सोवरन, आप अपनी मर्जी से अपने डिसीजन ले सकते हैं। तो यहां पर भी इसका मतलब यह है कि अगर हम सोवरन हैं तो हम कुछ भी कर सकते हैं। कुछ भी क्या, कि अगर हम चाहें तो अपना कोई पार्ट किसी दूसरी कंट्री को दे सकते हैं, अगर हम चाहें तो किसी दूसरी कंट्री का पार्ट अपने पास ले सकते हैं। और इसका एक क्लासिक एग्जांपल अगर आपको मैं बताऊं तो हंड्रेड अमेंडमेंट है, ठीक है। हंड्रेड अमेंडमेंट जो हुआ, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, जिसमें हमने क्या किया, कुछ एरियाज इंडिया और बांग्लादेश के साथ जो बॉर्डर एरियाज थे, जिन जो डिस्प्यूटेड एरियाज थे, कुछ उन एरियाज को हमने एक दूसरे के साथ एक्सचेंज किया, है ना। इंडिया ने अपना कोई एरिया बांग्लादेश को ट्रांसफर किया और बांग्लादेश के कुछ एरियाज को हमने लिया, ठीक है। हंड्रेड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये हम कर सकते हैं, हमारा एरिया किसी दूसरे को दे सकते हैं, दूसरे का एरिया हमारा ले सकते हैं, सोवरन है। लेकिन अगर मान लेते हैं कि हमारे ऊपर कंट्रोल होता, हम सोवरन नहीं होते, हमारे ऊपर किसी बाहरी आउटर फोर्स जो है वो हमें ऑर्डर देती, तो हमें पहले उसकी परमिशन लेनी पड़ती, उसकी परमिशन के बिना हम इन चीजों को कर ही नहीं सकते, कर ही नहीं पाते, किसी की टेरिटरी को लेना या अपनी टेरिटरी को देना। फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं कि ब्रिटिशर्स, अगर हम 1947 के पहले की बात करें, बिफोर 1947 की, हम 46 की बात कर लेते हैं, उस टाइम मान लेते हैं कि हमारे पास एक एरिया है, ये श्रीलंका है, श्रीलंका का इतना एरिया है और हमें ये एरिया इंडिया में मिलाना है, अडोप्ट करना है, इंडिया में उसको मर्ज करना है, तो हम अपनी मर्जी से मर्ज नहीं कर सकते। तो वो ब्रिटिशर्स थे, उनका डिसीजन होता था कि होता कि भाई ये श्रीलंका का ये एरिया इंडिया का पार्ट बनेगा कि नहीं बनेगा, हम सोवरन नहीं थे। ब्रिटिश पार्लियामेंट इसके लिए एक्ट बनाती, हमारी पार्लियामेंट नहीं। लेकिन अब हमारी पार्लियामेंट, इंडियन पार्लियामेंट वो एक्ट बनाती है, वो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट करती है, है ना, और वो इस तरीके से चीजें कर सकती है। अब इसका मतलब ये भी मत समझना कि सोवरन का मतलब जो है, हम यहां पर बात करें सोवरन स्टेट की, इसका मतलब ये मत समझ लेना कि सोवरन गवर्नमेंट, कि गवर्नमेंट अपनी मर्जी से कुछ भी कर दे, कि किसी को भी कोई भी इंडिया का पार्ट आया मन किया तो चलो भाई ये पार्ट तुम्हें दे देते वो पार्ट ना, इसके लिए प्रॉपर पार्लियामेंट्री एक्सेप्टेंस होना जरूरी है। और उसके लिए भी आपको आर्टिकल 368, आर्टिकल 368 उसका यूज करना पड़ेगा। और ये बहुत ही टफ प्रोसीजर होता है आर्टिकल 368 के अकॉर्डिंग अमेंडमेंट करना, ठीक है। लेकिन ये अमेंडमेंट करने की पावर किसके पास? हमारे पार्लियामेंट के पास।
ठीक है। और पार्लियामेंट में कौन है? पार्लियामेंट में रिप्रेजेंटेटिव्स हैं। किसके रिप्रेजेंटेटिव्स हैं? हमारे हैं भाई। वहां पर उन रिप्रेजेंटेटिव्स को जिनको हम एमपीज बोलते हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, उनको किसने भेजा? आसमान से तो टपके नहीं है ना कि आसमान से आया फरिश्ता रंग मचाने को या खेल जमाने को, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, कौन सा एक गाना है पुराना, उनको तो आपने भेजा ना भाई। इलेक्शंस में आपने वोट डाले, जो जनरल इलेक्शंस होते हैं उनमें आपने वोटिंग की, वोट डाले, जो जीता वो पार्लियामेंट में गया, that mean they are our representatives, हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स है। तो वो लोग मिलकर के डिसीजन लेते हैं कि भाई हमें कोई एरिया किसी को देना है कि नहीं देना, किसी से लेना है कि नहीं लेना। तो ये फ्रीडम हमारे पास एक है, ठीक है, क्लियर। तो ये है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज मेरे दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट चीज करंट सिनेरियो में जो मैंने ये सोवरन स्टार्ट करने से पहले, इस वर्ड को एक्सप्लेन करने से पहले एक क्वेश्चन पूछा था, is India is a fully sovereign country in current scenario? क्या करेक्ट आंसर क्या रहेगा? जल्दी यस और नो में बताइए केवल। In current globalised world is India is a fully sovereign country? ये तो बिल्कुल ठीक है, यस और नो? अच्छा, तो बहुत सारे लोग यस बोल रहे हैं और बहुत सारे लोग नो बोलते हैं। क्या कुछ ही लोग, इतने ही लोग आंसर देते हैं कि बाकी लोगों को आंसर नहीं आता? कि देव बनर्जी, अमंग, अशोक, नीरज, ललित, रोटर, पलक, सोनिया, आदित्य, जयादेवा, सौरव, आरजू, ज्योति, प्रभात, अखिलेश, नीरज, राजाराम, जोए, महबूब, कुलराज, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ये दोस्त केवल इन्हीं को आंसर आता है, बाकी लोग आंसर देना ही नहीं चाहते। अरे थोड़ा तो टाइप कर लो, इतना टाइप करने में कहां जाओगे, अंगूठा घिसने वाला नहीं है। यस और नो लिखने से कोई प्रॉब्लम नहीं आए। हाँ वो अलग बात है कि आप लोग अपनी एनर्जी बचाना चाह रहे हो कि नहीं यार सर की क्लास में अगर आंसर दे देंगे ना तो एनर्जी डाउन हो जाएगी, फिर रात के अंदर हमारे जो जाने मन है, गर्लफ्रेंड है, बॉयफ्रेंड है, जो भी है, उनके साथ टेक्स्ट करेंगे तो उसमें एनर्जी कैसे लाएंगे, है ना। तब तो धड़ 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 धड़, मतलब कंप्यूटर से भी तेज स्पीड, ऐसे लगेगा जैसे अब तुम लोग हंड्रेड मीटर की स्प्रिंट मारो, इतनी स्पीड से ऐसे उंगलियां चलेंगी, तब हर चीज का आंसर मिलेगा, है ना। लेकिन क्लास है यहां पर, क्यों आंसर दे, क्या मिलेगा सर से आंसर दे करके, है ना, कुछ मिलने वाला थोड़ी है। लिख लिया करो यार, आंसर दे दिया करो, आंसर देते रहना चाहिए, ठीक है। इस चीज को समझिए, काफी लोगों ने यस कहा, काफी लोगों ने नो कहा। अब इसको समझिए, मैं आपको एक सिचुएशन देता हूं। अभी करंट के वर्ल्ड में हम एलपीजी की पॉलिसीज को अडोप्ट कर चुके हैं 1991 में, ठीक है, ये हमने अडोप्ट किया, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, ठीक है। अब उसके बाद से पूरा वर्ल्ड जो है इंटरकनेक्ट हो गया।
इंडिया भी आप देखोगे तो अदर कंट्रीज के साथ इस तरीके से कनेक्ट हो गया है कि हर किसी के, किसी भी कंट्री के ऊपर कोई अगर अफेक्ट होता है ना तो इंडिया को भी प्रभावित करता है। फॉर एग्जांपल देख लेते हैं, अभी एक, एक छोटा सा एग्जांपल आपको देता हूं, फिर आप डिसीजन देकर के बताना। सोवरेन कंट्री, सोवरेनिटी का मतलब है कि भाई फुल फ्री है, अपने डिसीजन अपनी मर्जी से ले सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। अभी फिलहाल क्या हुआ कि अमेरिका और ईरान, उन दोनों के बीच में कुछ डिस्प्यूट हुआ। अमेरिका ने ईरान के ऊपर ट्रेड रिस्ट्रिक्शंस लगाए, बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस उस पर इंपोज किए। अब जब वो रिस्ट्रिक्शंस इंपोज कर दिए तो कोई भी अदर कंट्री ईरान के साथ डायरेक्ट ट्रेड नहीं कर सकती थी। अगर करती तो वो अमेरिका की अपोनेंट हो जाती, अमेरिका की अपोजिशन में हो जाती, अमेरिका उसका दुश्मन बन जाता। अब यहां पर ध्यान रखिए, इंडिया और ईरान दोनों बहुत क्लोज फ्रेंड थे, बहुत अच्छे फ्रेंड थे, बढ़िया वाले दोस्त थे। ईरान के से हमें बहुत ही चीप प्राइस पर अपने को पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स मिलते थे, पेट्रोल मिलता था, पेट्रोलियम हमें अवेलेबल होता था और नजदीक था, हमारे पास था। अगर मैप देखेंगे ना तो मैप से आपको पता चलेगा बिल्कुल इधर पाकिस्तान के इधर ये ईरान है, ठीक है, ये इधर ईरान है, इसको वो भी बोला जाता है मध्य एशिया, वो पश्चिमी एशिया, उसका प्रवेश द्वार भी बोला जाता है। तो यहां पर एक आप देखोगे, मैं आपको एक बार सारी स्लाइड्स डिलीट कर देता हूं। यहां पर आप देखोगे एक पोर्ट भी बनवाया इन्होंने हमारे लिए, चाबहार पोर्ट। हमें अगर अफगानिस्तान में जाना है, अगर हमें यहां पर मिडल ईस्ट में जाना है, अगर हमें मध्य एशिया में जाना है, है ना, तजाकिस्तान, किर्गिस्तान, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, तो हमारे पास वे क्या है कि हम यहां से जाएं, जम्मू कश्मीर से जाएं। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि जम्मू कश्मीर का एक काफी बड़ा एरिया पाकिस्तान ने ऑक्यूपाइड कर रखा है, कब्जे में ले रखा है, ठीक है, जिसको हमने अब लद्दाख टेरिटरी बना दिया है। ऐसे आप देखोगे ना तो अभी हमने क्या लद्दाख टेरिटरी हमारे बना दिया, तो इसका एक बहुत बड़ा एरिया पाकिस्तान के कंट्रोल में। अब वो पीओके जो है वो पाकिस्तान हमें यहां से तो एंट्री देगा नहीं अफगानिस्तान में, ना ही वो यहां पर हम जो मध्य एशिया के जो देश है, मिडल एशिया के जो कंट्रीज है, उनमें भी हमें एंट्री नहीं देगा। और जबकि हमें तो इनके साथ ट्रेड करना है, अफगानिस्तान के साथ और मिडल एशिया के साथ बिजनेस करना है, क्योंकि उनके पास रिसोर्सेज बहुत हैं, ठीक है। अब कैसे करोगे भाई ट्रेड, जाओगे कैसे, पाकिस्तान तो नहीं जाने देगा। तो हमारी हेल्प किसने की, ईरान ने हमारी हेल्प की। Chabahar port, Chabahar port develop किया ईरान ने, हमारी और ईरान दोनों का जॉइंट वेंचर था ये, दोनों ने एक साथ मिलकर के। तो इंडिया यहां से मुंबई के थ्रू और या जो भी हमारे बंदरगाह यहां पर आते और यहां से हम डायरेक्ट अफगानिस्तान में भी एंट्री कर सकते थे, ठीक है, मध्य एशिया में, मिडल एशिया में जा सकते थे। ईरान के थ्रू हम डायरेक्ट, आप देखोगे तो इस तरफ अगर मैप लेकर के जाएंगे तो यूरोप, वहां पर एंट्री हो सकती थी, रसिया, वहां पर डायरेक्ट कनेक्शन एंट्री हो सकती थी।
ठीक है, बहुत कनेक्टिविटी के लिए हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट था, क्लोज फ्रेंड था हमारा। लेकिन हुआ क्या, 2019, 18, 19 के अंदर क्या हुआ, 2018-19 में क्या हुआ भाई, यूएसए आ गया। अब यूएसए का डिस्प्यूट था ईरान के साथ, काफी टाइम से यूएसए और ईरान का डिस्प्यूट चलता है। अब यूएसए दादा है, अपने आप को डॉन समझता है, है ना, I am the don. और डॉन का इंतजार तो 12 मुल्कों की पुलिस कर रही है, लेकिन डॉन को पकड़ना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। उससे भी खतरनाक डॉन है ये, ये उस टाइप का जो गॉड फादर टाइप वाला डॉन होता है, उस टाइप का डॉन है कि किसी को कुछ नहीं समझता, जो इसकी बात मानेगा वो इसका साथ है, जो इसके बात नहीं मानेगा नहीं साथ। तो इसने रिस्ट्रिक्शंस जो है उसके ऊपर लगाए ईरान पे। अब रिस्ट्रिक्शंस इंपोज करते टाइम उसने क्लियरली बोल दिया कि पूरे वर्ल्ड को इन रिस्ट्रिक्शंस को फॉलो करना पड़ेगा, अगर वो नहीं फॉलो करेंगे तो अमेरिका उन कंट्रीज के ऊपर भी रिस्ट्रिक्शन लगा देगी जो इसको फॉलो नहीं करते। अब इंडिया, अब इंडिया क्या करे, अब इंडिया का तो यूएसए भी फ्रेंड और इंडिया का तो ईरान भी फ्रेंड, ईरान एंड यूएसए दोनों इंडिया के फ्रेंड, दोनों दोस्त। अब यूएसए ने धमकी दे दी कि भैया या तो इनसे बिजनेस बंद कर दो, नहीं तो हम तुम पर भी रिस्ट्रिक्शंस लगा देंगे। फाइनली कुछ टाइम के बाद इंडिया ने ईरान के साथ अपने सारे जो ट्रेड रिलेशंस थे बैन कर दिए, जीरो कर दिए। पूरा का पूरा ईरान, जिससे हमें बहुत चीप कॉस्ट पर पेट्रोलियम मिलता था, हेल्प मिलती थी, हम अपनी बहुत सारी चीजें वहां पर ट्रेड करते थे, हमें वे मिलता था मिडल एशिया में जाने के लिए, यूरोप में एंटर करने के लिए, डायरेक्ट वे, ठीक है, पासिंग के लिए। उनके साथ हमें अपने संबंध जो है, हमारे रिलेशन जो है वो हमें छोड़ने पड़े। क्यों? क्योंकि अमेरिका ने धमकी दी। और हमने क्यों किया? क्योंकि इंडिया के ऊपर बहुत लार्ज अमाउंट में, ह्यूज अमाउंट में हमारे ऊपर क्या है, कर्जा है, लोन है, और उस लोन में एक बड़ी अमाउंट किसकी है, यूएसए की है। किसके थ्रू? वर्ल्ड बैंक, ठीक है, आईएमएफ, इनके थ्रू। तो यूएसए ने धमकी दी, बोला कि डोनाल्ड ट्रंप बोल दिया हो गया, मित्रों बहुत हो गया तुम्हारा मित्रों, अब जरा जल्दी से बात मान लो हमारी, है ना, नहीं तो तुम्हारे ऊपर भी रिस्ट्रिक्शन लगा देंगे, पैसा दे दो वो, है ना, फिर प्रॉब्लम होती, कहते कि पैसा दे दो हमारे, हमारा मनी बैक करो, हम तुम्हें सपोर्ट नहीं करेंगे। अब इंडिया को जरूरत थी यूएसए के सपोर्ट की, क्योंकि चाइना को टैकल करना है, यहां पर चाइना बहुत बड़ा है, ठीक है, पाकिस्तान इसको टैकल करना है, अपना डेवलपमेंट भी करना है, तो इंडिया को सेलेक्ट करना पड़ा मजबूरी में यूएसए को, और ईरान के साथ हमने अपने सारे रिलेशंस जो है साइडलाइन कर दिए। अब वहां पर चाइना एंट्री कर गया, चाबहार पोर्ट जो इंडिया के लिए था अब वो चाइना ने उसके ऊपर कंट्रोल कर लिया है। तो इंडिया इस सिचुएशन में आप बताओ क्या सोवरेनिटी आपने को देखने को मिली इस सिचुएशन में? क्या इंडिया का डिसीजन जो हम बोलते हैं India is a sovereign country, our preamble declares us as sovereign country, तो क्या यहां पर सोवरेनिटी थी? अगर इफ अगर हम फुल्ली सोवरन होते तो हम बोलते अमेरिका को कि भाई नहीं मान रहे तुम्हारी बात, हम तो इनके साथ भी रिलेशन रखेंगे, तुम्हारे साथ भी रिलेशन रखेंगे, इनकी भी हमें रिक्वायरमेंट है, तुम्हारी भी रिक्वायरमेंट है, हम तुम्हारा ऑर्डर क्यों फॉलो करें भाई? तुम्हारी दुश्मनी है, ये तुम्हारा एनिमी है, हमारा थोड़ी एनिमी है, वी आर फ्रेंड्स, है ना? Then why we ban all the trade with Iran? समझ रहे हो? चीजें समझ में आई जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूं, मैं जो आपको एक्सप्लेन करना चाह रहा हूं मेंस के क्वेश्चन से, मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, ये चीज समझिए। आज के टाइम में अगर कोई कंट्री कहती है कि वो फुल्ली सोवरन कंट्री है तो वह स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, ठीक है। आज के टाइम में एक दूसरे के साथ जो सोवरेनिटी है वो थोड़ा सा प्रभावित हुई है, संप्रभुता प्रभावित हुई है, सीमित हुई है, सोवरेनिटी जो है वो लिमिटेड हुई है, है ना। एब्सोल्यूट सोवरेनिटी जो होती थी वो नहीं है, अब लिमिटेड सोवरेनिटी जैसा कॉन्सेप्ट आ गया है कि आप अपने डिसीजन हर चीज में कहीं पर भी खुद नहीं ले सकते। एक और एग्जांपल आपको मैं समझाता हूं, एक्सप्लेन करता हूं, आप समझिएगा ध्यान से। फार्मर्स को जानते हैं आप? फार्मर्स, किसान हमारे। अब हमारे इंडिया के अंदर फार्मर्स लोन लेते हैं, किसान लोन लेते हैं। अब जब वो लोन लेते हैं तो उसके बाद आपने कई सारे न्यूज़पेपर में, आर्टिकल्स में आप देखे होगा कि फार्मर सुसाइड, है ना, बहुत सारे थाउजेंड्स ऑफ फार्मर जो है हमारे इंडिया में हर पर ईयर जो सुसाइड करते हैं। एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। मेन रीजन क्या होता है कि एक तो फार्मिंग से इनकम नहीं हो पा रही, दूसरा इनके ऊपर लोन बहुत ज्यादा हो जाता है, एक्सेस लोन हो जाता है, वो लोन ये वापस नहीं चुका पाते हैं। तो ऐसे में कुछ ना कुछ रीजन से सुसाइडल, सुसाइडल टेंडेंसी इनमें आ जाती है। क्या इंडिया की गवर्नमेंट इतनी कैपेबल नहीं है कि हमारे सारे फार्मर्स को इंडिपेंडेंट बना दे, है ना? उनके लिए जो, जो पेस्टिसाइड्स हैं या जो, अ, उर्वरक, जो रासायनिक उर्वरक जिनको आप बोलते हो, ठीक है, जो, अ, एक इंग्लिश का एग्जैक्ट वर्ड मेरे को सामने उसका नहीं आ रहा है, अ, जो इक्विपमेंट्स हैं, क्या वो इंडियन गवर्नमेंट सब्सिडाइज रेट पर उनको नहीं प्रोवाइड कर सकती, या कंप्लीटली चाहे तो उनको फ्री नहीं कर सकती? सीड्स, जो हाइब्रिड सीड्स हैं, ठीक है, और जो एकदम बिल्कुल मॉडर्न टेक्नोलॉजी है, क्या वो हमारे फार्मर्स को फ्री में प्रोवाइड नहीं कर सकती? क्या इनके कंप्लीट लोन को बड़े इजीली अगर वो चाहे तो माफ नहीं कर सकती? फर्टिलाइजर्स, जी हां, तो इसको समझिएगा कि कर सकती है लेकिन करती नहीं है। बहुत बड़ा हंगामा होता है, बहुत बड़ा प्रोटेस्ट होता है, बहुत बड़ा पॉलिटिकल एजेंडा बनाया जाता है, उसके बाद इनके कुछ करोड़ लोन जो हैं वो माफ किए जाते हैं। लेकिन जब आप देखोगे कॉर्पोरेट सेक्टर, बड़ी बड़ी कंपनीज, फॉरेन कंपनीज जो एफडीआई के थ्रू इंडिया में इन्वेस्ट करती हैं, उनके लोन की बात की जाएगी तो बड़ा बड़ा करोड़ करोड़ बिलियंस करोड़ का जो उनका लोन है उसको वेव ऑफ कर दिया जाता है, ठीक है। जबकि उनका केवल वन परसेंट भी अगर इन फार्मर्स को दोगे तो इनका काम चल जाएगा, लेकिन नहीं दिया जाता है। और हम वेलफेयर स्टेट की बात करते हैं, तो आखिरकार ऐसा क्यों है कि हम इनको वो फैसिलिटीज नहीं दे पा रहे लेकिन कॉर्पोरेट सेक्टर को वो फैसिलिटीज दे देते हैं? रीजन क्या है? क्या इंडिया की गवर्नमेंट इतनी खराब है? क्या इंडिया की गवर्नमेंट नहीं चाहती कि इंडिया का वेलफेयर हो? तो ऐसा देखिए, इंडिया की गवर्नमेंट चाहती है कि इंडिया के सिटीजन्स का वेलफेयर हो, बट प्रॉब्लम यह है कि हमारे पास हमारे खुद के ऊपर लोन है। हम वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ, ठीक है, इनकी टर्म एंड कंडीशंस को फॉलो करते हैं, इनसे हमने लोन लिया है, बहुत बड़ा लोन लिया है, एफडीआई है, पैसा आया, फॉरेन कंपनीज, उनका इन्वेस्ट इंडिया के अंदर हुआ है। तो अगर आप इक्विपमेंट्स कंप्लीटली फ्री कर दोगे, फर्टिलाइजर फ्री कर दोगे, पेस्टिसाइड्स फ्री फ्री कर दोगे, है ना, या जीरो फार्मिंग, नेचुरल फार्मिंग उनको ट्रेनिंग दे दोगे, इनको ट्रेनिंग दे करके इक्विपमेंट्स इनको प्रोवाइड कर दोगे फ्री में, सीड्स, हाइब्रिड सीड्स इनको फ्री में प्रोवाइड कर दोगे, तो उससे नुकसान किसको होगा, लॉस किसको होगा? इन्हीं एफडीआई वाली जो कंपनीज है, एफडीआई की जो कंपनीज है, कहां से जो फॉरेन कंपनीज है, बड़ी कंपनीज, उनको लॉस होगा, क्योंकि ये मार्केट कैप्चर किसने कर रखा है? फॉरेन कंपनीज ने, बड़ी कंपनियों ने। तो अगर इंडिया सब्सिडी देगी फार्मर्स को या प्राइस जो है डिक्रीज करेगी सीड्स का, फर्टिलाइजर्स का, इक्विपमेंट्स का, तो उसका नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा इन कंपनीज पर जो फॉरेन कंपनीज है। और अगर इनके प्रॉफिट नहीं होगा, इनको लॉस होगा, तो जो अदर कंट्री है उनके पास प्रॉफिट नहीं जाएगा, उनके पास टैक्स कम जाएगा, उनको लॉस होगा। तो कोई भी कंट्री ये नहीं चाहेगी कि हमें लॉस हो, तो वो क्या प्रेशर बनाती है इंडिया के ऊपर कि कट द सब्सिडी, है ना, फार्मर्स को सब्सिडी मत दो, है ना। क्या कहेगी कि सीड्स फ्री नहीं, equipments no free equipments, training no free training, fertilizers no free fertilizers.
ठीक है, तो फॉलो करना पड़ता है गवर्नमेंट को। अब गवर्नमेंट अगर फॉलो नहीं करेगी तो क्या होगा? वर्ल्ड बैंक कहेगा, आईएमएफ कहेगा return our loan, return our whole money with interest, है ना, तुरंत कहेगा दो, सारा पैसा दो ना, violating our term and condition, हमारी टर्म एंड कंडीशंस को वॉयलेट कर रहे हो, तो मानना पड़ता है, तो हम उस तरीके की चीजें नहीं कर पाते। रीजन समझिए। तो आज के टाइम में करंट सिनेरियो में कोई भी कंट्री, इवन कोई भी बड़ी से बड़ी कंट्री ले लो, वो इन्हीं के ही टर्म एंड कंडीशंस को फॉलो करती है। इंटरनेशनल जो ऑर्गेनाइजेशंस है, आईएमएफ, वर्ल्ड, वर्ल्ड बैंक, डब्ल्यूटीओ, ठीक है, तो हम फुल्ली सोवरन है, वो चीज हम आज के टाइम में उस स्टेटमेंट को यूज नहीं कर सकते। हाँ, सोवरेनिटी विद सम लिमिटेशंस, ये एक चीजें, एक न्यू कॉन्सेप्ट जो डेवलप होता चला जा रहा है, सोवरेनिटी विद सम लिमिटेशंस। संप्रभु हैं लेकिन कुछ सीमाएं भी हैं, एक्सट्रीम नहीं है। सीमाएं क्या, लिमिटेशंस क्या है? इंटरनेशनल एनवायरनमेंट, इंटरनेशनल ट्रीटीज, है ना, एलपीजी की पॉलिसीज, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस, रिलेशंस, वो इंपैक्ट करते हैं। तो ये आपको यहां पर देखना है जब भी आप मेंस की आंसर राइटिंग करेंगे, ठीक है, तो मेंस की आंसर राइटिंग में आपको इस चीज को फोकस करना है। तो बुक में तो बहुत सिंपल सी छोटी सी चीज है, दो तीन लाइन है बस, उससे कुछ होगा नहीं। लेकिन but you are, if you are a student of optional of PSIR और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ऑप्शनल, और you are going to write down mains GS paper number 2, then you have to understand this analysis, then you have to go deeper in these concepts, है ना, you have to dig out the deep sense of these concept, खोद खोद करके निकालना पड़ेगा कि आखिरकार मीनिंग क्या है, रीजन क्या है, ठीक है। तो इसलिए थोड़ा सा डिटेल में एक्सप्लेन कर देते हैं। तो इसलिए क्लासेस भी लॉन्ग होती हैं, तो उसको वो क्लास के टाइम को देख करके घबराना नहीं है। मैं तो देखता हूं बहुत सारे स्टूडेंट्स मैसेज करते हैं, sir your your classes are very lengthy, है ना, सर एक चैप्टर के लिए आप 10 आवर्स आपने लिया, सर प्लीज, है ना, summarise it in just 30 minutes, है ना, भाई 30 मिनट में कर तो देंगे, but that is not useful for you. You will never pass the UPSC exam just reading the summary of any book or any chapter or any part. You have to study hard, you have to study detail, you have to, uh, study in detail. लंबा पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, और आपको जोड़ना पड़ेगा चीजों को, ठीक है। तो वो सारी की सारी चीजें हैं, अपनी क्लास में आपको वो मिलेगा, बेनिफिट मिलेगा, आप कैपेबल बन जाओगे, ठीक है। बहुत अच्छा है, आपके पास एक माइंड में आइडियाज रहेंगे, इंटरलिंकिंग रहेगी, कनेक्ट कर पाओगे चीजों को कि कैसे हमें इसके बारे में वर्क करना है, किस तरीके से हमें इसको यूज करना है, ठीक है। देखो ये क्लास जो है ना 1 पीएम की क्लास केवल बाइलिंगुअल है, तो इसमें हमें थोड़ा सा इंग्लिश की तरफ रहना है। 9 पीएम पर है वो कंप्लीट हिंदी क्लास है, पूरी की पूरी हिंदी की क्लास। तो 9 पीएम में बिल्कुल हिंदी बोलते हैं, फुल्ली हिंदी का यूज होता है। 1 पीएम की क्लास जो है बाइलिंगुअल है, जिसमें बेसिकली हमें कंटेंट जो है वो इंग्लिश में ही बोलना होता है, बताना होता है, एक्सप्लेनेशन हिंदी में मिलता है थोड़ा सा, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखना है। चलिए जी, तो ये हो गया। और ये अगले वर्ड पर चलते हैं, सोशलिस्ट। इसको देखने से पहले एक और चीज, अभी बहुत सारे स्टूडेंट जो ये बोलते हैं ना कि सर, सर एक सब सर काफी सर उस टीचर ने तो उस सर ने तो सर पूरी M Laxmikanth को सर केवल 5 आवर में कंप्लीट कर दिया, सर पूरी M Laxmikanth को केवल 20 आवर्स में 30 आवर्स में पूरी पॉलिटी कंप्लीट कर दी, sir what a great teacher. वो ठीक है, ग्रेट है, लेकिन आप कहाँ ग्रेट हुए? इस वो क्या आपके लिए यूजफुल है? क्या आपने एग्जाम निकाला? नहीं, है ना। और वही फिर आकर के बोलते हैं सर 30 मिनट में समरी कर दो, सर पर चैप्टर बस मैक्सिमम 30 मिनट। और वही सारे स्टूडेंट चैटिंग बॉक्स में लगे रहेंगे, है ना। किसी भी लड़की का मैसेज देख लेंगे, हाय, है ना, किसी लड़की ने होगा नाम से हाय, और यहीं पर लगेंगे मेरे तोना ने थाना थाया, है ना, मेरे बाबू ने ताना ताया, तुतला जाएंगे, है ना। इतने बड़े होकर के फिर वो बच्चे बनकर के इस तरीके से लैंग्वेज में बात करेंगे। उसके लिए टाइम रहेगा कि थाना थाया ती नहीं थाया, है ना, पानी पिया ती नहीं पिया, है ना। लेकिन पढ़ने के लिए टाइम नहीं रहेगा। पढ़ने के लिए एक्सप्लेनेशन में जा रहा हूं, डिटेल में जा रहा हूं ना, वो तो टाइम वेस्ट है। लेकिन चैटिंग में ये करना, ये टाइम वेस्ट नहीं है sir, this is our right, है ना, we have right the freedom of expression, है ना। I am expressing my feelings for someone जिसको मैं आज तक नहीं जानता। बस व्हाट्स यहां पर टेलीग्राम पर या चैट में मैंने उनका नाम देखा एंड उसका नाम गर्ल के नाम पर था, शी इज ए गर्ल, बस इतना ही बहुत है मेरे लिए फ्लैट होने के लिए। I will express, I will not study but I will express my feeling for in chatting. This is, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो तुम्हें पढ़ाई पे फोकस करना पड़ेगा, उधर मत करो, ठीक है। चलिए, मेन स्टडी पर फोकस करना है, उधर नहीं करना है। चलिए जी, सेकंड वर्ड पर चलते हैं जिसको हम बोलते हैं सोशलिस्ट। सोशलिस्ट वर्ड को देख लेते हैं, और समाजवादी इसको कहा जाता है। और समाजवादी पर जाने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज, सबसे मेन चीज कि this word is not included in the original preamble of India. हमारी मूल प्रस्तावना में यह शब्द निहित नहीं था।
बाद में हमने इसको एड ऑन किया। किससे एड ऑन किया इसको देखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके लिए ये चीज है, ठीक है। Even before the term was added by the 42nd Amendment in 1976, the Constitution had a socialist content in the form of certain directive principles of state policy. ठीक है। In other words, what was in hitherto implicit in the Constitution has now been made explicit. इस चीज को समझिए, सोशलिस्ट वर्ड जो है हमारे ओरिजिनल प्रिएम्बल में नहीं था, लेकिन क्वेश्चन ये आ सकता, आपसे पूछा जा सकता है कि we have added the socialist word after forty second amendment in our preamble, but is India a socialist, is Indian constitution have some socialist content before forty second amendment और नॉट, है ना। इस तरीके से चीजें पूछी जा सकती है कि बयालीसवें संविधान संशोधन से पहले क्या भारत में समाजवादी तत्व निहित थे कि नहीं थे, क्योंकि समाजवादी वर्ड तो हमने बाद में एड ऑन किया, लेकिन ये ध्यान रखना है कि हमने इसको एड ऑन जरूर फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट से किया, ये इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक। लेकिन उससे पहले ही हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में एक पार्ट है जिसको हम बोलते हैं पार्ट फोर। क्या बोलते हैं? पार्ट फोर। और पार्ट फोर में क्या है? DPSP, directive principle of state policy. और डीपीएसपी को हम तीन पार्ट्स में, तीन type of category, three type of categories में डिवाइड करते हैं, ठीक है। गांधीयन, ठीक है, इंटेलेक्चुअल और लिबरल, ठीक है, बौद्धिक उदारवादी, और सोशलिस्ट, समाजवादी सिद्धांत। तो सोशलिस्ट थ्योरीज आपको डीपीएसपी में देखने को मिलती है। तो दैट मीन हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ऑलरेडी सोशलिज्म था, समाजवाद की चीजें थी, बट उसको हमने क्लियरली कभी भी डायरेक्टली उसको अनाउंस नहीं किया, है ना, वो इनडायरेक्टली हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में था। उस टाइम प्रॉब्लम क्या थी कि उस टाइम अगर हम स्टार्टिंग में ही अगर सोशलिस्ट वर्ड अगर यूज कर लेते, मैक्सिमम स्टूडेंट्स, बहुत सारे स्टूडेंट्स के माइंड में ये भी रहता है कि सर हमने फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट से 1976 में इसको ऐड किया, ओरिजिनली क्यों नहीं किया? तो रीजन ये था कि ओरिजिनली जो है ना, हम ये क्लियरली डिफाइन उस टाइम नहीं करना चाह रहे थे कि हम किस तरीके की कंट्री हैं, क्योंकि उस टाइम पूरा वर्ल्ड दो पार्ट में, दो ग्रुप्स में डिवाइडेड था, एक कम्युनिस्ट जो कि थोड़ा सा सोशलिज्म से मिलता जुलता है और एक कैपिटलिस्ट। अगर हम उस टाइम सोशलिस्ट को डिक्लेयर कर देते तो मैक्सिमम ये जो है क्लियर हो जाता और अमेरिका का जो ग्रुप था वो बिल्कुल कंप्लीटली हमारे अगेंस्ट हो जाता, क्योंकि उसको पता था कि सोशलिस्ट मतलब तो फिर ये यूएसए के यूएसएसआर के साइड से ही उसके सपोर्ट में ही वर्क करेंगे। तो हमें तो दोनों की हेल्प चाहिए थी। तो हमने क्या किया, उस टाइम क्लियरली डिक्लेयर नहीं किया हमारी कंट्री को कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन सोशलिस्ट है। हमने हमारे डीपीएसपी में डाल दिए, कुछ फीचर्स डाल दिए, कुछ आर्टिकल्स डाल दिए जो हमारे कंट्री को, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को सोशलिस्ट फीचर्स जो है वो वहां पर प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। और उसका बेनिफिट ये भी हुआ कि हमने अमेरिकन और यूएसए दोनों की जो सिस्टम था उसको मिक्स करके हमने अडोप्ट किया, मिक्स इकोनॉमी वाला सिस्टम। तो हमारी वाली जो समाजवाद है ना उसका थोड़ा सा चीजें अलग है, ठीक है, इस चीज को ध्यान रखिएगा। इसको यहां पर देखिए, तो समाजवाद जो है इंडियन सोशलिस्ट सोशलिज्म जो थोड़ा सा अलग है, सेपरेट है। क्या इसको समझिए। Notably the Indian brand of socialism is a democratic socialism and not a communist socialism, also known as state socialism, which involves the nationalization of all means of production and distribution and the abolition of private property. अब ये सोशलिज्म वर्ड जो है बेसिकली मैक्सिमम लोग इसका मतलब जो है वो ये लगाते हैं कि कंप्लीटली कंट्रोल ऑफ स्टेट। नहीं, ऐसा नहीं है। ये जब हमने अडोप्ट जरूर इसको हमने यूएसएसआर और उनसे इंस्पायर होकर के किया, लेकिन हमारा सोशलिज्म थोड़ा सा अलग है बाकियों से। यूएसएसआर का सोशलिज्म वहां को उसको कम्युनलिज्म, उसको हम कम्युनिस्ट बोलते थे, ठीक है, कम्युनिस्टिक सोशलिज्म वहां पर होता था। और कम्युनिस्टिक सोशलिज्म में क्या होता है, कंप्लीट होल्ड ऑफ स्टेट, हर चीज पर स्टेट का कंट्रोल, प्राइवेट प्रॉपर्टी है ही नहीं, कोई भी जितने भी फैसिलिटीज हैं, जितने भी सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, सब स्टेट के अंडर में, कंप्लीटली स्टेट के अंडर में, प्राइवेट सेक्टर है ही नहीं वहां पर। तो वो बहुत ज्यादा क्या हो सकता है, डिक्टेटर वाला फील आपको प्रोवाइड कर सकता है, जैसे कि यूएसएसआर में हुआ, और उसका डिक्लाइन भी इसी रीजन से हुआ। एक मेन रीजन उसके डिक्लाइन का यही था, जो 1991 में यूएसएसआर जो अलग-अलग सेपरेट सेपरेट जो अलग-अलग गणराज्यों में बट गया, है ना। इंडिया में क्या हुआ कि डेमोक्रेटिक सोशलिज्म इसको हमने अपनाया। डेमोक्रेटिक सोशलिज्म में क्या है कि स्टेट का भी कंट्रोल है और प्राइवेट सेक्टर उसको भी कुछ इंडिपेंडेंस है। अब वो कहोगे कैसे, जो मेजर चीज है, जो welfare of society, welfare of citizens, उसको डायरेक्टली इंपैक्ट करता है, प्रभावित करता है, major major industries, major major चीजें, तो उन सब के ऊपर जो है क्या करता है, स्टेट ने कंट्रोल किया था। ये मैं बात कर रहा हूं 1991 से पहले, 1991 से पहले बिफोर की बात कर रहे हैं।
बिफोर की बात कर रहे हैं, ठीक है। और उसमें बाकी प्राइवेट सेक्टर को भी फ्रीडम थी बहुत सारी चीजों के ऊपर। मिक्स इकोनॉमी वो हमने अडोप्ट की। 1991 में हमने क्या हुआ कि हमने एलपीजी की पॉलिसीज को अडोप्ट किया, और इसके बाद से हमारा जो स्टेट का कंट्रोल था, राज्य का जो कंट्रोल था, वो क्या हो गया, वो लूज होने लग गया। अब प्राइवेट सेक्टर को ज्यादा पावर मिलने लग गई। अब हम ट्रिपल पी उसकी तरफ चले ज्यादा जाने लग गए। ट्रिपल पी मतलब triple P, P P P P, ये वो वाले पी पी हॉर्न नहीं, गाड़ी का हॉर्न नहीं कि भी सोचो कि पी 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 कि सर आप दिल्ली में रहते हो, सारे टाइम ट्रैफिक चलता रहता है, पी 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 हॉर्न बजता रहता है, वहां पर भी पी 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 कर रहे हो। इस ट्रिपल पी का मतलब है कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। अब गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों मिलकर के काम करती हैं एक दूसरे के साथ, ठीक है। अब प्राइवेट सेक्टर के पास ज्यादा पावर है, गवर्नमेंट के एक रेगुलेशन के रूप में काम करती है, एक रेगुलेटिंग अथॉरिटी उसके रूप में काम करती है। स्टेट जो है अब ज्यादा क्या हो गया, अब रेगुलेटर हो गया बस, और मार्केट थोड़ा फ्री हो गया है, ठीक है। तो इंडिया की सोस, जो सोशलिज्म है वो थोड़ा सा अलग है, डिफरेंट है, वो यहां पर है, ठीक है। Same democratic socialism on the other hand holds faith in mixed economy. हमारे इंडिया में मिक्स इकोनॉमी को हमने अपनाया, where both public and private sectors coexist side by side, ऐसा ही इंडिया में होता है, ठीक है। The as the Supreme Court says, democratic socialism aims to end poverty, ignorance, disease and inequality of opportunity, है ना। तो यही कहता है हमारा सुप्रीम कोर्ट ने भी क्लियर किया कि भाई हमने इस तरीके का समाजवाद क्यों अपनाया, लोकतांत्रिक समाजवाद हमने क्यों अपनाया, क्योंकि अगर हम कंप्लीटली सोशलिस्ट अगर हो जाते, कंप्लीट जो यूएसएसआर वाला मॉडल है वो अगर अडोप्ट करते तो सारी की सारी पावर स्टेट के पास आ जाती, तो स्टेट डिक्टेटर हो जाता। अगर हम यूएसए वाला मॉडल अडोप्ट करते, कंप्लीटली मार्केट को फ्री कर देते, कैपिटलिस्ट कर देते, तो वहां पर इनइक्वालिटीज बहुत ज्यादा हो जाती, ठीक है। कुछ ही लोगों का होल्ड हो जाता है यहां पर इंडिया के पूरे के पूरे स्ट्रक्चर पर, रिसोर्सेज पर। लेकिन जो हमारे इंडिया का जो सोशलिस्ट डेमोक्रेसी जो है, इसका बेनिफिट ये है कि जहां पर रिक्वायरमेंट होता है कि लोगों को फैसिलिटी दी जाए, वहां पर गवर्नमेंट इंटरफेयर कर देती है, स्टेट इंटरफेयर करता है, है ना। जैसे कि मान लेते हैं कि बिजनेस होता है, फॉर एक, एक एग्जाम्पल के टाइप तौर पर मैं बता देता हूं कि जैसे बहुत सारे लोग रिच फैमिली है, रिच पीपल हैं, अमीर आदमी है, तो अपनी जिंदगी अच्छे से जी पाते हैं ढंग से। लेकिन जो रिच नहीं है, बीपीएल है, बिलो पॉवर्टी लाइन है, है ना। जैसे बीपीएल अगर आप देखोगे, बिलो पॉवर्टी लाइन, वहां पर रहने वाले पीपल्स वो कैसे सर्वाइव करेंगे? अब यहां पर गवर्नमेंट रोल प्ले करती है। गवर्नमेंट इनके लिए क्या करती है, इनके जैसे बीपीएल के जो राशन कार्ड होते हैं उनके बेसिस पर इनको बहुत ही लेस प्राइस में, चीप प्राइस में इनको ग्रेन्स प्रोवाइड करते हैं, है ना, जैसे कि वन रुपये या टू रुपये किलो गेहूं, है ना, टू रुपीज पर केजी चावल, इस तरीके से, है ना, बहुत ही चीप रेट पर सारी की सारी फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाती है। प्लॉट्स इनको अलॉट किए जाते हैं ताकि वो वहां पर घर बना सके। हाउस बनाने के लिए, घर बनाने के लिए इनको गवर्नमेंट की तरफ से सब्सिडी दी जाती है, पैसा दिया जाता है, एडवांस पेमेंट की जाती है ताकि उनको इक्वालिटी मिल सके, है ना। इनइक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी, इसको दूर करने के लिए रिजर्वेशन दिया जाता है। रिजर्वेशन के में आप देखोगे कि ईडब्ल्यूएस, है ना, आप देखोगे एससी, एसटी, ओबीसी, इनके लिए रिजर्वेशन दिया जाता है। तो जहां स्टेट की रिक्वायरमेंट होती है, जरूरत होती है, वहां पर स्टेट वर्क करता है, और जहां पर मार्केट की जरूरत है, कंपटीशन की रिक्वायरमेंट होती है, वहां पर मार्केट वर्क करता है। जब मार्केट वर्क करता है तो वहां पर हमें क्या मिलता है, उनके बीच में आपस में हर चीज को, हर प्रोडक्ट को लेकर, हर सर्विस को लेकर कंपटीशन होता है। तो जब वो कॉम्पीट करते हैं एक दूसरे के साथ, तो कॉम्पीट करने का बेनिफिट ये निकलता है कि आपको better quality in cheap price वो आपको मिल जाती है, है ना, कम पैसे में बहुत बेटर क्वालिटी की चीजें मिल जाती हैं, ठीक है। अगर कोई एक्सट्रीमली जाकर के वर्क करने लगे तो गवर्नमेंट है उसको होल्ड करने के लिए, उसको रेगुलेट करने के लिए गवर्नमेंट के रूल रेगुलेशंस को फॉलो करना पड़ता है। तो इंडिया के अंदर हमने ये वाला स्ट्रक्चर जो है अडोप्ट किया, ठीक है। अब Indian socialism is a blend of Marxism and Gandhism, leaning heavily towards the Gandhian socialism. Mahatma Gandhi के जो समाजवाद है उसकी तरफ हमारा जो स्टेट जो है वो थोड़ा सा ज्यादा झुका हुआ है। महात्मा गांधी का समाजवाद बेसिकली ये बोलता था कि हमें सभी लोगों को इक्वल राइट्स, इक्वल अपॉर्चुनिटी और उन पावर जो है वो ग्रास रूट लेवल पर वहां पर आपको डिस्ट्रीब्यूट करनी चाहिए। तो हमारा स्ट्रक्चर इसी तरीके से हम वेलफेयर ऑफ पीपल, उनके वर्क के लिए काम करते हैं, जो पिछड़े हुए हैं उनको उठाने के लिए वर्क करते हैं, है ना, गवर्नमेंट इस तरीके से वर्क करती है। मार्क्सवाद, मार्क्सिज्म वाली थ्योरी थोड़ी सी अलग है, वो बिल्कुल कंप्लीटली स्टेट का वो दिखाता है कि भाई वो मार्क्स, जब आप कभी पॉलिटिकल साइंस का थ्योरी वाला चैप्टर पढ़ेंगे तो उसमें मैं मार्क्सिज्म आपको एक्सप्लेन करूंगा कि उसमें किस तरीके से क्लास स्ट्रगल जो है वो बताया जाता है कि बुर्जुआ वर्ग जो है वो कैसे वहां पर वो करते हैं, चीजें होती हैं, है ना। जो मजदूर, जो लेबर क्लास है वो कैसे जो कैपिटलिस्ट क्लास है उसके अगेंस्ट में रिवोल्ट करते हैं और फिर उसके बाद रिवोल्ट करके उनके सारे रिसोर्सेज के ऊपर कंट्रोल कर लेते हैं और कंट्रोल करने के बाद सब में इक्वल इक्वल चीजें डिवाइड कर दी जाती हैं। वो सारा कॉन्सेप्ट जो है वो उसमें पढ़ेंगे। अभी बेसिकली आपको ये समझ लेना है कि गांधीयन सोशलिज्म की तरफ हम थोड़ा सा अधिक इंक्लाइंड है यहाँ पर इंडिया में।
ठीक है। अब उसके बाद से सेम वही चीज, the new economic policy 1991 of liberalisation, privatisation and globalisation has however dilute the socialist credential of the Indian state. तो थोड़ा सा लचीला बना दिया है 1991 की पॉलिसीज ने, 1991 की जो एलपीजी की पॉलिसीज हमने अडोप्ट की, उसके बाद से अब गवर्नमेंट जो है ना केवल रेगुलेटर की भूमिका, रेगुलेटर का रोल प्ले करती है। रेगुलेटर मतलब चीजों को कंट्रोल करना, कि एक लिमिटेशन सेट कर देना, बाकी सारी चीजें जो है प्राइवेट सेक्टर को कंप्लीटली दे दी गई हैं, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल ऑनलाइन एजुकेशन, अभी आप ऑनलाइन एजुकेशन देख रहे हैं, अगर हम कंप्लीटली, ध्यान रखिएगा, अगर हम कंप्लीटली सोशलिस्ट कंट्री होते, ठीक है, सोवियत संघ यूएसएसआर, उसके फॉर्मूला को अगर हम अडोप्ट करते हैं, चाइना के फॉर्मूला को हम अडोप्ट करते, तो ये एजुकेशन जो आज आपको Unacademy से मिल रही है गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है आपको, ठीक है। और गवर्नमेंट का कोई कंपटीटर नहीं होता, नो, कोई भी कंपटीटर नहीं होता, सिर्फ गवर्नमेंट होती। अब गवर्नमेंट आपको पढ़ा रही होती तो गवर्नमेंट से अपॉइंटेड लोग ही आपको आकर के पढ़ा रहे होते, उनसे आप पढ़ चुके हैं ऑलरेडी स्कूल में, कॉलेज में, ठीक है। <laughs> तो एजुकेशन की वो क्वालिटी, वो लेवल नहीं हो पाता जो लेवल आपको अभी मिल जा रहा है। अभी क्या है, अभी मार्केट को फ्री छोड़ दिया कि करो, कॉम्पीट करो, बेस्ट क्वालिटी दो, जो बेस्ट क्वालिटी देगा वो सर्वाइव करेगा। तो ऑनलाइन एजुकेशन में भी आप देखोगे Unacademy बेस्ट क्वालिटी कंटेंट आपको प्रोवाइड कर देता है आपके घर पर, आपके हाउस पर। सेम एनसीईआरटी, इसका एक क्लासिकल एग्जांपल एनसीईआरटी, जो एनसीईआरटी आपने स्कूल में पढ़ी है, बचपन से पढ़ते आए हैं, मल्टीपल टाइम पढ़े हैं, उनका एग्जाम भी आपने लिखा है, एग्जाम में आपने 90 प्लस स्कोर भी किया है, उसके बावजूद जब सेम एनसीईआरटी आप हमसे रीड करते हैं, यहां से हमसे पढ़ते हैं, तब आपको उसका रियल सेंस समझ में आता है, तब आपको उसका रियल यूज समझ में आता है कि उस एनसीईआरटी का बेसिक मतलब क्या था, कैसे उसको यूज करना है, है ना, डिफरेंस आपको बहुत मिलेगा, ठीक। तो केवल अगर गवर्नमेंट का होल्ड होता तो फिर आपको वो क्वालिटी नहीं मिल पाती, लेकिन गवर्नमेंट ने क्या किया, मार्केट फ्री कर दिया। अब कंपटीशन है, आपको क्वालिटी मिल रही है, लेकिन इसका मतलब यह भी नहीं कि गवर्नमेंट कंप्लीटली अलग हो गई, कंप्लीटली सेपरेट हो गई, कोई इंटरफेयर नहीं। गवर्नमेंट रेगुलेट करती है, गवर्नमेंट ये डिसाइड करती है, ये रूल रेगुलेशन बनाती है कि आपको कंटेंट पढ़ाना है तो किस तरीके से पढ़ाना है, आपको ऑनलाइन आप टीचिंग कर रहे हो तो आप क्या चीज नहीं बोल सकते, है ना। अब ऐसा थोड़ी है कि right to freedom of expression है तो आप आकर कुछ भी अगेंस्ट द कंट्री भी कुछ भी बोलने लग जाओ, तुरंत बैन हो जाओगे, है ना। तो बहुत सारी चीजें हैं, रूल रेगुलेशन है कि आपको क्या करना है, कैसे करना है, किस तरीके से, तो गवर्नमेंट कंट्रोल करती है।
तो जहां पर गवर्नमेंट की जरूरत वहां पर वो होती है, बाकी सारे टाइम प्राइवेट सेक्टर वर्क करता है, तो मिक्स इकोनॉमी वो होता है। तो इंडिया का जो करंट स्ट्रक्चर है ना, वो अब जैसे पहले 1946 में जो हमने प्रियम्बल में सोशलिस्ट वर्ड ऐड किया था, करंट सिनेरियो में अगर हम बात करेंगे तो अब हम जो है ट्रिपल पी मॉडल की तरफ चले गए। अब हम कंप्लीट जो सोशलिस्ट था वो हमारा इतना इफेक्टिव नहीं रहा, अब हम मार्केट इकोनॉमी की तरफ चले गए, कैपिटलिस्ट जो है कैपिटलिज्म उसकी तरफ चले गए, है ना। कैपिटलिज्म इन सोशलिज्म, ये कॉन्सेप्ट आ गया है। समाजवाद में पूंजीवाद, गवर्नमेंट रेगुलेटर और बाकी सारी चीजों में मार्केट फ्री, ये यहां पर रहती है, ठीक है। अब अगले वर्ड पर चलते हैं। एक और वर्ड जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है जिसको हम सेक्युलर बोलते हैं, सेक्युलरिज्म। कैसे भाई आप सब लोग, हाउस द जोश, जोश है कि नहीं? प्री और मेंस दोनों के लिए है भाई, इसीलिए तो इतना डिटेल में पढ़ा रहे हैं। थोड़ा तो समझ जाना चाहिए, इतना कॉमन सेंस रखनी चाहिए कि इतना डिटेल में करा रहे हैं तो that mean it is important for both prelims and mains. अगर केवल प्री के लिए होता तो ये प्रियम्बल का chapter within ten minute complete हो जाता। विद इन टेन मिनट क्या बोल करके, दीज आर द कीवर्ड्स, है ना। प्रियम्बल कहां से आई? ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन से। प्रियम्बल एक बार अमेंडमेंट हुआ, preamble is the part of Indian constitution, ठीक है। We can amendment in, we can amend our preamble, है ना। थ्री वर्ड्स एक बार इसमें जोड़े गए, बस दस मिनट में बता करके खत्म, वन लाइनर एग्जाम, मामला समाप्त। अब यहां पर तीन तीन चार चार घंटे तुम्हें एक्सप्लेन कर रहे हैं, इसका मतलब यही है ना कि मेंस के लिए थोड़ा सा उसको ध्यान रखना है। चलिए अगले वर्ड पर चलते हैं जी, सेक्युलर, धर्मनिरपेक्ष। इसके ऊपर चर्चा कर लेते हैं कि सेक्युलर का क्या मतलब है, धर्मनिरपेक्ष का क्या मतलब है। बहुत बढ़िया, यही हाई जोश रखना है हमेशा और उसी हाई जोश के साथ बने रहना है क्लास के अंदर, फुल ऑन हाई जोश के साथ। सेक्युलर वर्ड देखोगे ना, धर्मनिरपेक्षता देखोगे तो आपको एक चीज इंटरेस्टिंग सी चीज देखने को मिलेगी कि हमारे इंडिया की प्रियम्बल में ये वर्ड ओरिजिनली नहीं था। जब हमारी ओरिजिनल प्रियम्बल बनाई गई थी तो उस टाइम हमने सेक्युलर वर्ड उसमें डाला ही नहीं था, ठीक है। The term secular too was added by the forty second constitutional amendment act of 1976। Same वही 1976 जो है उसके वर्ड से उससे हमने इसको जोड़ा सेक्युलर को। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट जो तीन वर्ड हमने जोड़े है ना, सोशलिस्ट, सेक्युलर और इंटीग्रिटी। अब हिंदी में जो है आप यहां पर थोड़ा सा करेक्शन कर लीजिएगा, जितने भी हिंदी वाले मेरे दोस्त हैं, ठीक है, इसको पंथ निरपेक्षता कर लीजिएगा, पंथ निरपेक्षता, ठीक, हिंदी में यहां पर लिखा हुआ है कि धर्मनिरपेक्ष शब्द को, तो यहां पर हमारी प्रियम्बल में धर्मनिरपेक्ष नहीं लिखा हुआ है, पंथ निरपेक्ष लिखा हुआ है। तो इसको थोड़ा सा करेक्ट कर लेना, नहीं तो आप लोग कंफ्यूजन में रहोगे, बहुत ज्यादा कंफ्यूजन में होता है। और हिंदी मीडियम बहुत कंफ्यूज रहता है इस चीज को लेकर, क्योंकि बुक्स में ट्रांसलेशन ऐसा है ना, ट्रांसलेशन गड़बड़ है और कई जगह पर कॉन्सेप्ट में भी गड़बड़ है, तो वो करेक्ट कर लेना है ना, बुक में करेक्शन साथ ही साथ कराते चलेंगे, लाइन बाय लाइन। यहां पर पढ़ने का बेनिफिट यही है। अब जो लोग क्लास नहीं देखते, बिना क्लास देखे केवल बुक्स पढ़ करके एग्जाम देने जा रहे हैं, तो उनका तो एग्जाम में गड़बड़ी होगा, उनसे एग्जाम में पूछा जाएगा। ठीक है, हिंदी में मान लेते हैं कि एग्जाम में आ जाएगा, एग्जाम में वहां पर आपसे सवाल पूछ लिया जाएगा कि प्रियम्बल में कौन सा वर्ड है, धर्मनिरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष, तो वो धर्मनिरपेक्ष पर लगा करके आएंगे। क्यों? क्योंकि बुक के अंदर लिखा है धर्मनिरपेक्ष, लेकिन रियलिटी क्या है? रियलिटी है कि पंथ निरपेक्ष वर्ड जो है वो बुक वहां पर है हमारे प्रियम्बल में। ठीक है, धर्मनिरपेक्षता एक भावना है, एक सेंस है, कैसे है वो मैं आपको समझाता हूं किस तरीके से चीजें आती हैं। अब ओरिजिनली तो नहीं था, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से हमने सेक्युलरिज्म, सेक्युलर हमारे प्रियम्बल में ऐड ऑन किया, लेकिन क्वेश्चन ये आता है कि क्या इंडिया फिर उससे पहले सेक्युलर नहीं था? Can we say that India is not a secular country before forty second amendment? क्या हम कह सकते हैं कि सेक्युलर नहीं था? ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन आता है। तो इसका आंसर है कि नहीं, हाँ, इंडिया एक सेक्युलर कंट्री थी। यस, इंडिया इज एक सेक्युलर कंट्री है ना। इंडिया बहुत पहले से, जब से हमारा संविधान बना उसी टाइम से ही एक सेक्युलर कंट्री है। फिर आप सवाल ये आ सकता है, क्वेश्चन आएगा, अगर इंडिया सेक्युलर कंट्री है तो वो कहां मेंशन था? सेक्युलरिज्म मेंशन कहां है? सेक्युलर वर्ड कहां मेंशन है? वो तो कहीं है ही नहीं। फिर आपको उसके बारे में बताना है कि सेक्युलरिज्म या सेक्युलर वर्ड वो हमने नहीं दिया, लेकिन हमने बहुत सारे आर्टिकल्स, बहुत सारी चीजें हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसी एड ऑन की हैं जिनका सेंस सेक्युलरिज्म निकलता है, जिनका मतलब धर्मनिरपेक्षता निकलता है। अब वो कहोगे कैसे, तो अब एक एक करके उनको हम थोड़ा सा देखते हैं, ठीक है, उसको देख लेते हैं। अब एक और देख लेना है कि however as the Supreme Court said in 1974, although the word secular state were not expressly mentioned in the constitution, there can be no doubt that constitution makers wanted to establish such a state. Accordingly, Article 25 to 28 guaranteed, uh, guaranteeing the fundamental rights to freedom of religion have been included in the constitution. तो सुप्रीम कोर्ट ने भी क्लियर कर दिया कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में डायरेक्ट सेक्युलरिज्म नहीं दिया है, लेकिन हमने फंडामेंटल राइट्स, मौलिक अधिकारों में जो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है, जो हमने right to freedom of religion दिया है, वो हमें सेक्युलर डिक्लेयर करता है, अपने आप सेक्युलर डिक्लेयर करता है, क्योंकि उन आर्टिकल्स को अगर हम स्टडी करेंगे तो हमें सेक्युलरिज्म देखने को मिलेगा। अब सेक्युलरिज्म का मतलब क्या है उसको समझते हैं। उस पर जाने से पहले मैं आपको एक और चीज समझाता हूं। बुक के अंदर तो केवल आपको आर्टिकल 25 और 28 यही सेक्युलर बना रहा है, लेकिन रियलिटी में अगर हम इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में अगर हम बात करते हैं, अगर इंडिया के हम सेक्युलर की बात करते हैं, सेक्युलर स्टेट, तो कौन-कौन से आर्टिकल हैं जो हमें सेक्युलर बनाते हैं? आर्टिकल 14, ठीक है, article 14 equality before law, equal protection of law, सबको इक्वल बराबर राइट्स, ठीक है, फिर चाहे कोई भी रिलीजन, कास्ट, क्लास, जेंडर हो। Second article 15, no discrimination on the basis of caste, class, gender, language, religion, धर्म के आधार पर कोई भेदभाव नहीं, किसी भी पब्लिक प्लेस में आपके साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते। आर्टिकल 15, दैट मीन सबको, सब रिलीजन को same value, equal treatment. Third article 16, क्या? No discrimination in public offices या government sector on the basis of religion, धर्म के आधार पर आप किसी को भी गवर्नमेंट सेक्टर से अलग नहीं कर सकते, सरकारी नौकरी से अलग नहीं कर सकते, ठीक है, धर्म का आधार सेक्युलर उसको वो करता है। फोर्थ आर्टिकल 17, ये बेसिकली अबोलिश, ये आ, जो अनटचेबिलिटी है उसको प्रोहिबिट करता है, लेकिन अनटचेबिलिटी के सभी फैक्टर्स को प्रोहिबिट करता है। बेसिकली अनटचेबिलिटी जो है वो कास्ट बेस्ड अनटचेबिलिटी इंडिया में मानी जाती है, बट केवल मतलब छुआछूत का केवल एक ही फैक्टर नहीं है, वो अलग-अलग फैक्टर होते हैं, है ना। कास्ट बेस्ड भी होती है, रिलीजन बेस्ड भी होती है, जेंडर बेस्ड भी होती है। अब आप कहोगे सर आप तो नया ही कॉन्सेप्ट बता रहे हो, जेंडर बेस्ड अनटचेबिलिटी कैसे रहेगी, हमने तो कास्ट बेस्ड अनटचेबल सुना है बस, छुआछूत केवल जाति के आधार पर होता है, जाति के आधार पर होता है वो तो आपने पढ़ा है, सब चीज जानते ही हैं, लेकिन जेंडर बेस्ड भी होता है कई बार। आप देखना इंडिया की सोसाइटी में है, आप देखना कि जब फीमेल विमेन्स जब पीरियड्स का साइकिल, जो उनका मेंस्ट्रुएशन साइकिल जो होती है, उनका पीरियड्स हो रहे होते हैं, उस टाइम इंडियन की बहुत सारे सोसाइटीज में, बहुत सारे एरियाज में उनको कंप्लीटली फैमिली से अलग कर दिया जाता है, उनके लिए खाने के बर्तन वो अलग कर दिए जाते हैं कि वो रेगुलर आप बाकी लोगों के साथ बैठ करके खाना नहीं खा सकती, अलग खाएंगे, अलग बेड, अलग एरिया, ठीक है। मंदिर, उसमें टेंपल में एंट्री बैन कर दी जाती है। तो अनटचेबिलिटी नहीं है तो क्या है? अनटचेबिलिटी तो है, छुआछूती तो है भाई, डिस्क्रिमिनेशन ही तो है। तो बेसिकली हम क्या है ना, हम थोड़ा सा बुक्स पढ़ते हैं तो बुक्स में इन चीजों को डिफाइन नहीं किया जाता है, बुक्स में बहुत बेसिक बेसिक चीजें दी जाती हैं। बेसिक चीजें क्या कि डिस्क्रिमिनेशन, अनटचेबिलिटी, तो सबको लगता है कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन है। डिस्क्रिमिनेशन, अनटचेबिलिटी जो है वो कास्ट बेस्ड भी होती है, रिलीजन बेस्ड भी होती है, जेंडर बेस्ड भी होती है, बहुत सारे अलग-अलग कलर बेस्ड भी होती है। अगर आप देखोगे गोरा और काला, जैसे फॉरेन कंट्री में अमेरिका में देखते थे, है ना, तो उसमें रेस, रेस के बेसिस पर coloured people and white people, है ना, कलर्ड पीपल को अनटचेबल वो लोग मानते थे। तो इसके बहुत डिफरेंट डिफरेंट डायमेंशंस होते हैं। तो आर्टिकल 17 अनटचेबिलिटी को प्रोहिबिट करता है, एनी काइंड ऑफ अनटचेबिलिटी, कोई भी किसी भी तरीके की, सेक्युलर, इसमें रिलीजियस फैक्टर भी आ जाता है। बेसिकली हम इसको उस सेंस से देखते नहीं है, ठीक है, उस सेंस से हम इसको चेक नहीं करते। तो एक ये है। ऐसे ही और भी बहुत सारी चीजें, जैसे अगर आगे हम, आ, फिफ्थ की बात करें तो आर्टिकल 25, 26, 27, 28 रिलीजियस फ्रीडम डायरेक्टली क्लियरली आपको वो बनाता है, ठीक है। सेक्युलर स्टेट, आप किसी भी धर्म को अपना सकते हो। आर्टिकल 19 हम मिस कर गए, 6, आर्टिकल 19, आर्टिकल 19 उसमें भी तो है बिलीफ, किसी भी चीज को मानना, स्वतंत्रता, घूमना, कहीं पर भी जाना, उसमें आपके साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जा सकता रिलीजन, जेंडर, इनके बेसिस पर, ठीक है। इसके साथ साथ और भी बहुत सारी चीजें, आर्टिकल 29, आर्टिकल 30, ये भी इंडिया को सेक्युलर स्टेट डिक्लेयर करते हैं, है ना। मेजोरिटी जो है वो माइनॉरिटी के ऊपर रूल ना कर ले, जो मेजोरिटी पीपल हैं, कहीं जो माइनॉरिटीज हैं उनके राइट्स का वायलेशन ना करें, तो उनके लिए स्पेशल राइट्स दे दिए, माइनॉरिटी राइट्स आर्टिकल 29 और 30 में, कि आपको भी फ्रीडम है अपनी लैंग्वेज, अपना कल्चर, ठीक है, अपने एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स, उन सब के लिए आप भी वो कर सकते हो, ठीक है। तो सेक्युलरिज्म तो हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अलग-अलग मल्टीपल आर्टिकल्स में आपको देखने को मिलेगा। आपको बस सेंस बनानी है, आपको देखना है कि कौन सा आर्टिकल फिट होता है इस सेंस में। और भी काफी सारे मिल जाएंगे, लेकिन ये मेजर मेजर है जिनको हम फंडामेंटल राइट से निकालते हैं, ठीक है, ये चीज है। तो अब ये तो चीज हो गई सेक्युलरिज्म की, धर्मनिरपेक्षता की, कौन कौन सी चीजें हैं, कहां कहां पर आई हैं, इनको आप देख लेना है। अब मेजर चीज है वो भी देख लेते हैं कि इंडिया में जब हम सेक्युलर की बात करते हैं, the Indian constitution embodies the positive concept of secularism, that is all religion in our country irrespective of their strength have the same status and supreme and support from the state.
सेक्युलरिज्म के दो कॉन्सेप्ट हैं, ठीक है। दो कॉन्सेप्ट क्या है, एक वेस्टर्न कॉन्सेप्ट है, एक वेस्टर्न जिसको हम बोलते हैं सेक्युलरिज्म। अब वेस्टर्न सेक्युलरिज्म का कॉन्सेप्ट क्या है इसको समझिए। एक वेस्टर्न सेक्युलरिज्म के कॉन्सेप्ट में आपको मिलेगा कि स्टेट और रिलीजन दो अलग-अलग कंप्लीटली एक दूसरे से डिफरेंट बॉडीज होती हैं, बिल्कुल अलग-अलग होता है, ठीक है। अब वेस्टर्न में लिखा होता है separation, separation of state with religion, या सेपरेशन की जगह लिखे कंप्लीट, कंप्लीट यानी कि स्टेट और रिलीजन दो अलग-अलग हैं, बिल्कुल अलग हैं। ना तो स्टेट सेंटर के, अ, अ, स्टेट के मामलों में इंटरफियर करेगा, ना ही स्टेट रिलीजन के मामलों में इंटरफियर करेगा, कर ही नहीं सकता। लेकिन एक दूसरा कॉन्सेप्ट जो इंडियन कॉन्सेप्ट है, ठीक है, अगर हम इंडियन की बात करें तो इंडियन सेक्युलरिज्म की, अगर हम इंडियन सेक्युलरिज्म की बात करें तो इंडिया में क्या होता है, सबसे पहली चीज सेपरेशन है कि नहीं? सेपरेशन नहीं है। अब आप कहोगे सर सेपरेशन कैसे नहीं है, हमारे इंडिया का तो कोई, हमारे इंडियन स्टेट का तो कोई रिलीजन ही नहीं है। हाँ, ये बिल्कुल ठीक है कि हमारे इंडियन स्टेट का कोई रिलीजन नहीं है, लेकिन हम एक पॉजिटिव सेक्युलरिज्म की अप्रोच को अपनाते हैं, अडोप्ट करते हैं। पॉजिटिव सेक्युलरिज्म का मतलब ये होता है कि जहां पर भी स्टेट को रिक्वायर्ड होगा, जरूरत होगी किसी भी रिलीजन के जो उनके पर्सनल लॉज हैं, उनके बिलीफ हैं, उनके ट्रेडिशन हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट जाते हैं, ह्यूमैनिटी के अगेंस्ट जाते हैं, तो उन सभी मैटर्स में हमारा स्टेट जो है वो इंटरफेयर करेगा। फॉर एग्जाम्पल इंडिया में क्या होता है, इंडिया में सभी अलग-अलग रिलीजन है, वर्ल्ड के सारे के सारे रिलीजन इंडिया में हैं, और हर रिलीजन के अपने अपने बिलीफ हैं, अपने अपने फेथ हैं, अपने ट्रेडिशन हैं, है ना, अपनी अपनी परंपराएं हैं, अपने अपने पर्सनल लॉज हैं, Hindu personal law, Muslim personal law, etcetera etcetera आप जो देखें। लेकिन इसके बेसिस पर क्या आप उनको वो काम करने का फ्रीडम दे सकते हैं जो कि इनह्यूमन है, जो कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के मेन फीचर्स को वोलेट करता है, इक्वालिटी, लिबर्टी, जस्टिस, फ्रेटर्निटी, उनका वोलेशन करता हो? नहीं कर सकते ना। तो इसलिए स्टेट उन मामलों में इंटरफेयर करता है, जैसे कि सती प्रथा, बैन ऑफ सती प्रथा इन इंडिया।
जिसमें एक क्या होता था कि कोई हस्बैंड है, अगर उसकी डेथ हो गई और उनकी वाइफ अगर जिंदा है तो हस्बैंड के चिता के साथ, हस्बैंड के साथ ही वाइफ को भी जिंदा जला दिया जाता था। सती प्रथा, इनह्यूमन प्रैक्टिस, गवर्नमेंट ने बैन किया। बाल विवाह है ना, छोटी एज में सात आठ six seven eight eight nine years में ही मैरिज कर देना बच्चों की, किस बेस पर कि ट्रेडिशन है, पहले से करते आ रहे हैं, ये हमारी परंपरा है, हमारे बाप दादा ने किया, हमारे बाप दादा का उसने किया तो हम भी करेंगे। इनह्यूमन, बैन कर दिया, स्टेट ने इंटरफेयर किया। तीन तलाक है ना, कि किसी को बस तीन बार तलाक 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 बोल करके उनको तलाक दे दीजिए और फिर कंप्लीटली इग्नोर कर दीजिए। Inhuman practice, violation of equality, right to right of to equality जो है आर्टिकल 15, ठीक, उसका वॉयलेशन गवर्नमेंट ने बैन किया, स्टेट ने इंटरफेयर किया, है ना। सबरीमाला का जो डिस्प्यूट हुआ उसमें भी स्टेट ने अपनी स्टेटमेंट यही दी है कि no one can stop women's to enter in temple, but वो अभी थोड़ा सा डिस्प्यूटेड मामला है तो उनके बीच में चला हुआ है, जबकि कोर्ट ने भी यही डायरेक्शन दिया है कि आप विमेन्स को एंट्री करने से नहीं रोक सकते हो, ठीक है। मे बी इसके ऊपर कोई बहुत clear judgement in future, near future में आ जाएगा, वो भी हो जाएगा। तो स्टेट इंटरफेयर करता है, तो पॉजिटिव सेक्युलरिज्म इंडिया में है, है ना, वो किसी का डिस्क्रिमिनेट नहीं करता। ये जरूर है कि Indian state doesn't discriminate with any of the religion, but it can interfere in their religious matters if they violate our constitution और if their practices are inhuman. तो वो कर सकता है, बिल्कुल करेगा, ठीक है। लेकिन वेस्टर्न में कुछ नहीं है, बिल्कुल कंप्लीट सेपरेशन, स्टेट जो करेगा वो करे, रिलीजन जो करे वो करे, उनका अपना डिसीजन, इनका अपना डिसीजन, कोई इंटरफेयर नहीं। एक और कॉन्सेप्ट है, उसको भी समझना, और वो कॉन्सेप्ट सेक्युलरिज्म के अगेंस्ट में, धर्मनिरपेक्षता की जगह अलग है। उसमें क्या होता है कि बहुत सारे स्टेट्स, जैसे कि आप देखोगे तो आ, वेस्ट एशिया, ठीक है, वेस्टर्न एशिया में आप देखोगे, और भी कई सारी यूरोपियन कंट्रीज तो अब तो सेक्युलर हो गई हैं, लेकिन पहले की अगर हम बात करें बहुत सारी, तो एक ही रिलीजन को वो अपना स्टेट का रिलीजन बना देते हैं, सिंगल, और उसी रिलीजन के बेस पर वर्क करते हैं। जो मेजोरिटी रिलीजन पीपल होंगे, जो उनका रिलीजन होगा, उसी को स्टेट का रिलीजन बना देते हैं, है ना। जैसे फिलिस्तीन यहूदी धर्म, है ना, जैसे पाकिस्तान मुस्लिम धर्म, जैसे फॉर्मर ब्रिटेन और अमेरिका क्रिश्चियनिटी, ठीक है, अभी तो वो भी सेक्युलर सेक्युलर बोलते हैं, लेकिन पहले वो क्रिश्चियन। तो हर स्टेट, हर कंट्री अपने रिलीजन के बेस पर अपने आप को डिफाइन करने लगती थी, अपने को आपको आइडेंटिफाई करने लगती थी। तो उसमें क्या होता था कि एक ही रिलीजन को सारी प्रायोरिटीज दी जाती थी, उन्हीं के ट्रेड, उन्हीं के बिलीफ, उन्हीं की ही ट्रेडिशन, उन्हीं के अकॉर्डिंग लॉ, सब वही रहता था। जो माइनॉरिटीज होती थी, जो अदर रिलीजन के लोग वहां पर रहते थे, उनके इंटरेस्ट जो है वो सेफगार्ड नहीं किए जाते थे, उनको कैप डिस्क्रिमिनेट किया जाता। ठीक है, आज भी सेम होता है, डिस्क्रिमिनेशन होता है। अगर कोई कंट्री, कोई स्टेट है, उसका अपना रिलीजन है, तो माइनॉरिटीज के पास राइट नहीं है। पाकिस्तान में आप चले जाओ, पाकिस्तान में जो माइनॉरिटीज है उनके पास राइट नहीं है। वहां पर सिख भी हैं, वहां पर हिंदूज भी हैं माइनॉरिटीज में, लेकिन राइट नहीं है उनके पास, इक्वल राइट नहीं है। ठीक है, इवन वहां की जो स्कूल की बुक्स है, ध्यान देखिए स्टेट का कितना बड़ा वो है, इवन वहां की जो स्कूल की बुक्स है उन बुक्स के अंदर क्लियरली लिखा रहता है कि minorities are not part of Pakistan, है ना, दे आर नॉट इक्वल, वो हमारे बराबर नहीं है। ठीक है, वो हमसे नीचे हैं, छोटे हैं, घृणा बुक्स उनको सिखाती हैं माइनॉरिटी और मेजोरिटी में डिस्क्रिमिनेट करना। और इंडिया में आप क्या पढ़ोगे? इंडिया में आप सेक्युलरिज्म, सिक्स्थ क्लास की एनसीईआरटी आप स्टार्ट करोगे, उसको पढ़ना स्टार्ट करोगे, उसी में भी आपको कॉन्सेप्ट मिलेगा secularism. First chapter six class की पॉलिटिक एनसीईआरटी, डाइवर्सिटी। डाइवर्सिटी में भी आप उसमें समझाओगे कि इंडिया में डाइवर्सिटी है बट यूनिटी इन डाइवर्सिटी, है ना, no discrimination on the base of caste, religion, class, gender, language, region, ये आप देखते हैं। गवर्नमेंट नहीं करता उसके ऊपर, स्टेट जो है वो इस तरीके का बिहेव यहां पर नहीं करता है। तो हमारे स्टेट का कोई रिलीजन नहीं है, देश का कोई धर्म नहीं है, लेकिन सभी धर्मों को, सभी रिलीजन्स को जरूरत पड़ने पर, समय पड़ने पर हमारा स्टेट जो है रेगुलेट करता है, उसमें इंटरफेयर करता है, पॉजिटिव इंटरफेयर करता है। ठीक है, उनकी गलत चीजों को हटाता है, उनकी अच्छी चीजों को प्रमोट भी करता है। फॉर एग्जाम्पल ट्रैफिक रूल्स का एग्जाम्पल मैं आपको कई बार देता हूं, है ना। ट्रैफिक रूल्स में क्या होता है कि अगर आप बाइक पर जा रहे हैं, टू व्हीलर के ऊपर अगर आप ट्रेवल कर रहे हैं और आपने हेलमेट नहीं पहना तो आपको चालान देना पड़ेगा, ठीक है, एक अच्छा खासा चालान आपको। लेकिन अगर आप सिख हैं और आप पग पहनते हैं तो आपको चालान नहीं देना पड़ेगा, एक्सेप्शन भी है, है ना, प्रमोट भी करते हैं कि ठीक है भाई आपका बिलीफ है, आपका ट्रेडिशन है, आपके सर को, आपके हेड को भी उससे सिक्योरिटी मिल जाती है और किसी अदर पर्सन को कोई उससे प्रॉब्लम भी नहीं है, होगी भी नहीं, है ना, किसी को कोई लॉस भी नहीं है, तो आपके लिए हम थोड़ा सा फ्री भी दे, आपको फ्रीडम भी दे देते हैं, ठीक है। तो इंडिया का सेक्युलरिज्म थोड़ा सा अलग कॉन्सेप्ट है, पॉजिटिव सेक्युलरिज्म, सकारात्मक धर्मनिरपेक्षता इसको हम बोलते हैं, जो यहां पर है। अब यहां से क्वेश्चन आ जाएगा आपके, मेन क्वेश्चन यहीं से बनेगा मेंस में, ध्यान में रखिएगा, मेंस में क्वेश्चन यहां से आएगा और क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा, कि we have added the word secular in Indian preamble after the 42nd amendment of 1976, but can we say that Indian Constitution have all the elements of secular state before this amendment? Comment या क्रिटिकली इवेलुएट। सवाल hindi में ये रहेगा कि हमने भारत की प्रस्तावनाओं में छिहत्तरवें और बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से पंथ निरपेक्ष शब्द को जोड़ा, लेकिन क्या हम ये कह सकते हैं कि इस संशोधन से पहले ही, पहले भी भारत के संविधान का चरित्र धर्मनिरपेक्ष रहा है? आलोचनात्मक विवरण प्रस्तुत करें तो उसमें आपको ये सारे एक्सप्लेनेशन, ये डिबेट डालना है, बुक से नहीं होगा। इस तरीके का आंसर केवल बुक रीड करने से नहीं होगा, क्योंकि बुक में तो इतना सा दे रखा है सेक्युलरिज्म, तीन लाइन के अंदर खत्म, क्या लिख करके आओगे भाई? क्वेश्चन तो मेंस का है ना, यहां से डालना है, तो आपको इनका यूज करना पड़ेगा। जो डिबेट्स, जो चीजें मैंने आपको अभी समझाई, इतने टाइम से, इतनी देर से जो आपके सामने एक्सप्लेन कर रहा हूं कि क्या करना है, ठीक है, वो सारी चीजें डालना है। अगर आप क्लास में प्रेजेंट हैं, जिंदा हैं, जीवित हैं, है ना, जिंदा जीवित जागरूक अगर हैं, तो आप आंसर इसका राइट डाउन कर सकोगे बहुत अच्छे से, क्योंकि सारे एलिमेंट्स क्या क्या इसके अंदर चीजें डालने, सारे इंग्रेडिएंट्स मैंने आपको समझा दिए, एक्सप्लेन कर दिया बहुत डिटेल से, इवन वेस्टर्न के साथ भी कंपैरिजन कर दिया, ठीक है, नॉन सेक्युलर स्टेट उनके साथ भी कंपैरिजन कर दिया, इंडियन सेक्युलरिज्म उसको भी डिफाइन कर दिया, पॉजिटिव सेक्युलरिज्म, सारी चीजों को, ठीक है। इंडिया के आर्टिकल्स भी बता दिए कि कौन कौन से आर्टिकल्स हैं जो इंडिया को सेक्युलर स्टेट डिक्लेयर करते हैं। इतने इंग्रेडिएंट्स हैं। अब खाना तो आपको बनाना है भाई, है ना, मैं तो आपको इंग्रेडिएंट्स प्रोवाइड कर सकता हूं, मैं आपको रेसिपी बता सकता हूं कि ये रेसिपी है, बट उस रेसिपी को यूज करके फूड तो आपको ही कुक करना है ना, खाना तो आपको ही बनाना है। तो मैंने आपको रेसिपी दे दी, एग्जाम में लिखना आपको है उस रेसिपी को यूज करते हुए। तो इसलिए क्लास में जिंदा रहना है, ठीक है, जिंदा रहना है। चलें, क्लियर हुआ कॉन्सेप्ट या नहीं? अगर क्लियर हुआ तो जरा थम्स अप दीजिए और जोश बताइए कैसे है, हाउस द जोश। फिर अगले वर्ड पर चलते हैं प्रियम्बल के, फिर नेक्स्ट वर्ड के ऊपर कंटिन्यू करते हैं। चलिए जल्दी से, चलिए जी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। जोश के नाम पर बस कुछ ही लोग। और देखो शेयर करा करो इसको, आप लोग शेयर करो इन सेशंस को ना, शेयर किया करो अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करना है, अपने सारे फ्रेंड्स के साथ इन सेशंस को शेयर करना है और उनको बताना है कि देखो फ्री में इतनी क्वालिटी की चीजें आपको मिल रही है, क्योंकि शेयर करोगे तभी ही चीजें कंटिन्यू रहेंगी। और लाइव आकर के देखना, पुराने सेशंस के भरोसे मत बैठना है, पुराने सेशंस कब प्राइवेट हो जाएंगे कोई भरोसा नहीं रहता है। तो लाइव क्लास हो, उस अपॉर्चुनिटी को फायदा उठाना है, कोशिश करना है कि लाइव क्लास में आप अटेंड करें इनको, ठीक है।
चलिए आगे चलते हैं जी। बाकी और जो भी सवाल जवाब है वो आप क्लास के एंड में पूछना, मैं क्लास के एंड में आपके सारे डाउट्स जो हैं वो लूंगा और सारे डाउट्स क्लियर करेंगे कि क्या-क्या चीजें आपको नहीं समझ में आई, जो भी आपको पूछना है क्लास के एंड में मेरे से पूछ सकते हैं। चलिए जी अगले वर्ड पर चलते हैं जिसको हम बोलते हैं डेमोक्रेटिक, लोकतांत्रिक। अब इस पर जाने से पहले मैं आपसे क्या पूछूं, क्या ये वर्ड हमारे इंडिया की ओरिजिनल प्रियम्बल के अंदर इंक्लूडेड था, यस और नो? क्या ये हमारी ओरिजिनल प्रियम्बल में इंक्लूडेड था, यस और नो? डेमोक्रेटिक, लोकतांत्रिक, तो बिल्कुल करेक्ट आंसर यस, हमारे ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में ये था। A democratic polity as stipulated in the preamble is based on the doctrine of popular sovereignty, that is possession of supreme power by the people. ठीक है, लोकतांत्रिक, डेमोक्रेटिक मतलब सारी पावर जो है वो किसके पास है? लोगों के पास है, जनता के पास है। ठीक है, ठीक। आपने एक पर्सनैलिटी, उनका नाम सुना होगा, अब्राहम लिंकन, है ना। अब्राहम लिंकन को आप लोग जानते होंगे, बहुत ही फेमस पर्सनैलिटी रहे हैं, ठीक है, यूएसए से। तो उन्होंने एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट, बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी थी कि एक government of, of the people, by the people, for the people, है ना, उसको हम क्या बोलते हैं? Democracy. Democracy is a government, ठीक है, democracy is a government of the people, for the people and by the people, है ना, of the people, by the people and for the people. That mean लोगों का, लोगों के लिए, लोगों के द्वारा किया जाने वाला शासन लोकतंत्र कहलाता है, डेमोक्रेसी कहलाता है। और इंडिया में डेमोक्रेसी डायरेक्ट इसी से ही है। फर्स्ट वर्ड, प्रियम्बल का पहला word, we the people of India, हम भारत के लोग, वो ये एक्सप्लेन कर देता है प्रियम्बल को कि भाई मेन पावर सोर्स जो है वो लोगों के पास है, ठीक है, लोग इसमें मेन रोल प्ले करते हैं। अब कैसे रोल प्ले करते हैं इसको समझना है। डेमोक्रेटिक कैसे, क्या-क्या फीचर्स हैं डेमोक्रेसी के, उसको समझना है। तो सबसे पहले तो हमें डेमोक्रेसी को समझना होगा कि दो टाइप ऑफ डेमोक्रेसी होती है, टू टाइप ऑफ डेमोक्रेसी। कौन कौन सी? Democracy of two types, direct and indirect. In direct democracy the people exercise their supreme power directly as is the case in Switzerland.
डायरेक्ट डेमोक्रेसी में लोग, उनका डिसीजन फाइनल होता है। कोई भी काम करना है लोगों से पूछ करके करना है, उनकी परमिशन से कोई भी काम होगा नहीं, वो हो गया डायरेक्ट डेमोक्रेसी। क्या इंडिया में डायरेक्ट डेमोक्रेसी है? यस और नो, जल्दी से बताइए। क्या हम इंडिया को बोल सकते हैं कि India is a direct democracy? Yes और नो, जल्दी से बताइए। और अगर इंडिया में डायरेक्ट डेमोक्रेसी है तो डायरेक्ट डेमोक्रेसी कहां है? अगर हम डायरेक्ट डेमोक्रेसी की बात करते हैं तो कहां है इंडिया? डायरेक्ट डेमोक्रेसी इंडिया में नहीं है, लेकिन एक जगह है, एक फीचर है, एक एक्सेप्शन है जिसको आप कह सकते हो, जहां पर आपको डायरेक्ट डेमोक्रेसी भी देखने को मिलती है। डायरेक्ट डेमोक्रेसी का मतलब है कि आपके रिप्रेजेंटेटिव आपके लिए डिसीजन नहीं लेंगे, आप खुद अपने आप अपना डिसीजन लेंगे। तो डायरेक्ट डेमोक्रेसी आपको कहां मिलेगी? क्या मैं अगर यहां पर ग्राम पंचायत लिखूं तो यह करेक्ट रहेगा? क्या मैं अगर ग्राम पंचायत यहां पर लिखता हूं कि gram panchayat is an example of direct democracy in India, is this statement is correct और incorrect? Is this statement is right और wrong? Please comment your answer in chat box और comment box. Answer is mandatory, answer देना जरूरी है, जल्दी से आंसर दीजिए, यस और नो। ग्राम पंचायत यस और नो, जल्दी से आंसर दीजिए सभी लोग। क्या बात है, क्या बात है, सब लोग correct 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 correct. No my dear friends, you are wrong. Gram panchayat is not a example of direct democracy. Gram panchayat direct democracy कैसे होगी भाई? पंचायत के इलेक्शन होते हैं, आप वोट डालने जाते हो, you have to elect your representatives in form of sarpanch and panch. Panch और सरपंच उसके रूप में अपने प्रतिनिधि चुनते हो ना भाई, तो तुम्हारे तो रिप्रेजेंटेटिव वर्क कर रहे हैं, तो ग्राम पंचायत कैसे डायरेक्ट डेमोक्रेसी हो गई बताना जरा। अलग अलग स्टेट में अलग अलग नाम बोलते हैं, है ना, कहीं पर मुखिया बोलते हैं, कहीं पर प्रधान बोलते हैं, कहीं पर सरपंच बोलते हैं। तो आपने तो अपना रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट कर लिया। डायरेक्ट डेमोक्रेसी का मतलब है कि आप डायरेक्टली पार्टिसिपेट कर रहे हैं, खुद डिसीजन ले रहे हैं, हर काम को आपसे पूछ करके किया जा रहा है। तो वो डायरेक्ट डेमोक्रेसी कहां हुई? तो डायरेक्ट डेमोक्रेसी हुई ग्राम सभा में। ग्राम सभा, ये ये यहां पर डायरेक्ट डेमोक्रेसी है, ठीक है। Gram sabha, gram sabha is the example of direct democracy in India. Gram sabha क्या होती है? पंचायती राज का जब चैप्टर मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा तो उसमें बहुत डिटेल से इन सब इश्यूज पर हम डिस्कस करेंगे, डिबेट करेंगे, है ना। ग्राम सभा में क्या होता है, आप एक पंचायत का एरिया, उस पंचायत के एरिया में जितने भी रजिस्टर्ड वोटर हैं वो सब ग्राम सभा के मेंबर हैं।
और इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन ग्राम सभा को ऑथोराइज करता है, पावर देता है कि पंचायत के जितने भी वर्क होंगे उनका जो बजट पास करना है वो ग्राम सभा पास करेगी। सोशल ऑडिटिंग, सामाजिक लेखांकन, चेक करना, इन्वेस्टिगेट करना कि पैसा कितना आया, कहां आया, कहां पर एक्सपेंडिचर हुआ, मनी सही तरीके से एक्सपेंडिचर हुआ कि नहीं हुआ, किसका पार वर्क, ग्राम सभा का वर्क। बट प्रॉब्लम ही क्या है कि हमें ग्राम सभा का कॉन्सेप्ट ही नहीं पता। We think our gram sabha is powerless, है ना। Why? Because we don't have awareness about the power of gram sabha, और उसको हम इतना इंपॉर्टेंस देते ही नहीं है। बट यही है आपके डायरेक्ट डेमोक्रेसी का सबसे बड़ा एग्जाम्पल, ठीक है, इस चीज को देखना। Clear? Direct democracy. अब एक भाई साहब बोल रहे हैं कि मोनार्की इज डायरेक्ट डेमोक्रेसी। जब भाई मोनार्की है तो डेमोक्रेसी कहां हुआ? वो तो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट ही अलग हो गया। मोनार्की का मतलब तो राजतंत्र हो गया, डेमोक्रेसी मतलब लोगों का तंत्र, मोनार्की मतलब राजा का शासन और डेमोक्रेसी मतलब लोगों का शासन, है ना। तो हम तो डेमोक्रेसी के दो टाइप देख रहे हैं, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। मोनार्की तो बिल्कुल अलग ही फॉर्मेशन हो गया भाई, ठीक है, वो नहीं है। तो एक डायरेक्ट डेमोक्रेसी होती है, उसमें लोग डायरेक्टली इन्वॉल्व होते हैं। अब स्विट्जरलैंड है क्योंकि छोटा सा देश है, इतू सा देश है, है ना। एक टीवी शो आता था कॉमेडी नाइट विद कपिल, उसमें दादी आती थी, दादी दादी आकर के डायलॉग मारती थी, इतू सा था तू, तब से गोद में खिला रही हूं, है ना। अब ये यूरोपियन कंट्रीज है, इत्तू इत्तू सी कंट्रीज है। इंडिया का एक डिस्ट्रिक्ट कई यूरोप के कई सारी कंट्रीज के इक्विवेलेंट है। इंडिया का एक स्टेट उत्तर प्रदेश कंप्लीट यूरोप के मैक्सिमम पॉपुलेशन को अडॉप्ट कर ले, इक्वल वो इक्विवेलेंट हो जाता है। तो अब इनमें तो ठीक था, स्विट्जरलैंड जैसे कंट्रीज जहां पर पॉपुलेशन कम है, एरिया कम है, है ना, मैच्योरिटी लेवल बहुत हाई है, एजुकेशन अवेयरनेस बहुत हाई है, एक्सट्रीम लेवल पर है, तो वहां पर डायरेक्ट डेमोक्रेसी हो सकती है, सब लोगों को पार्टिसिपेशन दिया जा सकता है। लेकिन क्या इंडिया में डायरेक्ट डेमोक्रेसी किया जा सकता था? क्या इंडिया में प्रत्यक्ष लोकतंत्र लाया जा सकता है? कैसे करोगे भाई? कितने 130 करोड़ हैं अभी, 130 करोड़ प्लस। उस टाइम भी बहुत करोड़ में पॉपुलेशन थी हमारी। इतनी सारी पॉपुलेशन से सब लोगों से डिसीजन कैसे बनवाओगे भाई? क्या डिसीजन मेकिंग हो पाएगा? नहीं हो पाएगा ना। काम हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। समझ रहे हैं? तो इसलिए हमने क्या अपनाया, हमने दूसरे तरीके का डेमोक्रेसी उसको अपनाया जिसको हम बोलते हैं इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी, ठीक है। In indirect democracy on the other hand the representatives elected by the people exercise the supreme power and thus carry on the government and make the laws.
ठीक है, रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट होती है, इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी। बट पावर तो लोगों के पास ही है, बट है क्या कि लोगों ने इलेक्ट किए, लोगों ने अपने रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट कर दिए। जैसे हम इलेक्ट करते हैं ना अपने, जैसे फॉर लोकसभा, फॉर विधानसभा, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली, उसके लिए हम वोटिंग करते हैं। एमएलए और एमपीज को जब वो आपके सामने वोट मांगने आते हैं, प्लीज वोट फॉर मी, है ना, I want to become a member of parliament, है ना, I want to do some good work for society, I want to serve you, है ना, I am your servant, please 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 vote for me. After voting, after winning, same person से उसके पास तुम मिलने जाओ, कहो उनसे जाकर के बोलोगे कि भाई आप वोट मांगने आए थे, प्लीज हेल्प मी आउट। वो कहेगा who are you, why are you here, why are you demanding these things from me, I am not your servant, I am MP, member of parliament, I am the leader, I am the supreme power of your district, who are you, है ना। रियलिटी ऐसी होती है, वो भूल जाते हैं। लेकिन बेसिकली मेन क्या है कि हमारे यहां पर रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी है। हम अपने किनको लेते हैं, हम अपने प्रतिनिधियों को चुनते हैं और अपने प्रतिनिधियों को चुन करके हम पार्लियामेंट में भेजते हैं, और वो पार्लियामेंट में फिर वो हमारे बिहाफ पर लॉ बनाते हैं। कानून कौन बनाता है, एक्ट कौन बनाता है, पार्लियामेंट, है ना। तो रेगुलर लॉज, उन्हीं लॉज के ऊपर कंट्री चलती है। और उस पार्लियामेंट में एक्ट बनाने में रोल किसका रहता है, एमपीज का, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स का। कौन मेंबर ऑफ पार्लियामेंट? जो पीपल्स, लोगों के, जनता के रिप्रेजेंटेटिव है, ठीक है। फिर आप कहोगे कि sir it is correct that Lok Sabha represent, है ना, लोकसभा जो है represents the people of India, but sir what do you say about Rajya Sabha? Rajya Sabha में तो इलेक्शन, राज्यसभा के मेंबर्स जो हैं वो तो डायरेक्टली इलेक्टेड नहीं है, they are indirectly elected. That then how can we say that parliament, complete parliament represents the Indian peoples, Indian citizens? Can we say that only Lok Sabha represents Indian peoples? Is Rajya Sabha is only a representative part of parliament of for, for the states only? क्या केवल स्टेट्स के लिए ही है? ऐसा नहीं है। राज्यसभा के जो मेंबर हैं, अगर हम बात करते हैं राज्यसभा, तो राज्यसभा के जो एमपीज हैं इनको हम लोग डायरेक्ट वोटिंग से तो नहीं इलेक्ट करते, लेकिन इनका इलेक्शन कौन करता है? इनका इलेक्शन करेंगे MLAs, MLAs, member of legislative assemblies. चाचा विधायक हैं हमारे, अभी बताओ किसका चालान रुकवाना है, हैं? चाचा विधायक है हमारे, अभी बताओ किसका बैंड बजवाना है। नहीं, इस तरीके के डायलॉग आपने सुने होंगे बहुत सारे, खास करके जब जब आपको ट्रैफिक पुलिस आपका चालान काटने वाली होती है, है ना, आप बाइक लेकर के घूम रहे हैं या गाड़ी लेकर के घूम रहे हैं, टसन मार रहे हैं, स्टाइल मार रहे हैं, दाएँ बाएँ से हीरो करते देख रहे हैं, साइड में लड़कियाँ जा रही है तो टसन मारते हुए हम्म, है ना, आवाज करते ड्रन ड्रन ड्रन, और तभी पुलिस वाले आ जाते हैं और पकड़ करके बोलते हैं चालान काटो। फिर तुम्हें बेइज्जती फील होती है, फिर तुम उस टाइम डायलॉग मारते हो, जानते नहीं हो कौन हो, तुम्हें पता नहीं है कौन हूँ मैं, चाचा विधायक है हमारे, है ना। कई तो बड़े एक्सट्रीम लेवल पर विधायक बन के रिश्ता निकालते हैं, तुम्हें पता नहीं है मेरे दोस्त के ताऊ के लड़के का बेटे का पापा विधायक है, देख लो इतनी लंबी रिश्तेदारी है मेरी, है ना। माय फ्रेंड्स फादर्स और उसके भी फ्रेंड वो एमएलए हैं, so don't cut my challan, I am warning you ना। इस तरीके की चीजें हमारे यहाँ पर यूज किए जाते हैं। तो बेसिकली एमएलए इनको कौन इलेक्ट करता है भाई? इनको तो आप ही लोग करते हैं, पीपल करते हैं, पीपल करते हैं, लोग करते हैं, हम सब लोग मिलकर के करते हैं। तो हमारे ही रिप्रेजेंटेटिव्स जो हैं वही राज्यसभा के एमपीज को भी इलेक्ट करते हैं, ठीक है। तो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली पार्लियामेंट जो है वो पीपल को ही रिप्रेजेंट करता है, लोगों को ही रिप्रेजेंट करता है। लोकसभा डायरेक्टली करता है, राज्यसभा इनडायरेक्टली करता है, ठीक है। हालाँकि वो स्टेट्स को रिप्रेजेंटेशन होता है उनका, लेकिन स्टेट्स के जो लोग हैं एमएलएज, उनको भी तो हमने ही इलेक्ट किया, आपने ही तो वोट डाल करके इलेक्ट किया, सिंपल सा चीज है। तो यही लोग काम करते हैं इंडिया में इसी तरीके से। रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट, डायरेक्ट डेमोक्रेसी में क्या होगा, वहाँ पर रेफरेंडम होगा। रेफरेंडम मतलब जनमत संग्रह, हर मामले पर वोटिंग करवाई जाएगी, पीपल से वोट डलवाए जाएँगे। भाई इंडिया में तो रेफरेंडम कितना कैसे करवाओगे, हो ही नहीं सकता भाई। एक इलेक्शन कराने में इतने करोड़ ऑफ करोड़ का हम एक्सपेंडिचर करते हैं, अगर हर बिल हर इनिशिएटिव के लिए हम रेफरेंडम करवाने लगे इंडिया की कंट्री, इंडिया में सबसे 130 प्लस करोड़, 130 करोड़ प्लस पॉपुलेशन से, तो भाई इंडिया में तो कोई डिसीजन होगा ही नहीं, कभी भी कोई काम होगा ही नहीं, हो ही नहीं सकता, पॉसिबल ही नहीं है। जनमत संग्रह जिसको बोलते हैं, जैसे हमने जूनागढ़ में कराया था, याद है जूनागढ़, इंटीग्रेशन ऑफ इंडिया वाला एरिया, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में जो मैंने बताया था, ऐसा तो पॉसिबल है ही नहीं, ठीक है। तो बहुत सारी चीजें जो डायरेक्ट डेमोक्रेसी हम अडोप्ट नहीं कर सकते थे हमारे लार्जर पॉपुलेशन और एरिया और डाइवर्सिटी, इन सब चीजों को देखते हुए, तो हमने रिप्रेजेंटेटिव फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को चुना। और आज की कंट्री में, आज के टाइम में पूरे वर्ल्ड में जो सबसे पॉपुलर गवर्नमेंट का फॉर्म है वो है रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट, रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी, प्रतिनिध्यात्मक लोकतंत्र पूरे वर्ल्ड में सबसे ज्यादा पॉपुलर यही है, क्योंकि ये ज्यादा बेटर सिस्टम है, इसमें हम सारी चीजों को बहुत अच्छे तरीके से काम कर सकते हैं।
ठीक है। This type of democracy also known as representative democracy, it is of two kinds, parliamentary and presidential. अब यहां पर भी दो अलग-अलग टाइप के वो हो गए। जैसे हमने जब हम, अ, डेमोक्रेसी की बात कर रहे थे ना, तो फॉर एग्जांपल मैं आपको यहां पर दिखा देता हूं। जैसे हम बात कर रहे थे डेमोक्रेसी की, डेमोक्रेसी की, तो डेमोक्रेसी को हम यहां पर डिवाइड करते हैं किसमें, डायरेक्ट। अब डायरेक्ट के साथ इनडायरेक्ट। अब इनडायरेक्ट में भी हम अलग-अलग दो वो करते हैं, कौन सा, एक पार्लियामेंट्री, पार्लियामेंट्री, ठीक है, दूसरा प्रेसिडेंशियल। ये दो टाइप की डेमोक्रेसी है इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी के अंदर भी। अब पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी को भी हम दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। डेमोक्रेसी को पार्ट अलग-अलग डिवाइड हो जाता है। अब यहां पर अगर हम बात करते हैं तो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी और प्रेसिडेंशियल डेमोक्रेसी ये कहां है, ये यूएसए में है, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहां पर बात करूं पार्लियामेंट्री हो तो इसको भी हम दो में करेंगे, ठीक है। एक जो रिपब्लिक है जैसे कि इंडिया, ठीक, और एक जो मोनार्कियल डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेसी जैसे कि ब्रिटेन, जहां पर वो है। ये रिपब्लिक में कौन आ गया, इसमें आ गया इंडिया, भारत, इसमें कौन सा आ गया, ब्रिटेन, ठीक है, ब्रिटेन। तो यहां पर भी हम इसको और कई सारे फॉर्मेशन में डाल देते हैं और कई कई सारी चीजें वो कर लेते हैं, ठीक है, क्लियर। चलिए आगे चलते हैं। अब यहां पर इसको समझते हैं, इस चीज को ध्यान से देखिएगा। जब हम बात करते हैं डेमोक्रेसी की, तो इंडिया में जो पार्लियामेंट्री और प्रेसिडेंशियल की जब अगर हम बात करें तो इंडिया में पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है, अमेरिका में प्रेसिडेंशियल डेमोक्रेसी है। अब प्रेसिडेंशियल डेमोक्रेसी में बेसिकली क्या है, प्रेसिडेंट वो मोर पावरफुल होता है, ठीक है, सारी की सारी पावर्स जो हैं एग्जीक्यूटिव पावर्स उसी के ऊपर होती हैं, ठीक है, वही स्टेट का हेड भी होता है, गवर्नमेंट का हेड भी होता है, है ना, एक ही हेड होता है, दो अलग-अलग तरीके के अध्यक्ष नहीं होते हैं। इंडिया में क्या है, पार्लियामेंट्री सिस्टम है, बाई कैमरलिज्म है, और इसमें भी रिपब्लिक है ना, हम रिपब्लिक है, गणतंत्र है, तो हमारे दो हेड देखने को मिलेंगे, एक हेड ऑफ द स्टेट जिसको हम प्रेसिडेंट बोलते हैं, और एक हेड ऑफ द गवर्नमेंट जिसको हम पीएम बोलते हैं, प्राइम मिनिस्टर बोलते हैं, ठीक है।
ठीक। The Indian Constitution provides for representative parliamentary democracy under which the executive is responsible to the legislature for all its policies and actions. India में यही है, अपने आप से अपनी मर्जी से एग्जीक्यूटिव कुछ वर्क कर नहीं सकती, है ना। एग्जीक्यूटिव का मतलब अगर हम बात करते हैं तो इंडिया के अंदर अगर हम एग्जीक्यूटिव करते हैं तो दो टाइप के एग्जीक्यूटिव बोलते हैं, एक परमानेंट एक नॉन परमानेंट। परमानेंट एग्जीक्यूटिव जो आपका ब्यूरोक्रेसी है, ठीक है, क्योंकि वो लॉन्ग टर्म के लिए वर्क करती है। नॉन परमानेंट जो हमारे इलेक्टिव रिप्रेजेंटेटिव्स है, जो गवर्नमेंट का फॉर्म करते हैं, जिसको हम काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बोलते हैं, सीओएम, ठीक है। बेसिकली यही सरकार होती है, गवर्नमेंट होती है, इसी के हाथ में सारी की सारी पावर्स है, एग्जीक्यूटिव पावर्स है ना, कार्यकारी शक्तियां। लेकिन इंडिया में क्योंकि पार्लियामेंट्री सिस्टम में संसद है, है ना, लोकसभा राज्यसभा दो सदन है, तो ऐसे में अगर हम बात करें तो पार्लियामेंट्री सिस्टम में जो हमारा जो एग्जीक्यूटिव है, सरकार है, वो अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं कर सकती, ठीक है, वो इंडिपेंडेंट नहीं है, वो एक्सट्रीम नहीं है, ठीक है, उसको पार्लियामेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होना पड़ता है। पार्लियामेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होने का मतलब क्या है? सिंपल सा मतलब है कि भाई हमारे देश के अंदर कोई भी गवर्नमेंट कहां बनती है? अब ऐसा तो हुआ नहीं कि डायरेक्ट कोई व्यक्ति गया और गवर्नमेंट बना ली, आपको पहले इलेक्ट होकर के पार्लियामेंट में जाना पड़ेगा और उसमें भी लोकसभा में जाना पड़ेगा, और लोकसभा में जिसके पास मेजोरिटी होगी वो गवर्नमेंट फॉर्म करेगी। दैट मीन अगर आपके पास लोकसभा में मेजोरिटी है तो आप गवर्नमेंट बनाओगे, अगर आपके पास लोकसभा में मेजोरिटी नहीं है, बहुमत नहीं है, तो आप सरकार नहीं बना सकोगे, ठीक है। तो ये रहेगा। तो इसके लिए इसका मतलब क्या हुआ कि जो गवर्नमेंट बनी, जो सरकार बनी, जो एग्जीक्यूटिव बना, वो लोकसभा के लिए रिस्पॉन्सिबल है, है ना, हाउस ऑफ द पीपल जिसको आप बोलते हो। तो कोई भी चीज है वो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल रहेगा। उनको अपनी कोई भी पॉलिसी बनानी है, कोई भी एक्ट बनाना है, तो उसको पार्लियामेंट में पास करवाना पड़ेगा, ठीक है। कोई भी मेजर चेंजेस करने पार्लियामेंट में पास करवाना पड़ेगा। पार्लियामेंट में क्या होगा? डिस्कशन होगा, इस तरीके से डिबेट होगा, है ना। ये करेक्टर, ये कार्टूनिस्ट आपके लिए इसलिए लाया गया कि फनी वे में लाया गया कि इंडिया में जिस तरीके से डिबेट होता है, डिस्कशन होता है, पार्लियामेंट में हो या स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में हो, ठीक है, कहीं पर भी हो, हर जगह पर आपको क्या लिखता है, हर इसी तरीके का डिबेट आपको देखने को मिलता है, है ना, एक दूसरे के ऊपर चिल्ला रहे हो। इसको देखने से आपको हो सकता है लगता है कि आपको लग सकता है कि भाई पति या पत्नी दो लोग आपस में लड़ाई कर रहे हो, लेकिन यहां पर नहीं है, है ना। हमारे यहां पर सारे भी, हमारे जितने भी इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, एमपी एमएलएज, वो पार्लियामेंट में जाकर के खूब शोर शराबा करते हैं, खूब बोलते हैं एक दूसरे को, खूब गाली बकना, लड़ाई झगड़ा, है ना, दे मुक्का दे लात, डब्ल्यू डब्ल्यू की फाइटिंग, वो सब आपको देखने को मिलती है। बेसिकली इसका सिंबॉलिक, इसका सिंबल ये क्या बता रहा है कि हमारे पास वहां पर फ्रीडम है एक्सप्रेशन का, हम एक्सप्रेस कर सकते हैं सारी चीज। और अगर हम कुछ चीज एक्सप्रेस कर रहे हैं तो दूसरे वाला जो है उस आपसे क्वेश्चन भी पूछेगा, है ना। जैसे एग्जीक्यूटिव अगर कोई पॉलिसी लेकर के आई, जैसे गवर्नमेंट है वो कोई एक्ट बनवाना चाहता है, कोई बिल पास करवाना चाहते हैं, तो मान लेते हैं वो बिल लेकर गए, जैसे फार्मर्स बिल, ठीक है, उनके लिए लेकर के आए, तो उसके ऊपर डिबेट होगा, हर कोई क्वेश्चन पूछेगा उनसे, गवर्नमेंट से, है ना, उन मिनिस्टर से कि भैया ये पॉइंट इसमें क्यों है, ठीक है, ये पॉइंट इसको रिमूव क्यों कैसे करें, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ये डिस्प्यूटेड है, इस तरीके से नहीं कर सकते, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो आपस में डिस्कशन करके, बातचीत करके, ठीक है, फिर उसको मेजोरिटी से पास कराना पड़ेगा। तो मेजोरिटी आपके पास होनी चाहिए। तो दैट मीन हर चीज के लिए, चाहे फिर आपकी वो पॉलिसीज हो, ठीक है, आपका कोई भी एक्शन हो, उन सभी के लिए आप लेजिस्लेचर के प्रति रिस्पॉन्सिबल रहते हैं, ठीक है। आप उससे अलग होकर के अपना कोई भी काम, वर्क जो है वो नहीं कर सकते, ठीक है। ये हुआ। एक और डेमोक्रेसी का सबसे इंपॉर्टेंट जो फीचर है उसको भी देख लेना, ठीक है। एक और डेमोक्रेसी का मेन फीचर, और वो क्या है, हमारे देश में यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइजी, ठीक है, क्या है? <laughs> वो ऐसे वो मत भेजा करो कमेंट बॉक्स में, तो आप सबके पास पीडीएफ और उन सब के लिए व्हाट्सएप का और वो सारे की सारी चीजें हैं, ठीक है, मैसेज हैं आपके पास, तो उसमें आप करते हैं। अभी हमारी टीना मैनेजर हैं मेरी, उन्होंने व्हाट्सएप पर एक पिक्चर मेरे को भेजी है और उस पिक्चर में वो दिखा रहे हैं डेमोक्रेसी, देखो डेमोक्रेसी का मिसयूज कैसे हो रहा है। अब ये इनका नाम तो मैं नहीं बताऊंगा, लेकिन उन्होंने इनको इन्होंने मेरे से पीडीएफ मांगी, तो मैंने इनको पीडीएफ और लिंक मेरी मैनेजर ने भेज दी। अब पीडीएफ और लिंक भेजने के बाद मैसेज में क्या रखा है, देखो मैसेज में लिखा, सर गर्लफ्रेंड ने धोखा दे दिया, सर गर्लफ्रेंड की याद कैसे बुलाएं और फिर से पढ़ाई पर फोकस कर सकूं, कुछ राय दीजिए प्लीज, आंसू आंसू आंसू। मतलब गजब है यार, इस चीज के लिए भी मैं ही वो दूंगा आपको। <laughs> ये तो ये तो थोड़ा सा खुद ही देख लो तुम लोग, इतना तो काम खुद कर सकते हो, थोड़ा सा मैच्योर हो जाओ, है ना, चिल करो, रिलैक्स रहो, पढ़ाई लिखाई करो, ये जिंदगी में ऐसे चलता रहता है। अब इस चीज के लिए भी बहुत सारे, कई बार तो मेरे को लगता है कि मेरे को जैसे मैं शंका समाधान केंद्र, मतलब एक टीचर ना होकर के एक डिस्प्यूट मैनेजमेंट वाला कोई एरिया बने हो। कई सारे लोग फोन करके बाकायदा मेरे से ये पूछ रहे होते हैं, बहुत सारे, मतलब कि सर मेरी पत्नी मेरे को मारती है, वो सर मेरे पत्नी दारू पी करके घर आता है, है ना, सर किसी एक इंसान के दो बच्चे थे लेकिन मैं उसको पसंद करता हूं, करती हूं, अब मैं क्या, भाई मैं ये सुलझाने के लिए थोड़ी हूं, इसके लिए थोड़ी करोगे। इसके लिए आपके पास बहुत सारे और ऑप्शन है, कोर्ट है आपके पास, वहां जाओ, आपकी फैमिली है उनसे बात करो, फ्रेंड्स है उनसे बात करो। और जो चीज परेशान कर रही है, जो नहीं है, जो नहीं रहा तुम्हारा, तो छोड़ दो ना, तुम क्यों पीछे पड़े हो, खत्म करो, अगले पर जाओ। आज का टाइम ऐसा नहीं है कि सर धोखा दे दिया, अरे तुम हर कोई एक दूसरे के साथ यही लगा रहता है, धोखा दे दिया, धोखा दे दिया। भाई क्यों दे दिया, उसको नहीं पसंद हो गए तुम, सीधी सी बात है, तो वो कहीं और चली गई। अब जबरदस्ती थोड़ी रहोगे तुम लोग, अब वो कहीं और चली गई, अब तुम रो क्यों रहे हो फिर? काबिल बनाओ अपने आप को, पढ़ो लिखो, मजे करो, तुम भी दूसरी चल, जगह चले जाओ। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है भाई, इतना टाइम मत वेस्ट करो, जिंदगी बर्बाद हो जाएगी, देवदास बन जाओगे फिर, वो देवदास बन करके बैठे रहोगे हमेशा, ठीक है। गाना चलेगा है, छलकाए जाम पारो, उससे कुछ मिलना विलना है नहीं लाइफ में। लाइफ ये आगे बढ़ने का नाम है। जिंदगी में जो पीछे छूट गया छूट गया, जो जा रहा है निकल करके जाने दो, चाहे तो तुम्हारी गर्लफ्रेंड हो, बॉयफ्रेंड हो, कोई भी हो, जबरदस्ती से पकड़ करके नहीं रखना है, मर्जी से, इच्छा से, प्यार से रहना है। अगर जो नहीं रह पा रहा तो जाओ ना भाई, फ्रीडम है, कैद करके थोड़ी रखना है। और तुम भी आगे बढ़ो, तुम भी लो नया, तुम भी एक और, तुम्हें किसी ने रोका थोड़ी है। नई जगह पर जाओ, नई जगह पर ट्राई करो, जैसे पहले ट्राई किया, और वो करना तो है ही वैसे भी तुम्हें, करोगे, लेकिन दुखड़ा रो रो करके इन चीजों से बाहर निकल जाओ। देखो आपको कामयाब होना है तो आपको इमोशनली बैलेंस्ड होना पड़ेगा, मेंटली स्ट्रोंग होना पड़ेगा। इन छोटी मोटी ये फालतू की बकवास चीजों में घुसे रहोगे तो नहीं होगा कुछ भी। तो इमोशनली थोड़ा सा स्ट्रोंग रहे, ठीक है, और स्ट्रोंग होकर के काम करें। इन चीजों में घुसो ही मत, जो ये फालतू की चीजें ये और कुछ नहीं, एक केवल आपको भटकाने के लिए काम करेंगे, आपको मिसलीड करते हैं ये चीजें। निकल जाओ भाई इनसे, ठीक है, अपने अल्टीमेट गोल की तरफ ध्यान दो, और जब वो होगा तो तुम्हारे पास सब कुछ होगा, अगर वो नहीं होगा तो कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। अगर उस पोजीशन पर हो तो सब कुछ होगा, हर कोई मिलेगा, फिर तो कैटरीना कहोगे तो कैटरीना भी मिलेगी, ठीक है, उनके साथ भी खाने को मिलेगा। लेकिन अगर वो उस पोस्ट पर नहीं जाए, है ना, तो फिर बिल्ली भी नहीं पूछेगी तुम्हें, ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा। तो आईएएस, आईपीएस, आईएएस, अपने आप को काबिल बनाओ, अपने आप को स्ट्रोंग बनाओ, ठीक है, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, गर्ल हो या बॉय हो, अगर आपको चाहिए कि आपका एक वो, तो आपके काम से, आपके वर्क से आपका स्टेटस बनेगा। वैसे नॉर्मली इंडिया की सोसाइटी में without work, without power, without position आपको कोई पूछने वाला नहीं है और ना ही कोई पूछेगा। ये चीज सच्चाई है, ये रियलिटी है, ठीक है। तो पहले कुछ बन जाओ, पढ़ाई पर ध्यान दो, अपने अल्टीमेट गोल पर ध्यान दो, बाकी चीजें सेकेंडरी रखो। सेकेंडरी हुआ तो हुआ, ना हुआ तो चलो कोई नहीं, है ना। अभी होना क्या चाहिए कि तू ना सही तो कोई और सही, कोई और ना सही तो कोई और सही। लेकिन हम करते क्या है, बॉलीवुड वाला गाना, तू जो नहीं तो कुछ भी नहीं, है ना, तू जो नहीं तो कुछ भी नहीं है, ये मानना कि जिंदगी है हंसी है वगैरह वगैरह। उस कॉन्सेप्ट को चेंज कर देना है। पढ़ाई पर फोकस करो, अल्टीमेट माँ बाप के लिए ध्यान दो यार। मम्मी पापा ने तुम्हें पैदा किया, बड़ा किया, किस चीज के लिए? कि तुम रो, और वो भी किसके लिए? जो तुम्हारे साथ रहना नहीं चाहते। अरे भाई इतनी सारी चीजें हैं तुम्हारे पास, मम्मी पापा है ना, खुद हो तुम, उनके लिए करो, उनके लिए बनो, बाकी चीजों को छोड़ दो। चलिए आगे चलते हैं। एक और क्या है भाई, हमारे डेमोक्रेसी का जो मेन फीचर जो है जिसको हम बात करते हैं, और वो देखिएगा, यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइजिंग, ठीक है, periodic elections, rule of law, independence of judiciary and absence of discrimination on certain grounds are the main are the many manifestations of the democratic character of the Indian polity. तो इंडिया की डेमोक्रेसी में सिंपल से चीज, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी, सबको सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, 18 प्लस के अगर आप हैं और आपने एक रजिस्टर्ड वोटर हैं तो आप इंडिया में वोट डाल सकते हैं, ठीक है, आपको कोई रोकेगा नहीं, किसी भी बेस पर, किसी भी ग्राउंड पर आपको नहीं रोकेगा, आप कर सकते हैं, ठीक है। डेमोक्रेसी सबको पावर दी, हर रिलीजन, कास्ट, जेंडर बेस, किसी को के भी बेस पर देखोगे तो डिस्क्रिमिनेशन आपके लिए नहीं है। अब आप देखोगे तो इलेक्शंस इंडिया में सबसे मेजर फीचर होता है इलेक्शंस, फ्री इलेक्शन, ठीक है, fair election, free and fair election, regular interval पर इलेक्शन होते रहे इंडिया में होते हैं, विद हर फाइव ईयर, ईच फाइव ईयर्स में आपके इलेक्शन होने ही होने, मैंडेटरी है। कोई भी गवर्नमेंट परमानेंट नहीं है, हर पांच साल में दोबारा से लोगों से, पीपल से उनको क्या लेना पड़ेगा, वोट लेना पड़ेगा दोबारा से पावर में जाने के लिए। तो कौन गवर्नमेंट दोबारा बनेगी? जो पीपल के सर्व करेगी, है ना, पीपल को हेल्प करेगी, लोगों की मदद करेगी, वही दोबारा से सत्ता में आएगी, बाकी लोग नहीं आ पाएंगे। सिंपल सा कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें जो डेमोक्रेटिक फीचर को हमारे इंडिया के दिखाते हैं। अब एक और ध्यान रखना है कि in the term democratic is used in the preamble in the broader sense, embracing not only political democracy but also social and economic democracy. तो भारत के अंदर जो डेमोक्रेसी जो प्रियम्बल में लिया है वो केवल पॉलिटिकल डेमोक्रेसी ही नहीं है, सोशल और इकोनॉमिक डेमोक्रेसी, यानी कि जिसको हम बोलते हैं सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र, उसका मतलब भी है। अब सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र में क्या होगा इसको समझिए। अब आप कहोगे sir social and economic democracy, तो इसके लिए बी आर अंबेडकर, उनका एक जो है बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट जो उन्होंने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में दिया।
This dimension was stressed by Doctor Ambedkar in his concluding speech in the Constituent Assembly on November 25, 1949 in the following way. Political democracy cannot last unless there lies at the base of it social democracy. ठीक है, What does social democracy means? तो इन्होंने क्लियरली कहा कि भाई without social democracy political democracy हो ही नहीं सकती। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में प्रियम्बल में पॉलिटिकल डेमोक्रेसी ही एक नहीं है, उसके साथ साथ सोशल और इकोनॉमिक डेमोक्रेसी भी है। अब ये सोशल डेमोक्रेसी आखिरकार है क्या? तो इसको भी इन्होंने डिफाइन किया, क्लियरली डिफाइन किया। It means a way of life which recognises liberty, equality and fraternity. इन्होंने क्लियर कहा कि एक ऐसा जीवन जीने का तरीका, एक लाइफ, एक आपका ऐसा लाइफस्टाइल जिसमें समानता, ठीक है, स्वाधीनता और भाईचारा, इसको मान्यता मिले। इसका मतलब क्या हुआ कि किसी के साथ कोई भी किसी भी तरीके से भेदभाव ना हो, डिस्क्रिमिनेशन ना हो कि भाई तुम तो फॉलो फलाना फलाना कास्ट के हो, है ना, you are not equal to us, है ना, you are, we are not able to live, live with you, है ना, इस तरीके की चीजें ना हो। अलग अलग रिलीजन वो ऐसे ना हो, एक दूसरे से कंप्लीटली सेपरेट ना हो कि एक स्टेट है, एक स्टेट में लोग रह रहे हैं और वो कह रहे हैं कि we are Hindus and we will live only in this state, we are Muslim and we will live only in this state, we can not live together, है ना। तो ये कॉन्सेप्ट नहीं होना चाहिए, इस तरीके का डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। तो सोशल डेमोक्रेसी के अंदर क्या आ गया कि सभी लोगों के लिए इक्वल राइट्स, इक्वल लिबर्टी, है ना, फ्रेटर्निटी, भाईचारा, सब लोग एक दूसरे के साथ प्यार मोहब्बत से रहें, इक्वल ट्रीटमेंट करें, वो सोशल डेमोक्रेसी में आ जाता है, है ना। The principle of liberty, equality and fraternity are not to be treated as separate items in a trinity. और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहां से क्वेश्चन आ चुका है प्रीलिम्स में कि B R Ambedkar, according to the B R Ambedkar, ये जो यूनिटी ऑफ ट्रीटी इन, ट्रिनिटी इन्होंने बताया था, ट्रिनिटी कि बी आर अंबेडकर के अकॉर्डिंग ट्रिनिटी के अंडर में कौन कौन से जो है फीचर्स इंक्लूडेड है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के, तो उसमें आपको याद रखना है, इसमें आपको लिबर्टी, इक्वालिटी और फ्रेटर्निटी, इन तीनों को इन्होंने यूनिटी ऑफ ट्रिनिटी के नाम से बोला है। ठीक, इसका मतलब यह है कि इन तीनों को हम सेपरेट कर ही नहीं सकते, अलग कर ही नहीं सकते, तीनों एक दूसरे के साथ क्लोजली जुड़े हुए हैं, अभिन्न रूप से जुड़े हुए हैं, अलग करके देखा ही नहीं जा सकता है। ठीक है, they form a union of trinity.
In the sense that to divorce one from the other is to defeat the very purpose of democracy. तो इन्होंने क्लियर कहा कि अगर आप स्वतंत्रता, समानता और भाईचारा इनमें से किसी भी एक को दूसरे से अलग कर दोगे तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि लोकतंत्र ही नहीं है, लोकतंत्र का जो मेन गोल है, मेन उद्देश्य है, वो पराजित है, वो समाप्त है। ठीक है, तो ये भी क्लियर का, ये इंपॉर्टेंट है, आप देख लीजिएगा। ठीक है, यूनियन ऑफ ट्रिनिटी, उसके अंदर क्या क्या आता है? लिबर्टी, इक्वालिटी और फ्रेटर्निटी, इन तीन चीजों को बी आर अंबेडकर ने उसने ऐड किया। सोशल डेमोक्रेसी का मतलब यही है कि सभी लोग, सभी धर्म, सभी जाति, सभी नस्ल, भाषा के लोग एक साथ मिल करके प्यार मोहब्बत से भाईचारे के साथ रहें, किन्हीं के साथ कोई डिस्क्रिमिनेशन ना हो, सबको बराबर अधिकार, बराबर राइट्स जो है वो यहां पर मिल जाएं। Liberty can not be divorced from equality, equality can not be divorced from liberty, nor can liberty and equality be divorced from fraternity. यानी कि ये तीनों को एक दूसरे से अलग नहीं किया जा सकता, सेपरेट किया ही नहीं जा सकता, एक के एब्सेंस में बाकी दोनों खत्म। ठीक है, अगर इक्वालिटी नहीं है तो फ्रीडम, लिबर्टी का मतलब ही नहीं बनता, फ्रेटर्निटी का मतलब ही नहीं है, है ना। अगर इक्वालिटी नहीं है, अगर सोसाइटी के अंदर अनटचेबिलिटी है, छुआछूत है, भेदभाव है, डिस्क्रिमिनेशन है, तो भाईचारा कैसे आएगा? कैसे सब लोग एक दूसरे को इक्वल समझेंगे? कैसे क्लोज रिलेशन में रहेंगे? कैसे एक साथ कोएग्जिस्ट करेंगे? नहीं करेंगे। पहले नहीं था ना भाई, upper caste, lower caste, this religion, that religion, है ना, दिस जेंडर, दैट जेंडर, इसमें डिवाइड हो जाएगा सारा का सारा, फ्रीडम रहेगा ही नहीं, है ना। लिबर्टी कहां रहेगी? केवल कुछ ग्रुप ऑफ पीपल्स जो पावर में रहेंगे उनके पास रहेगी, बाकियों के पास लिबर्टी नहीं रहेगी, है ना। सेम चीज है। तो तीनों एक दूसरे के साथ कंप्लीटली क्लोजली जुड़े हुए हैं, इनको अलग कर ही नहीं सकते। इन्होंने क्लियर कहा, without equality liberty would produce the supremacy of the few over the many. ठीक है, equality without liberty would kill individual initiative. तो दोनों ही पॉसिबल नहीं है, इन तीनों को हमेशा एक साथ ही रखना है, अलग करके हम इनको देख ही नहीं सकते। ठीक है, क्लियर। चलिए आगे चलते हैं। In the same context, the Supreme Court observed in 1997 that the Constitution envisions to, envisions to establish an egalitarian social order, rendering the every citizen social, economic and political justice in a social and economic democracy of Bharat Republic. तो सुप्रीम कोर्ट ने भी ये क्लियर कर दिया कि भारत में डेमोक्रेसी का मतलब ना केवल पॉलिटिकल है बल्कि सोशल और इकोनॉमिक भी है, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, जस्टिस, ये प्रोवाइड करना यहां पर रहता है। अब अगर इसको हम देखें तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का एक और पार्ट है, जैसे फंडामेंटल राइट्स है। फंडामेंटल राइट्स में हम पॉलिटिकल राइट्स देखते हैं, ठीक है, पॉलिटिकल राइट्स देखते हैं। लेकिन अगर हमारे पास डीपीएसपी जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स है उसको अगर हम देखेंगे तो वहां पर सोशियो इकोनॉमिक सोशल इकोनॉमिक राइट्स जो है आपको डीपीएसपी में मिलते हैं। तो डेमोक्रेसी को भी जब आप देखोगे तो उसमें पॉलिटिकल डेमोक्रेसी के साथ साथ सोशल डेमोक्रेसी, इकोनॉमिक डेमोक्रेसी भी है। इकोनॉमिक डेमोक्रेसी का मतलब है इक्वल अपॉर्चुनिटी फॉर ऑल, सबके पास बराबर के अवसर हो आगे बढ़ने के, लाइफ में आगे जाने के, ठीक है। चलिए अगले वर्ड पर चलते हैं और अगला वर्ड है हमारा गणतंत्र, रिपब्लिक। रिपब्लिक को देख लेते हैं कि गणतंत्र को किस किस तरीके से और किन किन चीजों में बांटा जा सकता है। अभी आप लोग काफी टाइम से बने हुए हैं तो कैसा है अभी आप लोगों का जोश, कैसा है भाई, हाउस द जोश, जोश ठीक है कि नहीं? अभी इसको यहीं तक रखें या आगे मैं आपको कंटिन्यू करूं, या इसको कल की क्लास में कंटिन्यू कर लेंगे? ठीक है, नेक्स्ट क्लास में इसको कंटिन्यू कर लें, क्योंकि इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा आगे भी, और भी मेरे को लगता है थोड़ा लंबा टाइम लगेगा, बहुत सारी चीजें इसमें बाकी बच गई हैं, तो मेरे को नहीं लगता कि जल्दी से खत्म होगा। तो इसको नेक्स्ट क्लास में थोड़ा सा ट्राई करते हैं करने का, ठीक है। रिपब्लिक से जो है हम अगली क्लास में इसको कनेक्ट करेंगे। या मेरे को एक मिनट दीजिए, मैं एक बार देख लेता हूं कि कितनी स्लाइड्स अभी बची हुई हैं। अभी हम आ गए हैं 49, 51 पर, 53, तो इसमें टाइम लगेगा भाई, इस तो काफी लंबा चला जाएगा। न्याय, स्वतंत्रता, समानता, है ना, ठीक है। तो आप लोगों को अगर क्लास पसंद आए तो क्लास को लाइक शेयर जरूर करना, कमेंट करके बताना। मेन चीज है शेयर, शेयरिंग इज केयरिंग। और Unacademy पर अगर आप कभी भी कोई कोर्स ज्वाइन करना चाह रहे हैं तो ये कोड जरूर अप्लाई कीजिएगा, LYLIVE। इसको अप्लाई करेंगे तो आपको फीस में डिस्काउंट हो जाएगा 10% का, और हमारी पर्सनल गाइडेंस भी आपको मिलेगी, ठीक है, प्रॉपर पर्सनल गाइडेंस। अगर आप Unacademy पर कोई भी कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं, कोई भी एनी काइंड ऑफ कोर्स अगर आप ज्वाइन करते हैं तो LYLIVE आपकी सफलता का कोड है, कोड टू सक्सेस है आपका, ठीक है, code to success LYLIVE referral code, इसको अप्लाई कीजिएगा, आपको फीस में डिस्काउंट भी मिलेगा और प्रॉपर पर्सनल गाइडेंस भी मिलेगी। कोई भी कोर्स ज्वाइन करना चाहते हो Unacademy पर, रेफरल कोड में आपको यही डालना है, LYLIVE, इसी को ही अप्लाई करना है, ठीक है। चलिए अभी से आपकी क्लासेस कंटिन्यू रहेंगी, डेली रहेंगी, 1 PM पर रेगुलर चलेगी, लेकिन आप इसको शेयर करते रहिए। जितना ज़्यादा शेयर करोगे, जितने व्यूज इंप्रूव होंगे आएंगे, उतना रेगुलर कंटिन्यूटी क्लास में बनेगी, ठीक है। क्लियर? आगे चल करके आपको कोई प्रॉब्लम आएगी नहीं इसमें, इसको ध्यान से करते रहिए। इवनिंग में 9 PM पर भी एक क्लास है, वो हिंदी मीडियम की क्लास है जिसमें हम NCERT कर रहे हैं, शीत युद्ध दो ध्रुवीयता का अंत। तो उस क्लास में आप सभी लोग आना 9 PM पर, वो भी मैराथन क्लास रहेगी। तो इतना इतना ठीक है, है ना, इससे ज़्यादा मेरे को लगता है कि गड़बड़ रहेगा। डेली 6 घंटे अगर आप मेरे साथ हो, 5 घंटे मेरे साथ हो तो बहुत हो गया, मोर देन इनफ हो गया ना। रात में भी 2.5 घंटे 2 घंटे चलेगी क्लास, तो उसमें अपन डिस्कस करेंगे शीत युद्ध वाले जो अंतर्राष्ट्रीय संबंधों से जुड़ी जो बुक है उसको। अब आपका कोई सवाल है तो आप मेरे से पूछ सकते हैं, आप मेरे से पूछ सकते हैं। आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, Unacademy Lalit Yadav की पाठशाला, Unacademy Lalit Yadav की पाठशाला टेलीग्राम चैनल बना है, Unacademy का ही चैनल है, Unacademy ने ही चैनल बनाया है वो मेरा, तो उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पर आपको मैं डाल दूंगा पीडीएफ वगैरह सब डाल देते हैं, सारी चीजें आपको वहां पर रेगुलर मिल जाएंगी, ठीक है। सर मेरे को, हाँ मैं इसी नाम से मिल जाऊंगा आपको, हर जगह Lalit Yadav की पाठशाला के नाम से मिल जाऊंगा, आप सर्च कर लेना, आपको मिल जाएंगे सब कहीं, जहां पर भी देखोगे Unacademy Lalit Yadav की पाठशाला के नाम से मिल जाएंगे। पंजाब पुलिस के लिए भी काम आएगा भाई, पढ़ सकते हो, ये क्लासेज आपको हर एग्जाम में काम देंगी। एनसीईआरटी पॉलिटी चल रही है ना, रात में 9 बजे चलती है हिंदी वाले चैनल पर, रेगुलर चलते हैं, सब टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। मेरा चैनल बना लें, अरे Unacademy का चैनल है, यही अपना ही चैनल है, एक तरीके से समझो अपना ही है।
सर इगैलिटेरियन का मतलब, इगैलिटेरियन का मतलब है कि इक्वल, समानता, बराबर, सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी, इक्वल राइट्स, बराबर राइट्स मिले, इक्वल अपॉर्चुनिटीज मिले, सबके लिए समान रहे। लखनऊ में जो इवेंट हुआ था उसके बारे में कुछ कहें तो क्या ही कहें, लखनऊ के इवेंट के बारे में क्या कहलवाना चाह रहे हो तुम, हैं कि अलग से क्लिप निकाल करके फिर यूट्यूब पर डालो कि ये देखो ललित सर ने क्या बोला लखनऊ वाली लड़की के लिए, हैं? डिस्प्यूटेड, विवादास्पद बयान दिलवाना चाह रहे हो तुम लोग, है ना, कि उसके बारे में बोलो, टॉपिक पर रह लो, क्लास के बारे में रखो। <laughs> बाकी तो आजकल देखो वही अभी इगैलिटेरियन की बात कर रहे थे, है ना, अभी किसी ने पूछा था इगैलिटेरियन के लिए समतावादी, तो समतावादी है आजकल केवल पुरुष ही नहीं मारते, आजकल लेडीज भी मारती हैं, है ना, और उछल उछल करके मारती है, जंप ले लेकर के मारती है, दे चटाक दे चटाक, है ना, ऐसे लगता है जैसे डब्ल्यू डब्ल्यू की फाइटिंग चल रही हो, है ना, उछल उछल करके चटाक, उछल करके चटाक, है, जैसे वहां पर वो हो रही हो <laughs> रेसलिंग, जूडो कराटे चल रहे हो। तो भाई देखो आज के टाइम में करंट सम, समाज जो है इगैलिटेरियन है। आज के टाइम में अत्याचार जो है ना, क्रूएलिटी, वो जेंट्स भी करते हैं और विमेन्स भी करती हैं, लेडीज भी करती हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि हम पहले हमेशा से बदनाम करते रहते हैं कि पुरुष है, जेंट्स है, वही मारता है, वही मारता है। भाई आज के टाइम में लेडीज कम नहीं है, ठीक है। तो वॉयलेंस जो है उनमें दोनों इक्वल पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। डाल दो, डाल दो। इंग्लिश मीडियम की पॉलिटी की जो एनसीईआरटी ना वो हम स्टार्ट कर देंगे, देखते हैं, मे बी अगस्त के एंड में अगर कुछ ट्राई होगा तो, ठीक है, देखते हैं, वो मैं आपको टेलीग्राम पर अपडेट कर दूंगा। हिंदी में तो डिटेल से कराए रखे है ना भाई, हिंदी में तो 71 चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं Laxmikanth के, 72 से शुरू कर रहे हैं, 72 चैप्टर से क्लास होगी कल। इलेक्शन रिफॉर्म्स, चुनाव सुधार, उससे क्लास है कल उसकी 9 बजे। हिंदी में तो कंप्लीट होने वाली है M Laxmikanth, सर्च कर लेना मेरे नाम से, तुम्हें क्लासेस मिल जाएंगी मेगा मैराथन, उनको देखना। Thank you, thank you sir, you are a good teacher of polity, thank you. Daily होती है क्लास 1 पीएम पर, ठीक है, डेली 1 पीएम पर क्लास होती है।
सारे की सारी चीजें जो हैं उसमें मिल जाएगा। यूट्यूब पर मेरे नाम से सर्च कर लो, यूट्यूब पर मेरा नाम डालना Lalit Yadav Unacademy, आपको सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। अभी थोड़ा एक अर्जेंट काम करा लेते हैं, बाल थोड़े बहुत ज़्यादा लंबे हो गए हैं, ठीक है। तो आज उम्मीद है कि मे भी आपको एक नया लुक देखने को मिले हमारा। आज रात से ही बाल उड़ाने वाले हैं आज, ठीक है। बहुत हो गए लंबे बाल है ना, चोटी वोटी तंग हो गया यार मैं, बहुत मुश्किल हो जाता है चोटी को रखना, बड़े बालों को संभाल करके रखना, ऐसे निकल करके आते हैं, बिखर करके आते हैं, बुरा हाल हो जाता है, हैं। तो कंटिन्यू कर लो भाई ललित, कै को इंग्लिश में ए बोलते हैं तो ठे तक ले जाओ ना इंग्लिश को नहीं लेते हुए, ए बी सी डी ऐसे ऐसे करते हुए। Thank you thank you thank you. ना बहुत मुश्किल हो जाता है ना इन, इनको संभालना बालों को। हाँ तो लड़कियों का ये सोच करके वो फैन हो जाता हूँ कि यार उनमें कितनी हिम्मत है, कितना स्ट्रेंथ है उनमें कि वो इतने लंबे बालों को संभाल लेते हैं। यहाँ पर तो भाई बड़ा बुरा हाल है संभालने में, होता ही नहीं है। आज थोड़ा सा चेंज हो जाएगा इसको, अपने नॉर्मल लुक में आ जाएंगे। रेगुलर क्लास होगी, वन पी एम पर क्लास होगी, और पुरानी क्लासेस आप मेरे नाम से यूट्यूब पर सर्च कर लीजिए, सारी की सारी क्लासेस मेरी Unacademy पर ही हैं, केवल Unacademy पर ही मैं पढ़ाता हूँ। उसको सर्च कर लेना, Lalit Yadav Unacademy, इतने नाम सर्च करने से सारी चीजें आपके सामने आ जाएंगे। सीरीज कंटिन्यू रहेगी, आप लोग अगर उसको सर्च शेयर करते रहेंगे, कमेंट्स करते रहेंगे वीडियो के पे, क्लास खत्म होने के बाद अच्छे अच्छे कमेंट, प्यारे प्यारे कमेंट्स आप करेंगे, क्लासेस हमेशा कंटिन्यू रहेगी, ठीक है। और hindi में मैंने कर दिया, hindi में शुरू के तीन चार चैप्टर जो है ना वो थोड़े मैंने जो पहला मैराथन करा था ना वो मैंने रिवीजन के लिए करवाया था। उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम ये हो गई थी कि मैं रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से लाया था, लेकिन जब मैं रिवीजन करवा रहा था ना hindi में तो मेरे को ये चीज महसूस हुई, ये फील हुआ कि सभी को उसके बारे में पता ही नहीं है ढंग से, डिटेल में नॉलेज है ही नहीं। तो उसके बाद फिफ्थ और सिक्स्थ चैप्टर के बाद से मैंने सारी चीजें डिटेल में पढ़ानी शुरू कर दी थी, ठीक है। तो सिटीजनशिप वाले चैप्टर के बाद जितनी भी चीजें हैं ना वो सब बहुत डिटेल में है वहां पर। सिटीजन से पहले थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड है, लेकिन वो सब आप यहां से कवर कर लीजिए, बाइलिंगुअल से कवर कर लीजिए, एक ही बात है, बाकी वहां पर डिटेल में चलता है।
ठीक है, thank you, thank you sir. आप नहीं सोचते तो पॉलिटी, पॉलिटी को लेकर के चिंता मत करो भाई, पॉलिटी का 100% कवरेज आपको यूट्यूब पर मिल जाएगा हमारा, अगर आप देखोगे ढंग से, hindi और बाइलिंगुअल दोनों में मिल जाएगा। उसके बाहर एक्स्ट्रा कोई भी पॉलिटी का क्वेश्चन आपको नहीं आएगा। फिर चाहे आप प्रीलिम्स का एग्जाम देते हो, ऑब्जेक्टिव टाइप का एग्जाम देते हो एमसीक्यू वाला, या फिर रिटन एग्जाम मेंस का एग्जाम देते हो, हर जगह आपके सारे कंप्लीट कवरेज आपको यहां से मिलेगी। ठीक है सर, आप मेरा क्वेश्चन मैं समझ गया भाई, तेरा जो क्वेश्चन है उसको कंटिन्यू कर ले। सर <laughs> आपको पुराना लुक ठीक है, नया लुक ठीक है, हैंडसम लग रहे हो, फैंसी दाढ़ी में क्यूट लग रहे हो। <laughs> थैंक यू, थैंक यू आप सभी को। लेकिन बाल थोड़ा सा कर लेते हैं, कल क्लास लेंगे, यहीं से लेंगे, चिंता मत करो, डिटेल से एक्सप्लेनेशन रहेगा। यूट्यूब पर मैंने इंटरनल सिक्योरिटी कंप्लीट करवा रखी है, इंटरनेशनल रिलेशंस अंतरराष्ट्रीय संबंध वो कंप्लीट करा रखा है, डिजास्टर मैनेजमेंट आपदा प्रबंधन कंप्लीट करा रखा है। यूट्यूब पर ये सब मिलेगा आपको, मेरे नाम से सर्च करो बस, सब मिल जाएगा। अभी वाली करंट वाला देखो अंजलि, क्योंकि उस टाइम उससे क्वेश्चन आया नहीं, लेकिन अभी यूनियन ऑफ ट्रिनिटी से क्वेश्चन आ गया तो उससे समझो इंपॉर्टेंट हो गया वो। तो अभी की जो अपडेटेड क्लासेज है ना, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको ऐसे लेकर के समझो। पुरानी वाली जब कराई वो 2019 की में, और अब 2021 आ गया, खत्म होने को 2021 भी आधा चला गया। तो अब इन फ्यूचरिस्टिक पर्सपेक्टिव में हम देख रहे हैं कि क्या इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए, तो वो कर लेना है। यहां से मैं शुरू से करा रहा हूं, बिल्कुल फर्स्ट से, बेसिक से, एकदम स्टार्टिंग से क्लास हो रही है। पहला चैप्टर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट है, उस प्लेलिस्ट में आपको पहले चैप्टर से क्लास मिल जाएंगी सारी की सारी। नेक्स्ट क्लास कल होगी 1 बजे, ठीक है। सारी चीज करवाएंगे, चिंता मत करो। पॉलिटिकल साइंस और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का एक बहुत बड़ा एरिया आपको इन्हीं क्लासेस से कवर होगा। पॉलिटिकल साइंस ऑप्शनल अगर आपका है, पीएसआईआर ऑप्शनल, तो फर्स्ट पेपर में पार्ट बी होता है, पार्ट बी जिसमें इंडियन गवर्नमेंट एंड पॉलिटिक्स आता है, ठीक है, वो होगा। ऐसे ही पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का पेपर नंबर 2 सेकंड पेपर होता है जिसमें इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन है, भारतीय प्रशासन। तो ये सारा एरिया यहां से, ये जो 1 पीएम पर क्लासेस हो रही है इससे आपकी कवर हो जाएगी। इनको मैं ऑप्शनल में अलग से नहीं करवाऊंगा, ठीक है। ऑप्शनल में मैं आपको केवल थ्योरीज करवाने वाला हूं, सिद्धांत जो बोलते हैं उनके ऊपर हम वर्क करेंगे बस। बाकी जो कॉमन एरिया है वो कॉमन एरिया इसी से ही होगा, क्योंकि इससे जीएस भी कवर हो जाएगा, ऑप्शनल भी कवर हो जाएगा, सारी चीज कवर हो जाती है, ठीक है।
ब्रिटिशर्स की तरह हिंदी में अभी जरूरत नहीं है ना, कभी जरूरत आएगी तब बोलेंगे ब्रिटिशर्स की तरह हिंदी में, है ना। ठीक है, आप लोग लाइक शेयर रेगुलर करते रहिएगा, बिल्कुल लेते रहेंगे क्लास। और Unacademy का कोर्स जब ज्वाइन करें तो ये रेफरल कोड यूज कीजिएगा LYLIVE। जब भी कोर्स ज्वाइन करें रेफरल कोड में LYLIVE, इसी को अप्लाई करना है। डिस्काउंट और पर्सनल गाइडेंस दोनों आपको मिलेगी। Regular personal guidance one on one direct contact होगा आपका मेरे साथ कॉल पर, सीधा वन ऑन वन आपको प्रॉपर गाइड करेंगे रेगुलर की कैसे पढ़ना है क्या पढ़ना है। और बाकी जगहों पर व्हाट्सअप टेलीग्राम पर रिप्लाई जो है वो मेरी मैनेजर करती है टीना जी, लेकिन अगर मेरे से डायरेक्ट बात होती है तो कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको सब टेलीग्राम पर मिल जाएगी। Unacademy का चैनल है मेरा, Unacademy Lalit Yadav की पाठशाला, उसको ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है, उसको ज्वाइन करते चले जाइएगा, नया बना है अभी, वहां पर आपको सारी डिटेल्स मैं प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। चलिए, तो आप सबको बेस्ट विशेष, क्लास को लाइक शेयर कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा। LYLIVE कोड को याद रखिएगा, जब भी ज्वाइन करें तो LYLIVE कोड से ही ज्वाइन करें। तो आप सबको हमारी तरफ से शुभकामनाएं, बेस्ट विशेष। रात को 9 बजे वाली क्लास में मिलते हैं, हिंदी वाली क्लास में। तो आप सबको जय हिंद, जय भारत, लेट्स क्रैक इट।